हेलो बच्चों, कैसे हैं आप, क्या हालचाल आपके? आज मेरे बच्चे CA foundation की पहली क्लास हमारी है और इस फर्स्ट क्लास के अंदर में आज हम जिस चैप्टर को पढ़ने वाले हैं वो है हमारा Theoretical Framework. यस, ये बुक जो मेरे आपके पास गई हुई है मेरे बच्चे, इसी बुक का ये फर्स्ट पेज है, फर्स्ट चैप्टर आपका Theoretical Framework. और इसमें आज हम स्टडी करने वाले हैं meaning and scope of accounting. क्या चैप्टर का नाम है? Meaning and scope of accounting. Accounting ये वर्ड आपको ध्यान में रखना पड़ेगा। देखो, इस पूरे चैप्टर के अंदर में हम लोग जो आज पढ़ने वाले हैं ना, जिस पे हमारा पूरा फोकस होगा वो इस अकाउंटिंग वर्ड के ऊपर में होगा। मैं जानता हूं आप में से लगभग सारे बच्चे एलेवेंथ क्लास ट्वेल्थ क्लास से अकाउंटिंग पढ़ते आ रहे हैं, वो journal entry, ledger account, trial balance, पता नहीं क्या क्या। कुछ बच्चे जो साइंस या आर्ट्स बैकग्राउंड से थे और वो CA foundation में एडमिशन लिए हैं, उनको अकाउंटिंग का जानने का कंप्लीट उनके दिमाग में क्यूरियोसिटी है कि अकाउंटिंग एक्चुअली होता क्या है, क्या हम इसमें करने वाले हैं। मेरे बच्चे, इस चैप्टर को पढ़ाने का मेरा दो मेन रीजन है। एक तो नो डाउट कि आपको आपके एग्जाम में the best mastery कराना है, यानी कि इस चैप्टर से कोई भी क्वेश्चन आ जाए, थ्योरी के क्वेश्चन आएंगे, इससे न्यूमेरिकल क्वेश्चन कुछ बनता नहीं है, जो भी क्वेश्चन आ जाए आप बहुत आसानी से उसको अटेम्प्ट करें। एक तो आपका ये मोटिव होना चाहिए जो मेरा मोटिव है आपको पढ़ाते समय। सेकंड, और इससे भी बड़ा जो मेरा मोटिव है ना, <clears throat> मैं चाहता हूं कि आज के बाद, या कह दो आज से, आपके दिमाग में अकाउंटिंग का जो एग्जैक्ट पिक्चर है, जो अकाउंटिंग में आप करने वाले हैं आपके पूरे लाइफ में, अभी आप फाउंडेशन में हैं, इंटर में आएंगे, फिर फाइनल में आएंगे, फिर सीए कंप्लीट हो जाएगा, फिर इंडस्ट्री में जाएंगे, आप वहाँ पे काम करेंगे, अपनी कंपनी खोलेंगे, वहाँ भी अकाउंटिंग को आप यूज करेंगे। तो एक्चुअली अकाउंटिंग क्या है, अकाउंटिंग में हम क्या करने वाले हैं और अकाउंटिंग का एग्जैक्ट मीनिंग क्या है, हम उस चैप्टर को, इस चैप्टर को पढ़ते पढ़ते इसको भी हम पूरे अच्छी तरीके से समझने की कोशिश करेंगे। हमारी कोशिश ये होगी कि अकाउंटिंग वर्ड समझने के बाद जो अकाउंटिंग का जो मेन मजा है ना बच्चे, मेन मजा, सर अकाउंटिंग में मजा, हाँ मैं दिखाऊंगा, बहुत सारे यहाँ पे अच्छे अच्छे मजा है, वो मजा लेने की जो ललक होती है ना, वो आपके दिमाग में आज से बैठना शुरू हो जाए। आइए हम शुरू करते हैं आपका Theoretical Framework में आपका पहला चैप्टर, आपका meaning and scope of accounting. मेरे बच्चे, मैं ये मान के चलता हूँ इस चैप्टर को पढ़ने के पहले कि इलेवन ट्वेल्व क्लास में आपने वो जो छोटी छोटी बातें नहीं होती थी, journal entry, ledger account, trial balance, trading account, profit loss, balance sheet, इन सबके बस नाम आपको पता है।
आप ये, ये कैसे करते थे, क्या होगा, वो सब हम सीखेंगे ना, हम दोबारा सीखेंगे अपने इस कोर्स के अंदर में, सेकंड चैप्टर के अंदर में। लेकिन बस आपको नाम पता होना चाहिए कि हाँ जी ऐसी कुछ चीज़ें आपकी होती थी, ठीक है ना। अब मैं आपको लेकर आना चाहता हूँ अकाउंटिंग को समझाने के लिए, इस चैप्टर पे पूरी मास्टरी कराने के लिए, और इसके लिए मेरे बच्चे मैंने कुछ यहाँ पे लिखा हुआ आपके लिए। ये क्या लिखा हुआ है अभी आप दिमाग से हटा दीजिए, मतलब कि इसको आपको अपने रजिस्टर में कॉपी नहीं करना। मैं इस चैप्टर को बहुत ही इंटरेस्टिंग वे में आपके सामने रखना चाहता हूँ, तो उसी के एक तरीका है मेरा यहाँ पे बढ़ाने का। अकाउंटिंग वर्ड, ध्यान से मेरी बात सुनेंगे। ये जो अकाउंटिंग वर्ड है ना बच्चे, इस चैप्टर में जो आपका नाम लिखा हुआ है, इस अकाउंटिंग को समझने के लिए पहले आपको क्या करना होगा, इकोनॉमिक एक्टिविटी को समझना पड़ेगा। सर ये इकोनॉमिक एक्टिविटी क्या होते हैं? देखो अगर मैं आपको बिजनेस में अभी दिमाग बिल्कुल शांत रखना और मेरे साथ अभी आप अपना वो पल एंजॉय करने की कोशिश करना कि जो आप आगे फ्यूचर में करने वाले इस अकाउंटिंग के अंदर में है ना, उसको प्रॉपर तरीके से समझने की आज हम कोशिश करेंगे। देखो अकाउंटिंग की शुरुआत जो है ना बच्चे, अकाउंटिंग वर्ड एक्चुअली जो है वो नो डाउट कि एक बिजनेस से जुड़ा हुआ है, क्योंकि आपने इलेवन ट्वेल्व क्लास ऑनवर्ड जितने भी पढ़ाई कर रहे हैं सब कुछ क्या हो रहा है, एक बिजनेस की अकाउंटिंग करते हैं, बिजनेस का रिकॉर्डिंग करते हैं। तो हम अकाउंटिंग यानी कि एक बिजनेस, तो बिजनेस के अंदर में इकोनॉमिक एक्टिविटी क्या होता है मैं आपको बताना चाहता हूं। एक किसी भी बिजनेस में मेरे बच्चे जो इकोनॉमिक एक्टिविटी होते हैं ना, इकोनॉमिक एक्टिविटी एक तो एक्टिविटी है, मतलब एक्टिविटी मतलब क्या जी, जो भी हम उसमें काम करते हैं, एक्टिविटी जो हम आपका डे टू डे बिजनेस के अंदर में एक्टिविटी करते हैं, वो जो मनी के टर्म में इकोनॉमिक यानी कि मनी के टर्म में जो एक्टिविटीज होते हैं हम उसको बोलते हैं इकोनॉमिक एक्टिविटी। मतलब जो मनी में आपके लेन देन होंगे, मनी में जो आप एक्टिविटी करेंगे, हम उसको यहाँ पे इकोनॉमिक एक्टिविटी कहेंगे। एक्चुअली जो इकोनॉमिक एक्टिविटी है इनको ब्रॉडली हम दो पार्ट में डिवाइड करते हैं। दो तरीके की इकोनॉमिक एक्टिविटी होती है बिजनेस के अंदर में, एक जिसको हम कहते हैं ट्रांजैक्शंस और एक जिसको हम कहते हैं इवेंट। सर ट्रांजैक्शंस में और इवेंट में क्या फर्क है? देखो बहुत सिंपल शब्दों में आपको बताऊंगा, और मुझे लगता है कि एग्जाम में कभी अगर कोई केस स्टडी आ गया ना कि बताओ जी ट्रांजैक्शन है कि इवेंट है, आप बहुत आसानी से उसको बताना शुरू कर देंगे। सुनिए मेरी बात, ट्रांजैक्शन क्या होता है, इवेंट क्या होता है। देखो अगर मैं एक बिजनेस की बात करूँ ना, नो डाउट कि हम सारी बातें बिजनेस की कर रहे हैं, तो देखो बिजनेस में जरा बताओ डेली रूटीन में कौन कौन सी एक्टिविटी होते हैं। आप मुझे बताइए कि डेली रूटीन में कौन-कौन सी इकोनॉमिक एक्टिविटी होते हैं, कौन-कौन से इकोनॉमिक एक्टिविटी, जैसे कि, अ, रेंट पे करना। देखो ना, एक बिजनेस जिसने रेंट पे प्रमाइसिस लिया हुआ, रेंट पे करता है, सैलरी पे करता है। सर हम भी लिखे, नहीं लिखना मेरे बच्चे, बस सुनते चलिए मेरी बात। रेंट पे करना, सैलरी पे करना, गुड्स को सोल्ड करना यानी कि सेल करना, गुड्स को परचेज करना यानी कि परचेज करना आपका, एडवर्टीजमेंट कराना, मशीन को परचेज करना, बिल्डिंग को परचेज करना, पता नहीं कितने सारे, डेप्रिसिएशन को चार्ज करना, ये सारे चीज जो आप करते हो ना बच्चे बिजनेस के अंदर में, डेली रूटीन में, इन सबको हम कहते हैं क्या जी, ये हमारे ट्रांजैक्शंस हैं। हम इनको क्या बोलते हैं, ट्रांजैक्शंस।
ट्रांजैक्शंस का मतलब होता है कि जो एक्टिविटी आप डेली रूटीन में करते हो अपने बिजनेस के अंदर में, हम उसको ट्रांजैक्शंस कहते हैं। और इन ट्रांजैक्शंस का मेरे बच्चे अल्टीमेट इंपैक्ट, अल्टीमेट इफेक्ट, इन सारे ट्रांजैक्शंस का अल्टीमेट इफेक्ट क्या हुआ, हम उसको इवेंट कहेंगे। सर ये अल्टीमेट इफेक्ट का मतलब नहीं समझ में आया जिसको आप इवेंट कहना चाहते हो। जैसे मैं बताता हूं, आपने रेंट पे किया, सैलरी पे किया, कमीशन पे किया, वेजेस पे किया, इन सबको करने के बाद हमने गुड्स परचेज किया, गुड्स सेल किया, मशीन परचेज किया, मशीन सेल किया, सब कुछ करने के बाद आपके पास एक पर्टिकुलर पॉइंट ऑफ टाइम पे कैश कितना है। ये सारा कुछ किया, किया ना बच्चे, तो पैसा आया गया, पैसा आ गया, ठीक है। अब बताओ कैश आपके पास हाथ में कितना है किसी भी एक पर्टिकुलर डेट पे आपका, वो इवेंट होगा। यानी कि जितने भी ट्रांजैक्शंस किया उसका अल्टीमेट इंपैक्ट, यानी कि कैश इन हैंड आपके पास कितना है, ये हमारा क्या है जी, एक इवेंट है। हमारे बैंक में पैसा कितना पड़ा हुआ, बैंक एट एंड में, एंड में हमारे पास बैंक में कितना पैसा, एक इवेंट आपका है। हमने मशीन परचेज किया, हमने उस पर डेप्रिसिएशन चार्ज किया, ये सारे ट्रांजैक्शंस होते हैं। लेकिन सबके हो जाने के बाद हमारे पास एक टाइम पे, यानी कि मान लो आज के दिन पे हमारे पास मशीन का कितना बैलेंस बचा हुआ है, कितना मशीन हमारे पास है, वो हमारा क्या होगा, मशीन इन हैंड, मशीन जो आपका आपके पास पड़ा हुआ है जी इन हैंड, वो हमारा क्या होगा जी, आपका यहाँ पे इवेंट होगा। हम लोगों ने क्या किया, गुड्स को परचेज किया, गुड्स को सेल किया, ठीक है, ये हमारे ट्रांजैक्शंस हैं। लेकिन जो गुड्स आपने परचेज किया, गुड्स जो सेल किया, इसके बाद गुड्स हमारे पास एंड में कितना बचा हुआ है, कुछ परचेज किया, कुछ सेल किया, कुछ वेस्ट हो गया, कुछ ये वो, तो एंड में कितना बचा हुआ है, एंड में यानी कि स्टॉक हमारे पास कितना है, वो हमारा क्या होगा, इवेंट आपका होगा, वो इवेंट होता है। तो मेरे कहने का मतलब है कि इवेंट का मतलब कि जो ट्रांजेक्शन हम बिजनेस में करते हैं ना, उसके चलते एक अल्टीमेट इफेक्ट किसी एक पर्टिकुलर आइटम के ऊपर में जब हम मेजर करते हैं, हम उसको इवेंट कहते हैं। मेरे बच्चे बिलीव कीजिए, ये जो अकाउंटिंग है ना, जो अकाउंटिंग में हम करने वाले हैं, जो अकाउंटिंग करने वाले हैं, अकाउंटिंग में क्या करने वाले हैं बात का विषय है। फिलहाल समझ लो कि अकाउंटिंग मतलब वो जो आप जो सोच रहे हो कि कल को मैं सीए बन गया और सीए बनने के बाद किसी कंपनी में गया और कंपनी में जाने के बाद उनके जो अकाउंटिंग उनका करूंगा, तो अभी आपका दिमाग क्या बोल रहा है कि उनका हम इन सब चीज़ों को रिकॉर्ड करेंगे, रिकॉर्ड, यही आपका दिमाग में चल रहा है ना। तो मैं कह रहा हूं कि ये जो ट्रांजेक्शन्स और जो इवेंट होते हैं, इनकी रिकॉर्डिंग जो है ना बच्चे, इनकी रिकॉर्डिंग, इनका प्रॉपर तरीके से क्लासिफाई करना, इनको आपका इंटरप्रेट करना, ये यही हमारा क्या होगा, अकाउंटिंग में किया जाएगा। फिर से सुनिए, अकाउंटिंग क्या है। हम कहते हैं कि भैया अकाउंटिंग को समझने के पहले आप समझो कि इकोनॉमिक एक्टिविटी क्या होता है। इकोनॉमिक एक्टिविटी का मतलब कि जो आपके बिजनेस में रूटीन में जो आपके ट्रांजैक्शंस होते हैं मेरे बच्चे, और फिर उनका जो अल्टीमेट इफेक्ट आपका होता है। तो बिजनेस में जितने भी ट्रांजैक्शंस और इवेंट होते हैं, उन्हीं ट्रांजैक्शंस इवेंट को प्रॉपर तरीके से रिकॉर्ड करना, उनको क्लासिफाई करना, उनको समराइज करना, पता नहीं क्या क्या चीजें मैंने बोल दिया है ना, देखेंगे ना उसका मतलब। तो हमने कहा कि देखो जी, एक तो पहले आपका इकोनॉमिक एक्टिविटी यानी कि ट्रांजैक्शंस इवेंट आपका। अब कोई बोले कि ठीक है हम ट्रांजैक्शन इवेंट तो समझ गए, लेकिन बताओ ना अकाउंटिंग क्या होता है, अकाउंटिंग किसको बोलते हैं? तो आप उनको समझाना, लिखना नहीं है, मेरी बात ध्यान सुनना है। अकाउंटिंग कहा गया है मेरे बच्चे, आपका डेफिनेशन होता है accounting is an art. Accounting एक आर्ट है, एक कला। किस चीज का? कहते हैं कि ये कला है मेरे बच्चे of recording, of recording, classifying and summarising. इसका मीनिंग अभी आगे बताऊंगा, चिंता ना करना, लेकिन फिलहाल accounting is an art of recording, classifying, summarising. क्या, किसको रिकॉर्ड करना, किसको क्लासिफाई करना, किसको समराइज करना, तो ट्रांजैक्शंस को एंड इवेंट को। तो कहते हैं कि transactions, transactions and events, transactions and events आपका है ना, ट्रांजैक्शंस एंड इवेंट। अगर मैं कह देता कि accounting is an art, art of recording, classifying, summarising economic activity, तो मीनिंग वही निकल के आ जाता है, ठीक है ना। तो बट फिलहाल जो डेफिनेशन आपने बचपन से पढ़ा हुआ है, accounting is an art of recording, classifying, summarising transaction event in monetary terms. Monetary terms, इसमें कोई डाउट ना हो कि पूरी अकाउंटिंग जो आप सीखते हो या जो आप करते हो या जो आगे करने वाले हो वो मनी के टर्म में करने वाले हो। यही हो गया मेरे बच्चे डेफिनेशन ऑफ अकाउंटिंग आपका। अकाउंटिंग क्या है देखो ना, याद हो गया आपका, एग्जाम में आ जाए, एमसीक्यू के रूप में आ जाए, फिल इन दी ब्लैंक्स के रूप में आ जाए, कौन रोकने वाला आपका। अकाउंटिंग क्या है? अकाउंटिंग एक कला है, आर्ट, आर्ट, आर्ट यानी कि एक कला है। किसका जी? इन्हीं ट्रांजैक्शंस और इवेंट को रिकॉर्ड करना, क्लासिफाई करना, उनको समराइज करना इन मॉनेटरी टर्म्स आपका। अब मैं इसका ना एक एक वर्ड का आपको ऑपरेशन करना चाहता हूं, एक एक वर्ड का ऑपरेशन। पता है, मैं पहले आपको इनका ऑपरेशन करने के पहले याद दिलाऊं वो बचपन की बातें। याद कीजिए जब आप 11th क्लास ट्वेल्थ क्लास में थे तो आपने अकाउंटिंग में आपके जो छोटे-छोटे सर हुआ करते थे उन्होंने क्या-क्या सिखाया था। याद कीजिए आपने ना जर्नल एंट्री पास किया था, मैं आपको याद दिलाऊं, आपने जर्नल एंट्री पास किया था, फिर आपने सब्सिडरी बुक पढ़ा था मेरे बच्चे, सब्सिडरी बुक आपने पढ़ा था। अगर आपको याद दिलाऊं तो सब्सिडरी बुक के बाद आप यहाँ पे लेजर, लेजर अकाउंट आप बनाया करते थे। फिर आप याद कीजिए आप यहाँ पे ट्रायल बैलेंस बनाया करते थे, याद आ रही है बचपन की बातें, आप ट्रायल बैलेंस बनाया करते थे और इस ट्रायल बैलेंस के हेल्प से आपका trading account and profit loss account बनता था, trading account and profit loss account, और फिर आप अपने बैलेंस शीट को बनाते थे। इसके बाद भी बहुत सारी चीज़ें आपने पढ़ा होगा, कैश फ्लो, पता नहीं क्या क्या, बट आज वो मौका नहीं है कि आपने क्या पढ़ा था। आज तो हमें अकाउंटिंग का मीनिंग समझना है और उसका डेफिनेशन हमें क्या बोलता है और हम फ्यूचर में क्या-क्या करने वाले अकाउंटिंग के अंदर में, उन सारी बातों को हम यहाँ समझेंगे। पर बच्चे अकाउंटिंग क्या है जी? इज एन आर्ट, एक कला है।
पहले तो आर्ट का मीनिंग लोग समझते हैं ना, आर्ट जब कहा जाता है कि आर्ट तो लोग समझते हैं कि यार एक आर्टिस्ट की बात कर रहे हैं, और आर्टिस्ट का मतलब आप समझते हो, जनरली जनरली कॉमर्स के बच्चे समझते हैं, सीए वाले जो आप हो वो समझते हैं कि आर्ट का मतलब क्या होता है जी, वो आर्टिस्ट यानी कि जो ड्राइंग करता है। नहीं मेरे बच्चे, जो भी अपने फील्ड में माहिर है ना, अपने फील्ड में, जिस फील्ड में भी आप काम कर रहे हो, अगर आप उसमें मास्टर हो, माहिर हो, तो आप उस फील्ड के आर्टिस्ट हो। मतलब सर मैं बताता हूं, जैसे एक शाहरुख खान का नाम आपने सुना होगा, अक्षय कुमार का नाम सुना होगा, अभी और भी कई सारे नए नए हीरो हैं, मुझे सबका नाम नहीं पता होता, but they are called the real artist, क्योंकि ये अपने फील्ड के ना मास्टर हैं। वो आपके, अगर मैं कुछ सिंगर की बात करूं तो कई सारे नाम मैं भूल गया। हमारे टाइम पे अनु मलिक होते थे, हमारे टाइम पे अनुराधा पौडवाल होते थे, लता मंगेशकर जी होती थी। तो ये सभी क्या है, वो सिंगर्स हैं और सिंगर्स के वो आर्टिस्ट है, सिंगिंग करने के आर्टिस्ट आपका है, वो अपने फील्ड के माहिर है। उसी तरीके से अकाउंटिंग भी मेरे बच्चे एक आर्ट है और आपको मैं आर्टिस्ट बनाने वाला हूं। ये जो अकाउंटिंग को बेहतर तरीके से, जो बेस्ट, मतलब कि जो जितना बेस्ट तरीके से करेगा ना, वो उतना बड़ा आर्टिस्ट कहा जाएगा अकाउंटिंग का। तो आर्ट का मतलब क्या होता है, एक कला। किस चीज की कला? ये अकाउंटिंग को प्रॉपर तरीके से करने के जिनके पास जैसी कला है ना, वो उतने उस लेवल का आर्टिस्ट है। नो डाउट कि आप बहुत बड़े लेवल के आर्टिस्ट होने वाले हैं। तो accounting is an art of recording. अब ये रिकॉर्डिंग क्या है, याद है? मैं आपको थोड़ा सा याद दिलाऊं, बट चिंता नहीं करना, अगर आप कंफ्यूज भी हो जाओ या फिर अगर आप साइंस या आर्ट से हो तो भी परेशान नहीं करना, क्योंकि सेकेंड चैप्टर में इनका डिटेल मैं वहां पर दोबारा समझाऊंगा। मेरे बच्चे मेरी बात ध्यान सुनिए, मैं क्या बोल रहा हूं। कहते हैं कि accounting is an art of recording. Recording का मतलब होता है बेसिकली आपका जर्नल एंट्री सब्सिडरी बुक को आपका पास करना है। आप, आप ये जर्नल एंट्री एंड आपका सब्सिडरी बुक, ये जो आप रिकॉर्ड करते हो ना, इसमें आपका जब कोई ट्रांजेक्शन होता है हम उसको रिकॉर्डिंग कहते हैं। इन दोनों को क्लब करके हम क्या बोलते हैं जी, जर्नल। जर्नल। तो एग्जाम में अगर आ जाए, अभी पढ़ाऊंगा मैं बुक से, आप चिंता ना करो, कि accounting is an art of recording. Recording कहाँ होता है, तो हम बोलते हैं कि जर्नल के अंदर में। जर्नल का मतलब क्या जी, या तो सब्सिडरी बुक या फिर जर्नल एंट्री आपका, है ना। तो accounting is an art of recording classifying. पता है जो जर्नल एंट्री आप बनाते हो सब्सिडरी बुक में, जो आप एंट्री करते हो, इसके बाद ना जितने भी आप ट्रांजेक्शन्स रिकॉर्ड करते हो मेरे बच्चे, जितने भी इवेंट्स आप रिकॉर्ड करते हैं, उन सब का आप सेपरेट सेपरेट क्या करते हो, अकाउंट ओपन करते हो। आप रेंट अकाउंट ओपन करते हो, आप सैलरी अकाउंट ओपन करते हो, आप मशीन अकाउंट ओपन करते हो, बिल्डिंग अकाउंट ओपन करते हो, करते हो ना ये सर। तो हम क्या करते हैं, एक जैसे जो ट्रांजेक्शन है ना, एक जैसे जो इवेंट है उनको एक जगह हम क्लासिफाई करते हैं, उनको हम एक जगह क्या करते हैं, क्लासिफाई करते हैं। तो ये जो क्लासिफाइंग है ना, ये क्लासिफाइंग बेसिकली कहाँ से जुड़ा हुआ है? ये क्लासिफाइंग का मतलब क्या जी, ये लेजर की बात करना चाहता है कि जो हम लोगों ने रिकॉर्ड किया जर्नल में, फिर उसको क्या करना जी, लेजर में जाके उसको क्लासीफाई करना है, यानी कि एक जैसे आइटम को एक जगह रिकॉर्ड करना। ये आप करते हैं, आपको करना है, हम फाउंडेशन में भी करेंगे। तो accounting is an art of recording, classifying and summarising. फिर जो आपने लेजर में जो आपने रिकॉर्ड्स किया ना बच्चे, उन लेजर के में बनाए हुए रिकॉर्ड से क्या करते हैं, अब हम उनको समराइज करते हैं। याद कीजिए, लेजर के बाद आप क्या बनाया करते थे, आपका ट्रायल बैलेंस। तो समराइजिंग कहां से शुरू हो जाएगा, आपका ट्रायल बैलेंस से, यहां से शुरू हो जाएगा मेरे बच्चे। फिर पता है उसके बाद क्या होता था, उस ट्रायल बैलेंस में से जो आपके आ, आ, जो ट्रेडिंग के खर्चे होते थे ना, ट्रेडिंग में आने वाला आइटम, वो सेल्स, वो परचेज, वो फैक्ट्री तक के खर्चे, उन सबको हम कहाँ दिखाते थे, ट्रेडिंग अकाउंट में। तो यहाँ भी हम समराइज ही कर रहे हैं कि भैया ठीक है जी, फैक्ट्री तक के खर्चे हम क्या करेंगे, आपका दिखाएंगे ट्रेडिंग अकाउंट में, फैक्ट्री के बाद के खर्चे हम कहाँ दिखाएंगे जी, प्रॉफिट लॉस अकाउंट में। और वो इवेंट जो हमारे एसेट्स, लायबिलिटी और कैपिटल से जुड़े हुए हैं, उसको कहाँ दिखाते थे, बैलेंस शीट के अंदर में, है ना। तो अगर कोई बोलते कि समराइजिंग का मतलब क्या हुआ, तो समराइजिंग का मतलब मेरे बच्चे कि जो हमने जर्नल में रिकॉर्ड किया, फिर उसको जो क्लासिफाई किया लेजर में, उनको हम समराइज कर रहे हैं, कभी आपका ट्रायल बैलेंस में, फिर आपका ट्रेडिंग प्रॉफिट लॉस में, फिर बैलेंस शीट के अंदर में, एक जैसे जो आपके ट्रांजैक्शन इवेंट होते हैं, है ना। तो ये सारी बातें आपका इस डेफिनेशन में कवर होती है। Transactions and event in the monetary terms, money के टर्म में, मनी के टर्म में जो हम उनका रिकॉर्डिंग्स करते हैं आपका मनी के टर्म में, नो डाउट की, क्योंकि आप याद कीजिए चाहे वो आपका जर्नल हो, चाहे वो लेजर हो, चाहे वो ट्रायल बैलेंस हो, चाहे trading profit loss balance sheet, हर एक जगह मेरे बच्चे हमने जो रिकॉर्डिंग्स किया था वो मनी के टर्म में किया था। तो इन्हीं बातों को यहाँ पर लेकर आते हैं, इसको हम बोलते हैं क्या जी, अकाउंटिंग। आपका accounting is an art of recording, classifying and summarising transactions event in the monetary terms आपका, ठीक है ना। और इन्हीं बातों को मेरे बच्चे आपके पास ना डेफिनेशन के अंदर में आपका इंस्टीट्यूट इस तरीके से दिया हुआ है। एक बार आओ ना जरा समझते हैं पहले कि डेफिनेशन ऑफ अकाउंटिंग में आने के पहले यहां तक की सारी बातें देखिए क्या बता रहा है, सुनेंगे ध्यान से, एक एक वर्ड पे हमारी मास्टरी होनी चाहिए। एवरी इंडिविजुअल, जितने भी लोग हैं, perform some economic activities, such activities are performed through transactions and event. Business में जो एक्टिविटी होता है ना, हम वो एक्टिविटी कैसे परफॉर्म करते हैं, या तो ट्रांजैक्शन होगा या फिर उसका इफेक्ट यानी कि इवेंट होगा, इन्हीं के थ्रू आपका। ट्रांजैक्शन का मतलब क्या होता है जी, it means a business activity which involves exchange of money और मनी वर्थ। जहां पे एक्सचेंज हो रहा है मनी या मनी के वर्थ, यानी कि उसके वैल्यू के बराबर। मशीन खरीदना तो हमने मशीन लिया, पैसा दिया। बिल्डिंग खरीदना तो बिल्डिंग लिया, पैसा दिया। रेंट पे किया तो हमने क्या किया जी, सर्विस लिया और पैसा दिया आपका। रेंट आउटस्टैंडिंग है तो सर्विस लिया और पैसा हमें देना है, मनी वर्थ आपका, है ना, मनी में हो या मनी के वर्थ में आपका हो। तो कहते हैं कि between the parties it is it is performance of an act और एन एग्रीमेंट। कोई एक्ट या एग्रीमेंट को परफॉर्म करना वो ट्रांजेक्शन आपका होता है। इवेंट क्या है? Event means happening due to any transaction. कोई ट्रांजेक्शन जो आपने किया ना बच्चे, उसके बाद उसकी हैपनिंग, उसका अल्टीमेट रिजल्ट, उसका इफेक्ट, हम उसको क्या बोलेंगे यहाँ पे आपका इवेंट बोलेंगे। In other words result of any transaction, it, uh, it means, sorry गलत लिखा, it in other words result of any transaction, किसी भी ट्रांजेक्शन का जो रिजल्ट होता है ना, हम उसको यहाँ पे क्या बोलते हैं, इवेंट बोलते हैं। It can be measured in terms of money and changes in financial position आपका। ये मनी के टर्म में मेजर कर सकते हैं और फाइनेंशियल पोजीशन में क्या चेंज हो रहा है इसका मीनिंग अभी आगे निकल के आएगा, वो निकल के आता है। उन्होंने इंस्टीट्यूट ने एक आपका एग्जाम्पल यहाँ पे दिया हुआ है बुक में जी, raising money through bank through various sources. Business में हम डिफरेंट सोर्सेज से पैसा रेज करते हैं, हमने बैंक से लोन लिया, हमने कैपिटल से भी कुछ पैसा लिया और किसी डिवेंचर्स को इशू किया, पता नहीं कहाँ कहाँ से हमने लोन लिया, ये सब हमारे क्या होते हैं, ट्रांजेक्शन्स होते हैं। लेकिन इसके बाद एंड में हमारे पास वो मनी यानी कि कैश कितना पड़ा हुआ, वो हमारा क्या है, इवेंट है। इवेंट किसी भी चीज़ का एक अल्टीमेट इफेक्ट होगा। इवेंट में कोई ट्रांजेक्शन नहीं हो रहा, कोई दो लोग इन्वॉल्व नहीं है, वो है हमारे पास कितना, वो हैपनिंग कितना है, वो इफेक्ट कितना दिख रहा है, हम उसको इवेंट बोलते हैं। वो कह रहा है आपका कि raising money through various sources are transaction, लेकिन जो profit loss at the end आपका हुआ है उसको क्या बोलेंगे, इवेंट कहेंगे, है ना। ये जो हमने ट्रांजेक्शन रिकॉर्ड किया मेरे बच्चे, ये सारे हमारे क्या है जी, ट्रांजेक्शन हैं, है ना। आपका ये इससे आपका एंड में इफेक्ट क्या निकल के आया, एंड में कैश कितना है, एंड में बैंक कितना है, स्टॉक कितना, मशीन कितना, एंड में हमारा ग्रॉस प्रॉफिट कितना निकल के आया, एंड में हमारा नेट प्रॉफिट कितना निकल के आया, एंड में हमारे पास जो एसेट्स है बैलेंस शीट में आप करते हो ना कि हमारे पास एसेट्स कितने हैं, लायबिलिटी कितना है, कैपिटल कितना है, सभी हमारे क्या होते हैं, they are called the event आपका, है ना, हैपनिंग इफेक्ट आपका हर एक चीज़ का। तो ये आपका कोई पूछते आज के बाद कि मुझे बताओ जी अकाउंटिंग क्या है, बोलना कि इट इज एन आर्ट, बोलिए किसी का, art of recording, classifying and summarising. Recording का मतलब क्या, जर्नल में रिकॉर्डिंग होता है। जर्नल का मतलब क्या, या तो जर्नल एंट्री और सब्सिडरी बुक आपका, दोनों में से कोई एक जगह पे, अभी दिखाऊंगा आगे मैं इसके बारे में। फिर हम क्या करते हैं जी, सम रिकॉर्डिंग, क्लासिफाइंग। क्लासिफाइंग कहाँ पे होता है, लेजर में। ये सब क्वेश्चन एग्जाम में आपके कि क्लासिफाइंग किसको रिप्रेजेंट करता है, तो लेजर के अंदर में पोस्टिंग को आपका। समराइजिंग किसको रिप्रेजेंट करता है, तो trial balance, trading account, profit loss, balance sheet जो हम बनाते हैं ना बच्चे, they all come under the category of summarising. Summarising का मतलब कि आइटम्स को एक जगह लिखना, समराइज करके according to the requirement of the जो आपके लोग होते हैं जिनको इन्फॉर्मेशन चाहिए आप, अकाउंटिंग का। तो ये सारी बातें किसको हम लिखेंगे जी, transaction event in the monetary terms, जो हमने आपको यहाँ पे बता दिया, ये डेफिनेशन आपको यहाँ पे दिया हुआ है। ध्यान देना एग्जाम में आ जाए, ये तो मैंने आपको दे दिया फॉर्मूला डेफिनेशन जो आपके इंस्टीट्यूट के स्टडी मेट में है।
It is an art of recording, classifying, summarising transactions and event in the monetary terms. सबसे इंपॉर्टेंट बात वन मार्क के क्वेश्चन के लिए, it is also called the language of the business. आप अपने बुक में भी अंडरलाइन कर लेंगे, ऐसे मैंने बोल्ड करके आपको दिया हुआ है कि अकाउंटिंग क्या है, एक लैंग्वेज है। एग्जाम में क्वेश्चन आ गया, एमसीक्यू में आ गया, dash is called language of the business. अब डैश में उन्होंने ऑप्शन में डाल दिया जी अकाउंटिंग, अकाउंटेंसी, Accounts, अकाउंटेंट, कुछ भी बोल सकता है। तो हम किसकी बात कर रहे हैं? अकाउंटिंग का। मेरे बच्चे अकाउंटिंग, अकाउंटेंसी, इन सब में भी डिफरेंसेज है, वो भी आगे का टॉपिक है। लेकिन आज मकसद क्या है जी अकाउंटिंग को समझने का। तो अगर मान लो आज जब क्लास के बाहर निकलोगे, कोई दोस्त या कोई दुश्मन आपसे मिल गया और पूछ दिया कि जरा बताओ जी कि लैंग्वेज ऑफ बिजनेस किसको बोलते हैं, हम बोलेंगे अकाउंटिंग को। क्योंकि मेरे बच्चे बिजनेस में जो भी कुछ हो रहा है ना, जो भी कुछ हो रहा है, हम अकाउंटिंग के थ्रू ही, इसी लैंग्वेज में, अकाउंटिंग के लैंग्वेज में ही हम दुनिया को क्या करते हैं, उसको प्रेजेंट करते हैं, उसको दिखाते हैं। तो accounting is called the language आपका। अब मोस्ट इंपॉर्टेंट बात, मैं आगे पढ़ने के पहले मैं कुछ बताना चाहता हूं। अक्सर मेरे बच्चे, अक्सर जिस लेवल पे अभी आप हैं, आप छोटे बच्चे, CA Foundation के बच्चे हैं, मैं आपके ना आज माइंड को ना थोड़ा ओपन करना चाहता हूं। जब भी अकाउंटिंग का मीनिंग होता है ना, अकाउंटिंग क्या होता है, तो आपको अगर मान लो कि जैसे फॉर्मूला आपको याद है तो भी आप क्या करते हैं, सॉरी, अगर आपको डेफिनेशन पता है तो आप मान लो एग्जाम में आ गया कि what is called accounting, तो आप इसी को लिख के आ जाते हैं, accounting is an art of recording, classifying, summarising transaction event in the monetary terms, और बोलते हो कि यार मुझे मजा आ गया, पूरे मार्क्स हमें मिल जाएंगे। कुछ बच्चे क्या बोलते हैं कि चलो जी ठीक है, एक लाइन और लिख देते हैं, accounting is also called the language of business. मेरे बच्चे अकाउंटिंग यहाँ पर नहीं रुकता। मैं आज आपको प्रत्यक्ष आपको अकाउंटिंग में आप क्या करने वाले हो एक सीए बनने के बाद, एक चार्टर्ड अकाउंटेंट बनने के बाद, वो मैं आपको बताना चाहता हूं। देखो ये जो चीजें हैं ना, ये जो चीजें हैं मेरे बच्चे, ये आपका journal, subsidiary, ledger, trial balance, trading, profit loss, balance sheet. मैं तो कहता हूं कि यार इसको करने के लिए, इसको बनाने के लिए एक सीए की डिग्री की रिक्वायरमेंट नहीं है, इसको कोई भी कर सकता है, कोई भी कर सकता है। एक, अ, बीकॉम जो, अ, कंप्लीट किया है उसको भी क्या होगा, सॉफ्टवेयर का नॉलेज है, वो ये सब काम करना शुरू कर देता है। पता है जिस दिन आपकी डिग्री कंप्लीट होगी ना और किसी कंपनी में आप प्लेस्ड होगे, तो फिर बच्चे आपको तब पता चलेगा एक्चुअली अकाउंटिंग क्या हो रहा है, क्या करने पड़ रहा है। पता है आपका जो मेन रोल होगा ना, मेन रोल जो आप सीए बनने के बाद करने वाले हो, इसको तो ये तो चीजें होगी ही होगी, इनके साथ साथ ये जो आपका ये इनके साथ साथ ये जो आपने रिकॉर्ड किया ना, इन सबका मेरे बच्चे आप करते हो एनालिसिस। एनालिसिस ये वो, वो एक ऐसा वर्ड है, एक ऐसा वर्ड जिसको, जिसको बिना समझे बगैर और बिना लिखे बगैर एग्जाम में आप अकाउंटिंग के डेफिनेशन को कंप्लीट नहीं मान सकते।
सर ये एनालिसिस क्या होता है मैं आपको बताता हूं मेरे बच्चे। जो मैं रियली चाहता हूं कि आप में से हर एक बच्चा डिग्री को कंप्लीट करने के बाद अकाउंटिंग में यही काम करे, ना कि आप ये काम करें। मैं नहीं चाहता कि आप इसमें से ये काम करें, आप यहाँ पे आइए। सर होता क्या एनालिसिस जरा बताओ ना, मैं आपको बताता हूँ मेरे बच्चे। ये जिस कंपनी ने ये पूरा का पूरा जो अकाउंटिंग यहाँ पे किया, इसके बाद कंपनी अच्छा परफॉर्म कर रही है कि खराब परफॉर्म कर रही है, ये जजमेंट करना होगा, इसका एनालिसिस करना होगा आपको। कंपनी का प्रॉफिट पिछले साल के मुकाबले इस साल बढ़ा कि घट गया, और अगर घट गया तो उसका क्या रीजन है, और वो रीजन को पता करने के बाद फिर उस रीजन पे काम करना, यानी कि कंट्रोलिंग बैठाना कि हाँ जी ये हमारी कंपनी में गलतियां हुई थी, इन गलतियों को कंट्रोल करना होगा और कंट्रोल करके हम क्या करेंगे, आगे और आगे बढ़ेंगे। ये सब आपका एनालिसिस के अंदर आता है। अगर कंपनी ने अच्छा परफॉर्म किया, आपने देखा कि पिछले साल के मुकाबले इस साल हमने अच्छा परफॉर्म किया, या इंडस्ट्री में जो बाकी कंपनियां उनके मुकाबले में अच्छा परफॉर्म कर रहा हूं, तो ये अच्छे को और बेहतर कैसे किया जाए, इस पे भी काम करना, वो आपका एनालिसिस के अंदर निकल के आएगा। पिछले साल आ, आ, हमने जो आपका कुछ प्रोजेक्ट उठाए थे, वो प्रोजेक्ट नहीं चल पा रहे हैं, नहीं आगे बढ़ रहे हैं, उन प्रोजेक्ट को मैं आगे बढ़ाऊं या अभी उसको बंद कर दूं, ये भी एनालिसिस का पार्ट होता है। ये सब आपको करना पड़ेगा मेरे बच्चे। हमें बिजनेस में पैसे की रिक्वायरमेंट है, वो पैसा मैं कहां से लेकर आऊं? क्या मैं पैसा आपका बैंक से लोन लूं, चाहे मैं किसी और दोस्त से कर्ज ले लूं, चाहे मैं किसी एक ऑनर को यानी कि एक पार्टनर को बिजनेस में अपने साथ लेकर आऊं, इन सब का डिसीजन लेना आपका काम होगा एनालिसिस के अंदर में। याद रखना, जैसे आपके बॉडी के अंदर में बच्चे ब्लड है ना, जो ब्लड आपके बॉडी में आपका कॉन्टिन्यूअस सर्कुलेट होते रह रहा है, और आप इस बात को जानते होंगे, नहीं तो अपने मम्मी पापा से पूछ लेना कि अगर आपके बॉडी के अंदर में ब्लड का लेवल सर्कुलेशन जो है मेरे बच्चे, जितने रिक्वायरमेंट है उससे ज्यादा अगर हो गई तो आपके बॉडी की हालत खराब हो जाती है, आपका बीपी यानी कि ब्लड प्रेशर हाई हो जाता है। और अगर मान लो कि ब्लड का जो सर्कुलेशन है बॉडी के अंदर में, अगर वो जितनी रिक्वायरमेंट उससे कम हो गई तो भी आपका खराब है, क्योंकि बीपी आपका डाउन हो जाता है। मेरे बच्चे, किसी भी कंपनी का, किसी भी बिजनेस का जो ब्लड है ना, वो पैसा होता है। अगर बिजनेस में पैसा जितनी रिक्वायरमेंट है उससे ज्यादा हो गया तो भी बिजनेस खराब हो जाता है। और बिजनेस में जितने के पैसे की रिक्वायरमेंट है, अगर उस, उससे कम पैसा हो गया तो भी बिजनेस खराब हो जाता है। तो आप कल को अकाउंटिंग में सीए बनने के बाद पता है क्या करने वाले हो, ये पैसा, ये ब्लड जो है ना, उस कंपनी का मैनेज करने वाले हो। आपको मैनेज करना है, आपको कॉन्टिन्यूअस इस बात को देखना है कि यार इतनी बड़ी कंपनी जो वर्ल्ड लेवल में फैली हुई है, उसमें ब्लड का जो सर्कुलेशन है, ब्लड की जो रिक्वायरमेंट है, यानी कि मनी की जो रिक्वायरमेंट है, वो जितनी जरूरत है ना उतनी ही उसके अंदर में रहे, ना कम ना ज्यादा। अदरवाइज कम हो गया तो भी बिजनेस खराब होता है मेरे बच्चे, ज्यादा तो भी खराब होता है। सर ज्यादा तो फिर क्यों खराब होगा? होता है बदमाश। अरे पैसा अगर ज्यादा हो गया आपको जो रिक्वायरमेंट उससे, तो पैसे का अपना यूज क्या बर्बाद करना शुरू करते हो, उसका प्रॉपर यूज नहीं कर पाते हो।
कई सारी कंपनियां आज के टाइम पे आपने सुना होगा जो कि एक टाइम पे स्टार्टअप ग्रुप में बहुत जबरदस्त तरीके से मार्केट में आई, लेकिन फिर क्या हुआ, वो फ्लॉप फ्लॉप फ्लॉप। एक बहुत बेहतर एग्जाम्पल, मैं ऐसे नाम कोट नहीं करना चाहता, लेकिन क्योंकि आज ये पब्लिक डोमेन में है तो मुझे बताना जरूरी है, क्योंकि कल को अगर आप भी अपनी डिग्री कंप्लीट करने के बाद अगर आपको लगता है कि मुझे बिजनेस करना है तो इन बातों का बहुत ध्यान रखेंगे। एक कंपनी मेरे बच्चे अभी के टाइम पे चल रही है बायजू। ये बायजू कंपनी का आज से तीन साल चार साल पहले का जो ट्रैक रिकॉर्ड था वो था जबरदस्त। मार्केट में आपका एजुकेशन सेक्टर में बहुत आपका ब्लास्ट हुआ, इतने बड़ी कंपनी, इसको टेक ओवर किया, उसको टेक ओवर किया, इतने सारे पैसे बर्बाद किए। वो शाहरुख खान जी आते थे उनका एडवर्टीजमेंट करने के लिए, और अरे शाहरुख खान के ऐड करने से क्या बच्चा का माइंड पढ़ने वाला हो जाएगा या बच्चा पढ़ लेगा? क्वालिटी पे जहां पे वर्क होना चाहिए था उस पे काम करने के बजाय अब पता नहीं कौन-कौन सी चीजों पे काम किए जा रहे हैं। ये मिसयूज ऑफ मनी हुआ क्योंकि इतने सारे इन्वेस्टर्स उनके साथ जुड़ गए, इतने सारे पैसे उनके पास आ गए, उनको समझ में नहीं आया कि पैसा आखिर कहाँ यूज करे और अल्टीमेटली काम खराब हुआ। और यही नहीं मेरे बच्चे, मैं तो हजारों कंपनियों के नाम जानता हूँ, बट क्यों इतने नाम लूँ, नहीं लेना चाहता मैं। मैं तो सिर्फ ये कहना चाहता हूँ कि जब भी आप कल को जब सीए बन जाएंगे, किसी कंपनी में जाएंगे, खुद की कंपनी स्टार्ट करेंगे, तो ब्लड यानी कि मनी का प्रॉपर मैनेजमेंट करना बहुत इंपॉर्टेंट आपका है। क्या किसी कंपनी को टेक ओवर करना है, नहीं करना, बहुत सारे काम आप करने वाले हैं अकाउंटिंग के अंदर में। तो बेसिकली मैं कहना चाहता हूं कि अकाउंटिंग का जो डेफिनेशन है ना, ये कंप्लीट डेफिनेशन नहीं है मेरे बच्चे, आप यहीं पे एग्जाम में मत लिख जाना। अगर आपको अकाउंटिंग का आ जाए कि डेफिनेशन बताइए तो आपको इसके बाद इस लाइन को लिखना बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है, जिसको हम हमेशा इग्नोर करते हैं। वो क्या है जी, it also analyzes and interpret the financial transaction and event. आपका ये एनालिसिस भी करता है, ये इंटरप्रेट भी करता है। एनालिसिस करना मतलब देखना, जजमेंट लेकर आना और फिर उसको इंटरप्रेट करना, जिसको जैसे जैसे रिक्वायरमेंट है उसके पास वो इन्फॉर्मेशन पहुंचाना ताकि वो डिसीजन तरीके से आपका लिया जाए। ये सब कुछ मेरे बच्चे अकाउंटिंग के अंदर में आता है, सब कुछ अकाउंटिंग के अंदर में आता है, समझ रहे हो ना। तो मुझे बताओ जरा, अभी छोड़ो ना, मैं एग्जाम की बात नहीं कर रहा, मैं पढ़ाई की बात नहीं कर रहा है। अकाउंटिंग क्या होता है? अकाउंटिंग क्या है जी? इट इज एन आर्ट है, एक कला है। किस चीज की कला है? ऑफ रिकॉर्डिंग, क्लासिफाइंग, समराइजिंग। क्या चीज? द ट्रांजेक्शन्स एंड इवेंट, किसमें? In monetary terms. It is also called language of business. लेकिन साथ साथ एक लाइन जो सबसे इंपॉर्टेंट है, it all it also analyzes and interpret the result thereof. आपका इनका जो ट्रांजेक्शन्स इवेंट जो है उनको एनालाइज करना, इंटरप्रेट करना, वो भी हमारे अकाउंटिंग के अंदर में आपका निकल के आता है। कोई डाउट इसके अंदर में नहीं सर। तो मेरे बच्चे ये तो बात हो गई। और मैं एक बात बताऊं आपको, इसके बाद ना मैंने भी मतलब कि आपके इंस्टीट्यूट ने अपने स्टडी मैट में दो डेफिनेशन और दिए हुए हैं, सेम डेफिनेशन है, थोड़ा सा चेंज करके, लेकिन फिर भी आपको इसको याद करके जाना पड़ेगा। ये कहते हैं आपका एक चीज देखेंगे, as per American Institute of Certified Public Accountant यानी कि AICPA।
ये 1961 में मेरे बच्चे इस डेफिनेशन को उन्होंने दिया था। कहते हैं कि accounting is the art of recording, classifying, summarising in a significant manner and in terms of money. कहता है कि transactions and event which are in at least of a financial character and interpreting the result thereof. वही चीजें यहाँ पे भी आपका निकल के आ रही है। सर जब ये सेम चीज आपका यहाँ पे है तो आपने यहाँ पे क्यों अलग से दे दिया? इसलिए मेरे बच्चे क्योंकि ये जो डेफिनेशन है ना, ये किसने दिया है, ये, ये डेफिनेशन किसने दिया है या कब दिया गया, ये दोनों इंपॉर्टेंट हो जाते हैं वन मार्क के क्वेश्चन के लिए। कहीं अगर आप फिल इन दी ब्लैंक्स आ जाए तो ये डेफिनेशन आपको पूरा दिया रहेगा और लिखेगा बताओ ये डेफिनेशन किसने दिया था या किस ईयर में आपको दिया गया था। तो ये बात आपको याद रखना पड़ेगा, AICPA और दूसरा 1961, इस डेफिनेशन को याद कर लेंगे। समझाने के लिए कुछ भी नया नहीं है क्योंकि एग्जैक्टली सेम आपका है। हमारे इंस्टीट्यूट ने एक डेफिनेशन और दिया, अमेरिकन अकाउंटिंग एसोसिएशन वाला दिया हुआ डेफिनेशन आपका जो 1966 में दिया गया था। Same, the process of identifying, measuring and communicating economic information to permit informed judgment and decision by the आपका यूजर्स ऑफ अकाउंटिंग। जो अकाउंटिंग के यूजर्स हैं वो प्रॉपर तरीके से डिसीजन ले पाएँ, इस कंपनी में पैसा लगाना है नहीं लगाना है, कंपनी अच्छी है खराब है, क्या अच्छा काम कर रही नहीं, मतलब जो भी डिसीजन आपको लेने हैं उनको प्रॉपर कम्युनिकेट करना। ये डेफिनेशन मेरे बच्चे किसने दिया था? आपका ए ए ए ने, अमेरिकन अकाउंटिंग एसोसिएशन 1966। आपको याद रखना होगा। मैं बार बार कह रहा हूँ, एग्जाम में जनरली ये कैसे आएगा जी बताओ ये डेफिनेशन किसने दिया था, तो ये नाम आपको याद रखना पड़ेगा, कहीं ऐसा छोड़ दिया तो फिर दिक्कत हो जाएगी आपको। कोई डाउट आपको नहीं सर। अब देखो मैं आपको ना कुछ और दूर लेके चलना चाहता हूँ। मैं चाहता हूँ कि मैं इसको पहले क्लीन करके ना और आपको कुछ बताऊं। मैं सुनिए मेरी बात। देखो आप में से जितने सारे बच्चे हैं, मुझे 100% विश्वास है कि आप में से हर एक बच्चा सीए बनने वाला है। मैं जानता हूं आपको, आपके अंदर जो शक्तियां हैं, आप जिस तरीके से पढ़ते हो, आपका जो पढ़ने का तरीका है वो एंटायरली डिफरेंट है दूसरे बच्चों से। आप सीए बनने वाले हैं। लेकिन मेरे बच्चे सीए बनने के बाद ना, आप जो सीए बनने के बाद यानी कि सीए की डिग्री कंप्लीट करने के बाद जब आप इंडस्ट्री में जाओगे काम करने के लिए, तो आप अपने, आप किस किस फील्ड में काम करने वाले हो, आप कौन सा काम करने वाले हो, वो तय अगर आपको करना है ना तो आपको आज से तय करना पड़ेगा। आज से। सर कहना क्या चाहता हूँ समझे नहीं, मैं आपको बताता हूँ। देखो मैं मानता हूं कि जितने भी सीए बनेंगे ना, यानी कि मैं आप लोगों की बात कर रहा हूं, इसमें से दो तरीके के सीए होंगे। एक होंगे आपके बदमाश सीए, एक होंगे आपके अच्छे सीए। दो तरीके के सीए होंगे। सर ये बदमाश सीए कौन होता है, अच्छा सीए कौन होता है, मैं बताऊं। अगर आपको अच्छा सीए बनना है ना बच्चे, अच्छा सीए, तो अच्छा सीए का मतलब होता है वो जो जनरली इनके ऊपर में काम करता है।
इनके ऊपर में मैं इसका कलर भी चेंज कर लेता हूं, ये लीजिए। जो अच्छा सीए होता है ना, वो जनरली क्या करता है जी कि वो इन पे काम करता है, मतलब कि trading, profit loss, balance sheet, मतलब जो फाइनेंस, इनको हम क्या बोलते हैं, they are called financial statement, है ना। हर एक कंपनी का जो फाइनेंशियल स्टेटमेंट है उसको प्रॉपर तरीके से बनाना और बनाने के बाद उसका एनालिसिस करना। एनालिसिस बहुत इंपॉर्टेंट काम आपका, मैनेजमेंट जिसको बोलते हैं। देखो कई सारी ऐसी कंपनियां हैं मेरे बच्चे, मैं सच बताऊं, बड़ी बड़ी कंपनियां हैं जो आपको सीए बनने के बाद बड़े बड़े पैकेजेस देंगे, 20 लाख, 30 लाख, 40 लाख, 50 लाख का पैकेज दे सकते हैं। लेकिन पता आपको काम क्या देंगे, वो काम देंगे आपको ये करने का, जर्नल बना दो, subsidiary book, ledger account, trial balance बना दो जी, और काम खत्म करो। मेरे बच्चे मैं बोलूंगा कि आप सीए बनने के बाद अपना टारगेट ये मत रखना, क्योंकि पता है इन सबको ना, इन सबको हमारे इंडस्ट्री में, हमारे अकाउंटिंग में एक्चुअली इसको कहा जाता है, this is called book keeping. Book keeping नाम ही कह रहा है बुक कीपिंग, मतलब रिकॉर्ड्स रखना, बस ये बुक कीपिंग आपका होता है। ये भी सीए करते हैं। छोटे छोटे कंपनियों के अंदर में ये कोई एक अकाउंटेंट कोई भी कर लेता है, लेकिन बड़ी बड़ी जो कंपनियां होती हैं जो कि एक ब्रांड के को रिप्रेजेंट करती है, वो इस काम को करने के लिए भी सीए रखती है। और ये पता है यहाँ पे जनरली कौन से सीए जाते हैं, ये सीए जाते हैं। आप ये मत आना मेरे बच्चे, क्योंकि लाइफ यहाँ पे है ही नहीं। अब सोचो ना, बुक कीपिंग मतलब क्या, सिंपली रिकॉर्ड मेंटेन करना। वो आपका, आपका जो अगर हम डेफिनेशन देखें तो बुक कीपिंग, बुक कीपिंग में क्या निकल के आ रहा है जी, रिकॉर्डिंग हो रहा है मेरे बच्चे, क्लासिफाइंग हो रहा है, समराइजिंग का, समराइजिंग तो मैंने यहाँ पे थोड़ा सा समराइजिंग का पार्ट आपका हो गया, this equal to book keeping आपका। ये, ये बहुत बड़ा वर्क नहीं है, ये आपका ना, ये होता क्या कि रिपीटेटिव वर्क है, बार बार एक ही चीज डेली बेसिस पर ट्रांजेक्शन हो रहे हैं, इवेंट हो रहे हैं, उनको रिकॉर्ड करना मजा नहीं आएगा आपको। अगर मजा लेना चाहते हैं, और या फिर अगर मान लो स्टार्टिंग में आप यहाँ पे आ भी गए तो भी आपका मकसद कहाँ जाएगा, यहाँ पे, क्योंकि ये क्या करने वाले हैं जी, ये इस पे काम करने वाले हैं। <coughs> जहाँ पे एनालिसिस होगा, जहाँ पे आपका क्या होगा जी, पूरा फाइनेंशियल स्टेटमेंट के ऊपर में काम होगा, उनका इंटरप्रिटेशन होगा, यानी कि वो सारी बातें जो मैंने आपको बताया था, किस प्रोजेक्ट में पैसा लगाऊं, कौन सा प्रोजेक्ट निकालूं, फाइनेंस को कैसे मैनेज करूं, पैसा लेकर आना कहां से है, पैसा लगाना कहां पे है, कौन सी जगह पे हमारा एक्सपेंशन होना चाहिए, कौन सा प्रोडक्ट में हम जाएं, ये प्रोडक्ट की प्राइसिंग कितनी होनी चाहिए, क्या प्रोडक्ट की प्राइसिंग गलत है, सही है, मतलब जहां पे माइंड यूज होगा, जहां पे मैनेजमेंट एक्चुअली आएगा, मैनेजमेंट जहां पे आपका आएगा, मैनेजमेंट जहां पे आएगा, वो आपका यहाँ पे निकल के आता है। तो मैं सर यहाँ पे आने के लिए हमें क्या करना होगा, दो तीन चीज। एक तो मेरे बच्चे आज से ही आप जो पढ़ाई कर रहे हो ना, अपना CA Foundation, फिर सीए इंटर, फिर फाइनल, इसमें जो आप आर्टिकलशिप करोगे वहां भी मस्त तरीके से आर्टिकलशिप कीजिए, ट्रेनिंग लीजिए, बड़े-बड़े लोगों के साथ मिलिए, दो अच्छे दोस्त बनाइए, कम्युनिकेशन स्ट्रॉन्ग कीजिए, लीडरशिप क्वालिटी स्ट्रॉन्ग कीजिए, एनालिटिकल जो माइंड होता है उसको लेकर आइए। और ये एक दो दिन में नहीं आता, इस पर कॉन्टिन्यूस वर्क करना होता है। तो मेरे बच्चे यहाँ पे क्योंकि आपको बहुत सारे अच्छे अच्छे काम करने पड़ेंगे तो आपको वो चीज़ करना चाहिए। मैं <coughs> पता है क्या बोलना चाहता हूँ, मैं कहना चाहता हूं कि अगर मैं इन सबको इकट्ठा कर दूं, इन सबको, ये सभी क्या होते हैं, दे आर कॉल्ड अकाउंटिंग। ये सब आपके अकाउंटिंग के अंदर में आते हैं। लेकिन जो बुक कीपिंग होता है ना बच्चे, वो अकाउंटिंग का ही एक छोटा सा पार्ट है। अकाउंटिंग एक वास्ट फील्ड है, बहुत एंडलेस, जहां जहां फाइनेंस इन्वॉल्व है आपके सोच में, आपके कंट्रोलिंग में, हर एक चीज में, वो सब अकाउंटिंग के अंदर आपका आएगा। लेकिन अकाउंटिंग एक छोटा सा पार्ट जिसको हम क्या बोलते हैं, आपका बुक कीपिंग। समझ में आ रहा? मैं आपको एक्चुअली मैं बुक कीपिंग में और अकाउंटिंग के डिफरेंस को बताना चाहता हूं, आपके करियर को लेकर, आपका फ्यूचर को लेकर। आपका जनरली क्या होता है जी, अकाउंटिंग क्या होता है ना, सॉरी बुक कीपिंग क्या होता है ना बच्चे, एक बेस देता है। बेस किसका? अकाउंटिंग का। क्योंकि ये जो बुक कीपिंग अगर नहीं होगा ना, तो आप सोचो ना, इससे क्या हो रहा है, डेटा निकल के आ रहा है, उस डेटा को ही यूज करके हम trading profit loss balance sheet बनाते हैं, उनका एनालिसिस करते हैं, उनको इंटरप्रेट करते हैं। तो कहा जा सकता है कि बुक कीपिंग क्या है जी, एक बेस है, बेस है जिसके ऊपर में हमारा होल अकाउंटिंग टिका हुआ है। गलत बोल रहा हूं क्या? नहीं सर। क्या मैं नहीं कह सकता कि बुक कीपिंग एक छोटा सा पार्ट है जी और अकाउंटिंग एक बहुत बड़ा फील्ड आपका है? नहीं कह सकता हूं, कह सकता हूं। एक और बताऊं बात, किसी को बोलना नहीं, ये जो अकाउंटिंग है ना बच्चे, अकाउंटिंग, इस अकाउंटिंग को हम ब्रॉडली कई पार्ट में डिवाइड करते हैं। सर हम लिख लें? नहीं मेरे बच्चे, लिखना नहीं है, मैंने कहा ना आज तो बस मेरी बातों को दिमाग में बैठाओ, क्योंकि मैं चाहता हूं कि आज से ना आपके अंदर जो आग है सीए बनने का, वो उबलना शुरू हो जाना चाहिए। सुनो ध्यान से, बुक कीपिंग क्या है, एक छोटा सा काम मैंने दिखा दिया आपको यहाँ पे। कोई बोले कि यार क्या बुक कीपिंग अकाउंटिंग का पार्ट है? यस, अकाउंटिंग एक छोटा सा पार्ट जिसको हम बुक कीपिंग कहते हैं, लेकिन अकाउंटिंग बहुत बड़ा चीज है, बहुत बड़ा चीज है। पता है, अब ये जो अकाउंटिंग है ना बच्चे, इसके कुछ सब फील्ड्स है, सब फील्ड्स। सर हम भी लिख लें? नहीं बदमाश, सुनो तो मेरी बात, आज कहानी सुनो, अगली क्लास से लिखवाना शुरू करूंगा। अकाउंटिंग के कुछ सब फील्ड्स है, सब फील्ड्स मतलब अकाउंटिंग के कई सारे पार्ट हैं। इसमें एक होता है जिसको हम बोलते हैं फाइनेंशियल अकाउंटिंग, एक जिसको हम बोलते हैं फाइनेंशियल अकाउंटिंग। आपका सब फील्ड का मतलब कि अगर कल को आपको ये सोचना है कि यार सीए बनने के बाद, यानी कि अकाउंटिंग पे मास्टरी करने के बाद मेरे पास कौन-कौन से फील्ड है, मैं कहां-कहां काम कर सकता हूं, तो एक आपका है फाइनेंशियल अकाउंटिंग, दूसरा फील्ड आपका है कॉस्ट अकाउंटिंग। कॉस्ट अकाउंटिंग आप चाहो तो कॉस्ट अकाउंटिंग के अंदर में भी अपने लाइफ को बना सकते हैं। आपके पास तीसरा फील्ड है मेरे बच्चे, मैनेजमेंट अकाउंटिंग। अगर आपको मन करता है कि भैया हमें तो मैनेजमेंट में जाना है, हमें तो वो एनालिसिस जो सर ने सिखाया था ना कि बड़े-बड़े डिसीजन लो, ये जो अच्छे अच्छे सीए होते हैं, मुझे यहाँ पहुँचना है, तो आपको पता है क्या करना होगा, आपको मैनेजमेंट अकाउंटिंग में जाना पड़ेगा। आपके पास चौथा फील्ड है यहाँ पे ह्यूमन रिसोर्स अकाउंटिंग।
ह्यूमन रिसोर्स अकाउंटिंग, हर एक कंपनी के अंदर में आपके ह्यूमन रिसोर्स यानी कि लोग काम करते हैं, उन लोगों को इम्प्रूव करना, उनके एफिशिएंसी को बढ़ाना, उनको, उनको क-, कौन से टेक्नोलॉजी से उनको, उनसे काम कराया जाए कि उनकी एफिशिएंसी और बढ़ जाए, ये भी अकाउंटिंग के अंदर आता है। अकाउंटिंग मेरे बच्चे सिर्फ अकाउंट्स तक नहीं है, आपको पता है ना अभी फाउंडेशन में चार पेपर आप पढ़ रहे हैं, इंटर में फिर आपको पढ़ने हैं ग्रुप वन ग्रुप टू तीन तीन पेपर, फाइनल में पढ़ने हैं आपको, सब में अकाउंटिंग एक्चुअली सिखाया जाएगा। और सब जगह सिर्फ अकाउंट्स ही थोड़े पढ़ोगे, अकाउंट्स पढ़ोगे, कॉस्ट पढ़ोगे, टैक्स पढ़ोगे, आपका ह्यूमन रिसोर्स अकाउंटिंग सिखाया जाएगा, पता नहीं क्या क्या पढ़ाया जाएगा, एफ एम पढ़ाया जाएगा। और एक पता है यहाँ पे क्या होता है सब फील्ड में, जिसको हम बोलते हैं आपका social responsibility accounting, social responsibility accounting आपका। तो ये सारे अगर कल को आपको सीए बनने के बाद आपको अ, अ, अपना फील्ड सेलेक्ट करना है कि मैं किस फील्ड में काम करूं, तो आप इनमें से कोई भी फील्ड सेलेक्ट कर सकते हो। सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी का मतलब होता है कि, अ, ये जो कंपनियां काम कर रही हैं, वो कंपनियां काम करते समय सोसाइटी को क्या दे रही हैं, सोसाइटी को उनसे फ़ायदा हो रहा है कि घाटा हो रहा है, और अगर घाटा हो रहा है तो उस घाटे को कैसे वो कंट्रोल कर रहे हैं, कैसे सही कर रहे हैं, वो भी देखा जाएगा। कई सारी कंपनियां, अ, नदी के किनारे ऑपरेट करती हैं, लेदर की कंपनियां खासकर आपका, वो अपने जो बाई प्रोडक्ट्स होते हैं ना, जो वेस्टेज होते हैं मेरे बच्चे, उनको क्या करते हैं, नदी में आपका बहा देते हैं। तो कितना आपका पानी प्रदूषित होता है, उसके बाद कितने लोग बीमार होते हैं। तो उस कंपनी से जो फ़ायदा हो रहा है हमारी कंट्री को वो ज़्यादा हो रहा है, या कंट्री को उससे घाटा आपको हो रहा है वो ज़्यादा हो रहा है, ये भी आपको अकाउंटिंग के अंदर में होता है, जो आपको अकाउंटिंग करना पड़ेगा अगर किसी, अ, मिनिस्ट्री के अंदर में आप जाके काम किए तो आपका, है ना, हमारे, अ, कंट्री के। तो डिफरेंट टाइप्स ऑफ यहाँ पे अकाउंटिंग है, ये सारे सब फील्ड। सर एक बार समझा दो ना कि फाइनेंशियल अकाउंटिंग क्या होता है। यही है मेरे बच्चे, फाइनेंशियल अकाउंटिंग में बेसिकली क्या होता है, ये सब अकाउंट्स बनाना आपको हम बोलते हैं फाइनेंशियल अकाउंटिंग। वो जनरल, सब्सिडरी, लेजर, क्योंकि अकाउंटिंग के ही पार्ट है ना, तो अकाउंटिंग में सब कुछ कवर होता है। तो इसी को हम यहाँ पे लेके आ रहे हैं। अकाउंटिंग में क्या होगा जी, एक फील्ड आपका है फाइनेंशियल अकाउंटिंग, जिसमें कि बुक कीपिंग, उसके बाद ये trading, profit loss, balance sheet बनाना हुआ जाता है फाइनेंशियल अकाउंटिंग, फाइनेंस की अकाउंटिंग करना। हम लोग क्या सीख रहे हैं, सब फील्ड ऑफ अकाउंटिंग आपका। दूसरा क्या होता है, कॉस्ट अकाउंटिंग। कॉस्ट अकाउंटिंग का मतलब क्या कि कल को जब आप सीए बन जाओगे तो कई सारी कंपनियां आपको अपॉइंट करेंगी कॉस्टिंग करने के लिए। कॉस्टिंग करने का मतलब कि जैसे मान लो ये प्रोडक्ट वो लॉन्च कर रहे हैं, तो इस प्रोडक्ट की क्या प्राइस मार्केट में होनी चाहिए। ये जितना आप सोचते हो ना कि ये तो बड़ा आसान होगा जी, दो सौ रुपये रख लो, वो बगल वाले ने सौ रुपये रखा है तो चलो हम यहाँ पे अस्सी रुपये कर देते हैं, आराम से बिक जाएगा। ऐसे कॉस्टिंग नहीं होता है। बहुत सारी बातें आपको ध्यान रखनी होती है, कौन-कौन से खर्चे इसमें लग रहे हैं, क्या-क्या इसमें, अ, इनपुट लग रहा है, क्या प्रॉफिट हमें कमाना है, हमारा कंपटीटर क्या कर रहा है, हमारे प्रोडक्ट की क्वालिटी क्या है, हमारा ब्रांड क्या है, इन सारी बातों को ध्यान में रखते हुए आपको कॉस्टिंग करना पड़ता है, प्राइसिंग करना होता है। ये सब आप करोगे कल को सीए बनने के बाद। आपको करना होगा कि अगर मान लो हमारी कंपनी के अंदर में किसी कॉस्ट, कोई, कोई ऐसा चीज़ है जहां पे कॉस्ट ज़्यादा लग रहा है, उस कॉस्ट को कंट्रोल करना, उस कॉस्ट को कम करना। कहीं लग रहा कि यार कॉस्टिंग यहाँ पे बढ़नी चाहिए, यहाँ पे तो कम कॉस्टिंग हो रही है, तो वहाँ पे कॉस्ट को और लगाना आपका। तो ये सारी चीजें जो होता है ना बच्चे, कॉस्ट अकाउंटिंग में कवर होता है। ये भी आपका एक सब फील्ड है, यानी कि अगर आपको मान लो अकाउंटिंग करना है तो यहाँ भी आप जाके अपना कर सकते हो, डिपेंड करता है इंडस्ट्री में आपको क्या मिलता है। मैनेजमेंट अकाउंटिंग जो कि मेनली एनालिसिस के ऊपर में चलता है आपका, पैसा कहाँ से लाऊं, पैसा कहाँ पे लगाऊं, कौन से प्रोजेक्ट को आगे बढ़ाऊं, कौन सा प्रोजेक्ट रोकना चाहिए, क्या इससे काम करूं, इस टेक्नोलॉजी से कि उस टेक्नोलॉजी से, एम्प्लॉय कहीं ज़्यादा तो नहीं होंगे, कोई किसी को निकालना तो नहीं है, अप्रेजमेंट कितना देना, मतलब बहुत सारी बातें आपका जहाँ पे मैनेजमेंट होगा मेरे बच्चे, जहाँ पे बड़े बड़े जो कंपनी के टॉप लेवल के लोग हो तो उनके साथ बैठकर कंपनी को चलाया कैसे जाएगा उसका डिसीजन लेना होगा, वो मैनेजमेंट अकाउंटिंग होता है। और मैं चाहूँगा कि आप में से हर एक बच्चा, चाहे शुरुआत आपकी यहाँ पे हो मेरे बच्चे, लेकिन आपका जो काम होना वो यहीं पे आने का मन करे, और वो मन आपका मेनली आपका इन्हीं चीज़ों पे चलता है। ये मैं तो चाहता हूँ कि ये ज़्यादा आपके लिए अच्छा रहेगा, आप यहाँ पे काम करना मज़ा आएगा। फाइनेंशियल अकाउंटिंग मुझे ज़्यादा मज़ा नहीं आता क्योंकि यहाँ पर रिकॉर्डिंग्स खासकर ज़्यादा होते हैं। ह्यूमन रिसोर्स मैंने बता दिया कि कंपनी में जो एम्प्लॉयज काम कर रहे हैं उनके बेटरमेंट पे काम करना, उनके इंसेंटिव के ऊपर में काम करना, उनका पेमेंट के ऊपर में काम करना, उनके इंप्रूवमेंट के ऊपर में काम करना। हमारे देश अगर मिनिस्ट्री में चले गए, फाइनेंस मिनिस्ट्री के अंदर में आपको काम करने के लिए, तो हमारे देश का जो ह्यूमन रिसोर्स है उसकी, उसको कैसे बढ़ाना है, क्या पीएफ रखना है, क्या नहीं रखना, मतलब बहुत सारे डिसीजन आपको लेने होंगे। और फिर आपका सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी मैंने आपको बता दिया, these are called the sub field of accounting, आपका सब फील्ड ऑफ अकाउंटिंग। पर बच्चे बताओ जरा कि अगर मान लो कोई आपसे बोल दे एग्जाम में आ जाए कि भैया बुक कीपिंग में और आपका अकाउंटिंग में डिफरेंसेज बताइए, तो कुछ डिफरेंस तो आपको अभी दिमाग में क्लियर हो गया। बुक कीपिंग क्या है जी, एक छोटा सा कॉन्सेप्ट, नैरो कॉन्सेप्ट आपका है, और अकाउंटिंग क्या है, वाइड कॉन्सेप्ट है, बहुत बड़ा कॉन्सेप्ट है। दूसरा, बुक कीपिंग क्या करता है, अकाउंटिंग करने का एक बेस आपको देता है, एक बेस प्रोवाइड करता है, है ना बच्चे। बुक कीपिंग इनको बेस देता है, ये बेस नहीं देते क्योंकि ये इन्हीं से निकल के आपका आए हुए हैं। तो ये क्या करते हैं, इनको एक बेस प्रोवाइड करते हैं कि अकाउंटिंग प्रॉपर तरीके से आप कर पाए यहाँ पे। तीसरा, बुक कीपिंग के कोई सब फील्ड नहीं है, इसका कोई पार्ट नहीं है। इसका पार्ट क्या होगा, कुछ भी नहीं, क्योंकि इसमें क्या आपको बस रिकॉर्डिंग करना होगा। लेकिन अकाउंटिंग के सब पार्ट्स होते हैं क्योंकि इसमें बहुत सारे फील्ड्स हो जाते हैं, किसमें आपको जाना है वो डिपेंड करेगा आपके स्किल के ऊपर में और आपके इंटरेस्ट के ऊपर में। तो ये सारी बातें मेरे बच्चे मैं अब यहाँ पर लेकर आता हूँ, सुनिए मेरी बात ध्यान से। हम लोग यहाँ पे अभी मैं थोड़ा सा इसको रोक के मैं आपको लेके आना चाहूँगा बुक कीपिंग के पास, आपका बुक कीपिंग के पास, बुक कीपिंग के पास। और मैं चाहता हूँ कि बुक कीपिंग का जो ये जो मीनिंग है ना, इसको भी समझने के पहले मैं पहले आप इस दोनों के डिफरेंस को देख लीजिए, फिर सब कुछ समझेंगे ना। आप क्यों चिंता करते हो, आपके बुक का एक एक टॉपिक अभी खत्म होगा, एक एक टॉपिक। पहले सुनिए मेरी बात, ये देखिए क्या बता रहा है।
Wait, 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 please don't skip this video. ये वीडियो आपके करियर को पूरी तरह से बदल सकती है। इस वीडियो में आपको पता चलेगा that how you can start your CA and CMA journey with COC Education. See, it's very simple. You just have to visit coceducation.com Or you can call us on given numbers. And then you will get latest studio recorded classes with lots of benefits like unlimited views on the lectures, daily doubt session with faculties, and yes, classes देखते टाइम कोई भी इशू आया so you can freely contact our technical team. And academic instructor team will guide you at each and every point, and yes, they will also monitor you. Most important thing for your practice, you can give free MTPs and RTPs. So please अपना single minute भी waste ना करते हुए जल्दी से COC Education को contact करके अपनी classes book कीजिए and happy learning.
एग्जाम में आ जाए, लिख दो अपने रजिस्टर में, अपने बुक के अंदर लिख दो कि ये आपका मोस्ट इंपॉर्टेंट है आपके एग्जाम के लिए। कई बार एग्जाम में क्वेश्चन आया है, कई बार पूछते रहेगा कि बताओ इन दोनों में क्या डिफरेंसेज है। पहला डिफरेंस, बुक कीपिंग क्या होता है? It is the process of recording the transactions और इवेंट, है ना। ये क्या है जी? ये सिर्फ रिकॉर्डिंग करने का प्रोसेस है, रिकॉर्डिंग करने तक का मतलब। रिकॉर्डिंग का मतलब वो अब ये तो बहुत ज़्यादा ये नहीं, रिकॉर्डिंग एंड क्लासिफाइंग आपका, ऐसे वो लिखते हैं कि रिकॉर्डिंग करने का मतलब रिकॉर्डिंग क्लासिफाइंग बोलना चाहते हैं आपका। ये क्या है जी? It is the process of summarising recorded transaction, summarise करना, वही आपका ट्रायल बैलेंस के बाद जो trading profit loss balance sheet और उसके आगे की सारी चीज़ें क्या होता है अकाउंटिंग में आपका जाएगा, है ना, सब कुछ निकल के आता है। दूसरा, it is the base for accounting. मैंने बताया आपको ये क्या एक बेस देता है, और अकाउंटिंग क्या है जी? ये बेस थोड़ी, ये तो एक लैंग्वेज है, लैंग्वेज है जो मैं बता चुका हूँ, जिसके ऊपर जो जिस लैंग्वेज से हम क्या करते हैं पूरे बिजनेस के ट्रांजेक्शन इवेंट को हम दुनिया के सामने रखते हैं आपका, ठीक है ना। कहता है कि financial statement do not form part of the process. Book keeping के अंदर में बच्चे फाइनेंशियल स्टेटमेंट नहीं आता, मैं बता चुका हूं, इसमें बहुत हैरानी की बात नहीं है। आप देख सकते हैं कि मैंने आपको यहाँ पे दिया था कि आपका फाइनेंशियल स्टेटमेंट जो है वो आपका बुक कीपिंग में नहीं है। बुक कीपिंग कहाँ पे एंड हो जाएगा? ट्रायल बैलेंस तक आपका। फाइनेंशियल स्टेटमेंट किसका पार्ट होगा? अकाउंटिंग के अंदर में होगा, अकाउंटिंग के अंदर में आएगा बट बुक कीपिंग के अंदर नहीं आएगा। तो वही तीसरा डिफरेंस आपको यहाँ पे बता रहा है कि देखो जी, अगर कोई पूछ दे कि बताओ आपका क्या डिफरेंस है, तो फाइनेंशियल स्टेटमेंट आपका बुक कीपिंग का पार्ट नहीं होगा, लेकिन फाइनेंशियल स्टेटमेंट आप prepared on the basis of book keeping records, यहाँ पे आपका उसका पार्ट होगा। फोर्थ, बुक कीपिंग में कहता है कि managerial decisions are not taken on the basis of this records. आप खुद ही बताइए, वो जर्नल, वो लेजर, वो ट्रायल बैलेंस देके कौन सा मैनेजमेंट का डिसीजन ले सकते हो आप? मैनेजमेंट का डिसीजन लेने के लिए आपके पास अकाउंटिंग का पूरा इंफॉर्मेशन होना चाहिए, मतलब कि वो फाइनेंशियल स्टेटमेंट जो कि अकाउंटिंग में आपका आता है, वो, वो, अ, ये, कैश फ्लो अभी आएगा, सीखेंगे हम लोग। कैश फ्लो जो बच-, बचपन में बनाया करते थे आपका, और भी रेशियो एनालिसिस जो आपका होता था, सब आपके अकाउंटिंग के अंदर में आपके आते हैं। तो फिर बच्चे मैनेजमेंट का कोई डिसीजन अगर होगा तो वो आपका अकाउंटिंग के बेसिस पे हो सकता है, बुक कीपिंग के बेसिस पर नहीं हो सकता है। पांचवा मैं आपको बता चुका हूं कि there is no sub field of book keeping, इसका कोई सब फील्ड नहीं है, लेकिन इसका सब फील्ड है, जैसे कि financial accounting, cost accounting, management accounting etcetera, मतलब दो और थे वहाँ पे, human resource accounting and social responsibility accounting आपका, उसका डिटेल अभी हम पढ़ेंगे, अभी आगे हमारा टॉपिक आएगा।
Financial position can not be known through the book keeping. Book keeping के बेसिस पे बच्चे आपका जो फाइनेंशियल पोजीशन है, फाइनेंशियल पोजीशन का मतलब होता है आपके एसेट्स कितने हैं, लायबिलिटी कितना है, कैपिटल कितना है, वो आप इसके बेसिस पे पता नहीं कर सकते, क्योंकि जो फाइनेंशियल पोजीशन है वो बैलेंस शीट से पता चलता है, और बैलेंस शीट किसमें कवर होता है आपका, अकाउंटिंग के अंदर में आपका, ठीक है ना, बोलो ना, हाँ ये सर। तो ये सिक्स मेरे बच्चे डिफरेंसेज हैं जो कि बुक कीपिंग और अकाउंटिंग के बीच में आपको पता होना चाहिए, ठीक है। कोई डाउट इसके अंदर में नहीं सर। तो पहले मुझे ये बताओ कि क्या अब आपका बुक, जब भी मैं बोलता हूं अकाउंटिंग, तो क्या अकाउंटिंग बोलते ही आपको ये दिमाग में बात बैठ रही है कि जब संतोष सर अकाउंटिंग बोल रहे हैं तो he is not talking only about the book keeping. वो चाहते हैं कि हमें उससे हटकर आगे निकलना चाहिए, कुछ और बड़ी-बड़ी बातें सोचनी चाहिए, बड़े-बड़े काम करना चाहिए, जिसमें कि वो आपका, अ, जर्नल लेजर ट्रायल बैलेंस तो हुआ, फिर फाइनेंशियल स्टेटमेंट को बनाना, उसको कंपैरिजन करना पिछले सालों से, इंडस्ट्री से, फिर उसके इंटरप्रेट करना, वो रेशियो के थ्रू इंटरप्रिटेशन आपका होता है, कैश फ्लो बनता है, बहुत सारी चीज़ें आपकी होती हैं और बहुत सारी चीज़ें अभी आगे आप पढ़ने वाले हैं डिफरेंट सब्जेक्ट्स के अंदर में, जो मज़ा आपको देगा वो सब आपके अकाउंटिंग के अंदर में आपके आते हैं, ठीक है ना बच्चे? ये सर। तो एक बात बताओ, अगर मैं बिना पढ़े बगैर मैं आपसे पूछ दूं कि जरा बताओ कि अकाउंटिंग के मेन ऑब्जेक्टिव बताइए, अकाउंटिंग का ऑब्जेक्टिव यानी कि अकाउंटिंग क्यों करते हो, क्या करते हो, क्या जानने के लिए, मैं पूछ रहा हूं आपसे कि आप मुझे बताओ अकाउंटिंग करने का ऑब्जेक्टिव बताओ, भूल जाओ कि क्या पढ़ रहे हैं क्या नहीं पढ़ रहे हैं, मुझे बताओ अकाउंटिंग का आपका ऑब्जेक्टिव क्या, अकाउंटिंग बिजनेस में क्यों किया जाता है। तो मैं, मैं तो कुछ बातें अब दिमाग में ऐसे मेरे बैठ गई, अकाउंटिंग करने का मेन मोटिव क्या है जी, तो एक तो फाइनेंशियल ट्रांजैक्शंस को रिकॉर्ड करना था ना, बुक कीपिंग भी तो अकाउंटिंग के अंदर ही आता है बदमाश। तो जो आपने अगर कोई पूछ दे कि बताओ कि आपका अकाउंटिंग का ऑब्जेक्टिव क्या है, क्यों करते हो अकाउंटिंग, तो बोलना कि भैया फाइनेंशियल इंफॉर्मेशन को रिकॉर्ड करना, पहला हो गया। दूसरा बताइए, तो दूसरा आप यहाँ पे यहीं से, मैं अभी मैं वहां पढ़ूंगा नहीं, यहीं से देखिए आप, आप खुद बताइए, आपको खुद यहाँ रटोगे तो काम खराब होगा। अकाउंटिंग का अकाउंटिंग का ऑब्जेक्टिव क्या है जी, तो एक तो ट्रांजैक्शंस को रिकॉर्ड करना पहला हो गया। दूसरा फाइनेंशियल जो आपका हमारे बिजनेस का परफॉर्मेंस क्या है, परफॉर्मेंस का मतलब होता है हम प्रॉफिट कमा रहे हैं कि लॉस कमा रहे हैं, उसको पता करना, यानी कि जो ये प्रॉफिट लॉस ट्रेडिंग अकाउंट बनता है ना बच्चे, फाइनेंशियल स्टेटमेंट, ये क्या करता है, हमें पता कराता है कि बिजनेस का क्या परफॉर्मेंस है। तो to know the performance of the business, ये भी हमारा ऑब्जेक्टिव हो गया आपका अकाउंटिंग का। हमारा ऑब्जेक्टिव हो गया to know the financial position. Position का मतलब कि हमारे एसेट्स कितने हैं, लायबिलिटी कितना, कैपिटल कितना, जो हमें कौन बताता है, बैलेंस शीट बताता है। ये भी हमारा क्या हो गया जी, पोजीशन ऑब्जेक्टिव हो गया। तो मैं ऐसे ही मैं, मैं नहीं चाहता कि मेरा कोई बच्चा रटे, फटाफट आपके दिमाग में बैठना चाहिए। अकाउंटिंग का ऑब्जेक्टिव क्या हो जी, फाइनेंशियल ट्रांजैक्शंस को रिकॉर्ड करना, दूसरा फाइनेंशियल परफॉर्मेंस को मेजर करना, फिर फाइनेंशियल पोजीशन को मेजर करना, फिर आपका नेसेसरी डिसीजंस लेना।
क्योंकि इन्हीं के बेसिस पे फिर क्या होता है, एनालिसिस करके हम डिसीजन लेना शुरू करते हैं आपका। हम करेक्टिव एक्शन लें, ये भी अकाउंटिंग का आपका फायदा ऑब्जेक्टिव निकल के आता है। करेक्टिव एक्शन का मतलब कि जब हमने एनालिसिस किया, लगता है कि यार हमने कुछ गलत काम किया, हमारा प्रॉफिट कम हो गया, तो रीजन क्या है, उस पर कंट्रोल करना, उस पर एक्शन लेना, ये सारे मेरे बच्चे ऑब्जेक्टिव बनेंगे आपका किसका, अकाउंटिंग का। और यही तो आपका इंस्टीट्यूट कहता है कि ये जो बच्चे जो आज छोटे हैं कल को सीए बन जाएंगे, लेकिन इनको आज से इनको पता होना चाहिए कि आपका ऑब्जेक्टिव ऑफ अकाउंटिंग क्या होता है। हमने यहाँ तक पढ़ लिया था डेफिनेशन जो अकाउंटिंग का था, अब आइए यहाँ पे हम ऑब्जेक्टिव देखते हैं क्या निकल के आता है। इंस्टीट्यूट आपका छः यहाँ पे दिया है, ये छः कभी-कभी आपका थ्री मार्क्स में आएगा, कभी फोर मार्क्स में, लिखना आपको इतना ही है। क्या जी, पहला एक तो सिस्टमेटिक ट्रांजेक्शन को रिकॉर्ड करना, जो ट्रांजेक्शन है मेरे बच्चे उनका प्रॉपर तरीके से रिकॉर्डिंग करना, ये हमारा क्या, जो कि हम बुक कीपिंग में क्या करते थे, ये हमारा क्या जी ऑब्जेक्टिव आपका हो गया। एसर्टेनमेंट ऑफ रिजल्ट, रिजल्ट को पता करना यानी कि प्रॉफिट लॉस को पता करना, इसके लिए हम क्या बनाते हैं, प्रॉफिट लॉस अकाउंट, ये हमारा ऑब्जेक्टिव हो गया। Third, ascertainment of financial position, financial position हमारा क्या है, जो कि हम बैलेंस शीट बना के पता करते हैं, ये भी हमारा ऑब्जेक्टिव हो गया। Assisting the management for decision making, decision लेने में, कंट्रोल यानी कि गलतियां कुछ हुई तो उसको सही करने में, बजट बनाने में, बजट होता है, जितने भी बड़े-बड़े बिजनेस है ना बच्चे, वो क्या करते हैं कि प्री मतलब कि पहले से बजट बनाते हैं। हमारे देश का भी बनता है बजट आपका कि इतना पैसा यहाँ यहाँ खर्च करना है। तो बजट तो तभी बनेगा ना जब इन्फॉर्मेशन हमारे पास रहेगा। इन्फॉर्मेशन कौन देगा जी, आपका अकाउंटिंग देगा। तो बजट बनाने में आपको हेल्प करता है। फोरकास्ट, फ्यूचर हमारा क्या होने वाला है, हम ग्रो करने वाले हैं, नहीं करने वाले हैं, क्या दिक्कतें आने वाली है, क्या चैलेंजेज आने वाले हैं, क्या अच्छी चीज़ें होने वाली है, सब कुछ तो मेरे बच्चे अकाउंटिंग ही आपको देता है। तो ये भी हमारा उसमें ऑब्जेक्टिव चला गया। हमारा पांचवा है कि डिसीजंस जो होते हैं ना उनको लेने में हेल्प करता है। अगर हमारे पास, सोचो ना, हमने पूरे साल बिजनेस किया लेकिन हमने उसका रिकॉर्ड मेंटेन नहीं किया, हमारे पास कोई रिकॉर्ड नहीं, हमने ट्रेड, हमने प्रॉफिट नहीं निकाला, हमने बैलेंस शीट नहीं बनाया, तो हम क्या डिसीजन लेंगे कि आगे क्या करना है, बिजनेस ठीक चल रहा नहीं चल रहा, हम कैसे पता कर पाएंगे। तो अकाउंटिंग हमें डेटा देता है कि भैया ठीक है, आप उसमें क्या करें, पता करें। तो रैशनल यानी कि सही डिसीजन लेने में आपको हेल्प करता है। And to know the solvency position, मेरे बच्चे ये जो बैलेंस शीट बनता है ना और जो हम प्रॉफिट लॉस बनाते हैं, इससे हम पता कर पाते हैं कि हम कितने सॉल्वेंट हैं। सॉल्वेंट होने का मतलब होता है कि पेइंग कैपेसिटी, अगर कंपनी ने कोई कर्ज लिया है, बैंक से कर्ज लिया है, पब्लिक से कर्ज लिया है, जिससे भी उनका पेमेंट करने की हमारी कितनी कैपेबिलिटी है, हम पेमेंट कर भी पाएंगे कि नहीं कर पाएंगे, सब क्या होता है सॉल्वेंसी में आपको आता है। अगर कोई कंपनी जो सॉल्वेंट है, सॉल्वेंट होने का मतलब कि उनके पास काफ़ी एसेट्स है लायबिलिटी को जितना पेमेंट करना है उसके मुकाबले।
सॉल्वेंट होने का मतलब है कि कंपनी जो प्रॉफिट कमा रही है उस प्रॉफिट से बहुत आसानी से अपने लोन के ऊपर में इंटरेस्ट पे कर देगी, इंस्टॉलमेंट पे कर देगी, तो उसको हम बोलते हैं कि सॉल्वेंट आपका है। बट सॉल्वेंट हो भी कि नहीं ये कब पता चलेगा, जब आपने अकाउंटिंग किया है। बोलो ना, ये सर। तो ये हमारे पास आ गए ऑब्जेक्टिव्स ऑफ अकाउंटिंग। एग्जाम में मेरे बच्चे 3 से 4 नंबर तक में क्वेश्चन आता है। 3 नंबर में आए तो भी आपको इतना लिखना है, 4 में इतना ही लिखना है, इवन 5-6 मार्क्स में आ जाए तो ही इतना लिखना है। चाहो तो थोड़ा सा एक्सप्लेनेशन हम यहाँ पे और बढ़ा देंगे, बट लिखना इतना ही है। अक्सर देखा मैंने कि बच्चा जैसे एग्जाम में बोल दे कि राइट एनी 3 ऑब्जेक्टिव, तो, तो 3 ही लिखना है, बट लिखता है राइट ऑब्जेक्टिव, तो बच्चा सोचता है कि यार 2 नंबर का है तो 2 लिख दो, 3 नहीं करना। आपको जितने सारे पॉइंट्स उसमें है उन सबको लिखना होता है। मार्क्स जो है ना कि वो 4 मार्क्स का किसी उसमें एक्सप्लेनेशन क्या होते हैं, चेंज होते हैं। एक्सप्लेनेशन को हम कम करेंगे चाहे ज़्यादा करेंगे, लेकिन जो पॉइंट्स हैं मेरे बच्चे इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं सारे वहाँ पे लिखे जाते हैं। याद रहेगी बात आपको? ये सर। तो हमने क्या किया, ऑब्जेक्टिव भी बता दिया। देखो ना आज <clears throat> क्लास का लगभग, अ, इतना समय गुजर गया, आधे घंटे लगभग गुजर गया, बट मैंने कुछ पढ़ाया नहीं अभी आपको। मैंने क्या पढ़ाया बताओ जरा। हमने कहा कि इकोनॉमिक एक्टिविटी दो होते हैं, ट्रांजैक्शन और इवेंट आपका। उन्हीं ट्रांजैक्शन इवेंट को आपका रिकॉर्ड करना, क्लासिफाई करना, समराइज करना, किसमें, इन मॉनेटरी टर्म्स। इस कला को, इस आर्ट को हम क्या बोलते हैं, अकाउंटिंग। बट क्या अकाउंटिंग यहाँ पे एंड होता है? नहीं सर, इसका एनालिसिस करना भी अकाउंटिंग के अंदर में आपका आता है। दो डेफिनेशन मैंने दिया आपका, एक ए आई सी पी ए 1961 वाला और एक ए ए ए आपका 1966 वाला, जो नाम आपको ध्यान रखना पड़ेगा। हमने फिर ऑब्जेक्टिव आपको बता दिया। और क्या बताऊं मैं आपको, वो अकाउंटिंग को समझाते समझाते जोश में आके मेरे बच्चे, अभी मैंने अकाउंटिंग के सब फील्ड भी आपको बता दिए, मैंने अकाउंटिंग एंड बुक कीपिंग का डिफरेंस भी बता दिया, लेकिन मैं अभी और आगे बढ़ूं ये चीज़ों को, मुझे मैंने कहा ना इस चैप्टर को मैं मस्त तरीके से पढ़ाना चाहता हूं। अकाउंटिंग के फंक्शंस क्या क्या है, फंक्शंस ऑफ अकाउंटिंग, यानी कि अकाउंटिंग में हमें क्या करना होता है। ऑब्जेक्टिव मतलब हमारा टारगेट क्या है, फंक्शंस मतलब इसमें हम करते क्या है। तो क्या करेंगे, जो ऑब्जेक्टिव है उसको अचीव करने के लिए जो काम करेंगे वही हमारा फंक्शंस होगा। जैसे कि देखिए आप यहाँ पे मेजरमेंट करना, अकाउंटिंग में क्या आपको मेजर, जितने भी ट्रांजैक्शंस आपके हो रहे हैं, जितने भी इवेंट होते हैं मेरे बच्चे, उन सबको मेजर करना आपका फंक्शन होगा, उनकी वैल्यू कितनी है। आपको अभी तो बच्चे अभी अब आपको आप आगे सिखाया जाएगा कि जितने भी आपके एसेट्स हैं ना, वो साल के एंड में उसकी क्या वैल्यू है, जो लायबिलिटीज है उनकी वैल्यू क्या है, उनको बार बार मेजर करना होता है। वो नहीं डेप्रिसिएशन चार्ज करने के बाद वैल्यू क्या बचा, और भी बहुत सारी चीज़ें मेजरमेंट के अंदर में आपका आती है। इन्वेस्टमेंट को मेजर करने का एक अलग तरीका आपका है, इन्वेंट्री को मेजर करने का अलग तरीका है। ये सब आपका क्या होगा, अकाउंटिंग में आएगा। तो मेरे बच्चे एग्जाम में कह दे कि ऑब्जेक्टिव तो हमने देख लिया छह आपका ऑब्जेक्टिव, अगर कह दे कि मैं बताओ फंक्शंस ऑफ अकाउंटिंग क्या है, तो पहला फंक्शन क्या हो गया जी हमारा, मेजरमेंट हो गया। मेजरमेंट हो गया, क्या मेजरमेंट करना, बिजनेस के पास्ट परफॉर्मेंस को।
बिजनेस का जो पास्ट परफॉर्मेंस, मतलब कि बिजनेस ने जो आपका किया वो trading account, profit loss account, वो बैलेंस शीट के आइटम, जो एसेट्स लायबिलिटी है, सबको मेजर करना, ये हमारा क्या होगा आपका इसमें आएगा फंक्शंस के अंदर में। तो it measures past performance for the business and show its current financial position. आज पोजीशन क्या है आपका एसेट्स का, लायबिलिटी का, कैपिटल का, उन सबको मेजर करना आपका यहाँ पे क्या जी काम होता है। दोबारा सुनिए, फंक्शंस में क्या, पास्ट परफॉर्मेंस को, परफॉर्मेंस होता है प्रॉफिट लॉस आपका, उसको मेजर करना, और करंट जो आपका पोजीशन है आपके बिजनेस में एसेट्स कैपिटल लायबिलिटी का, उन सबको मेजर करना, ये आपका मेजरमेंट के अंदर में आता है। ये फंक्शंस आपको करना पड़ेगा, ये करना पड़ेगा <coughs> कल को सीए बनने के बाद। फोरकास्टिंग, अभी देखा हम क्या करेंगे जी, फोरकास्ट। अब हमारा फ्यूचर क्या होने वाला है, जो हमने पास्ट परफॉर्मेंस को मेजर किया, उसके बाद हमारा फ्यूचर क्या होने वाला है, फ्यूचर में हमारी क्या एक्टिविटी होगी, कैसे काम करेंगे, क्या हमारा बजट होगा, वो भी आपका फंक्शंस में कवर होता है मेरे बच्चे, है ना। डिसीजन मेकिंग, आपको डिसीजन लेने होंगे डिफरेंट टाइप्स ऑफ कि पैसा लगाऊं ना लगाऊं, कौन सा प्रोजेक्ट को आगे बढ़ाऊं, कौन सा बंद कर दूं, ऐसे काम करूं वैसे काम करूं, एम्प्लॉयज को यहाँ लगाना है वहाँ लगाना है, कंपटीशन को आपका और अच्छा करना है, कॉस्टिंग के ऊपर में कई तरीके के डिसीजंस, क्या कॉस्ट बढ़ रहा है कम हो रहा है, कैसे कम करें, कैसे, बहुत तरीके के डिसीजंस लेने पड़ेंगे। तो आपका यहाँ पे डिसीजन मेकिंग मेरे बच्चे, ये भी आपका एक फंक्शन होगा जो आप अकाउंटिंग में करेंगे। कंपैरिजन एंड इवैल्यूएशन, ये भी करना पड़ेगा। पिछले साल से आपको जो डेटा है आपके बिजनेस का और इस साल का, उसको कंपेयर करना, इवेलुएट करना, फिर देखना। इवेल्युएशन मतलब कि इवेलुएट करना मतलब चेक करना कि क्या वो चीज़ें ठीक हो रही है कि खराब हो रही है, बिजनेस से बढ़ रही है कि घट रही है। हम लोग भी करते हैं, मैं भी, हमारा जो सीआरएम है उसमें हम डेटा को क्या करते हैं, एनालिसिस करते रहते हैं कि पिछले साल के मुकाबले हमारा बिजनेस में क्या चेंजेस निकल के आए। ये सब हमारे क्या होते हैं, ये अकाउंटिंग के अंदर में आपका आते हैं। कंट्रोल भी आपको करना पड़ेगा। फंक्शंस को करते समय ध्यान रखना, मतलब आपको सीए बनने के बाद क्या करना होगा, आपको मेजरमेंट करना होगा। क्या मेजरमेंट करना होगा, पास्ट परफॉर्मेंस को एंड करंट फाइनेंशियल पोजीशन को, मेजरमेंट हो गया। फिर क्या करना होगा जी, फोरकास्टिंग, उसके बेसिस पे फ्यूचर का बजट बनाना पड़ेगा, फ्यूचर के लिए स्टैंडर्ड फिक्स करना पड़ेगा, फ्यूचर में नए नए प्रोजेक्ट के बारे में फोरकास्ट करना होगा, ये करना पड़ेगा आपको। आपको करना होगा क्या जी, डिसीजन मेकिंग, आपको डिसीजंस लेने पड़ेंगे अकाउंटिंग के अंदर में, है ना, डिफरेंट टाइप्स के आपका। आपको करना होगा कंपेरिजन इवेल्यूशन, आपको कंट्रोल करना होगा। कंट्रोल का मतलब होता है जितने भी वीकनेसेज होते हैं ना, वीकनेस, कमियां बिजनेस के अंदर में, उनको कंट्रोल करना, उसको ठीक करना एक्चुअली आपका, ये भी करना होगा, ये भी करना होगा। आपको करना होगा मीटिंग लीगल रिक्वायरमेंट्स, ये करना होगा। आपको लॉ पढ़ाया जाएगा, आपको फाउंडेशन में भी लॉ पढ़ाया जाएगा, इंटर में भी, फाइनल में भी। क्यों इतना लॉ पढ़ाया जाता है? हमारे अकाउंटिंग में उसका क्या यूज है? अकाउंटिंग में यूज है, अकाउंट्स में यूज नहीं है। अकाउंटिंग में लेकिन यूज है मेरे बच्चे, क्योंकि accounting is not only accounts, ये बहुत बड़ी चीज है। आपको हर एक रूल्स रेगुलेशन जो इन आपके गवर्नमेंट के हैं आपके देश में, उसको ध्यान में रख के आपको अकाउंटिंग करना होगा, उसको ध्यान में रख के मेजरमेंट, फोरकास्टिंग, डिसीजन मेकिंग सब कुछ करना होगा। अब जैसे मैं एक एग्जांपल बताता हूँ, पता नहीं आप न्यूज कितना सुनते हो, मुझे नहीं पता, लेकिन मेरे बच्चे कई सारी कंपनियाँ जो फ्रॉड नहीं करती, लेकिन वो लीगल जो रिक्वायरमेंट्स है ना उसको प्रॉपर तरीके से कंप्लाई नहीं कर पाते, जिसके चलते क्या होता है कि वो फ्रॉड में मानी जाती हैं। जैसे कि एक सहारा, आपने नाम सुना होगा, एक टाइम पे उन्होंने क्या किया था जी, पब्लिक से पैसा रेज किया था और जिसका भुगतान आज तक वो भुगत रहे हैं। तो पैसा रेज करना पब्लिक से वो इलीगल नहीं है, लेकिन हमारे देश में लीगल रिक्वायरमेंट्स है कि भैया अगर पैसा पब्लिक से रेज करना चाहते हो तो पहले सेबी के पास आपको लिस्टिंग कराना पड़ेगा। बिना सेबी के पास लिस्टिंग कराए पैसा नहीं पब्लिक से ले सकते हो आप। और उन्होंने क्या किया, लिस्टिंग बाद में कराने का सोचा, पैसा पहले लेना शुरू कर दिया। तो क्या लीगल रिक्वायरमेंट आप मीट नहीं कर पाए। ये आपका काम होगा, ये आपका फंक्शन होगा being the CEO of that company कि उनको बताएँ कि नहीं जी ये लीगल रिक्वायरमेंट तोड़ रहे हो आप। कंपनियों में इतने सारे एम्प्लॉय काम करते हैं, उनका पीएफ कटना चाहिए, उनका ईएसआई कटना चाहिए, उनके आपके बहुत सारे लीगल कंप्लायंस होते हैं, एम्प्लॉय कितने काम कर रहे हैं तो उनका क्या हॉलिडे प्लान होना चाहिए, बहुत तरीके का होता है, वो सब आपको ध्यान में रखना होगा मेरे बच्चे, तभी आप प्रॉपर अकाउंटिंग कर पाएँगे। ये सारे आपके फंक्शंस हैं, ये सारे आपके फंक्शंस हैं जो कि अकाउंटिंग में आते हैं। ये भी एग्जाम में आपका क्वेश्चन, मान लो यही क्वेश्चन आपका टू मार्क्स में आ गया, मान लो टू मार्क्स में, तो मैं ये एक दो जो ये जो बोल्ड है ना वही लिख के छोड़ दूँगा। लेकिन क्वेश्चन अगर थ्री मार्क्स, फोर मार्क्स, फाइव में आया तो अकॉर्डिंगली मैं क्या करूंगा, यहाँ पे एक्सप्लेनेशन को बढ़ाते चला जाऊंगा और इतने से ज़्यादा हमें कुछ नहीं लिखना, आपको कुछ भी नहीं लिखना है ना, क्योंकि इसके क्वेश्चन जो एग्जाम में आएंगे वो maximum to maximum four to five marks में आते हैं। फाइव मार्क्स या फोर मार्क्स के लिए मोर देन इनफ है, इतना आपका एक्सप्लेनेशन, इससे ज़्यादा कोई रिक्वायरमेंट नहीं है। ठीक है बच्चे, ये सर। और ये बुक कीपिंग तो अब आप समझ ही चुके हैं, मैं क्यों बताऊं फिर भी, क्योंकि मुझे यहाँ पे कुछ नाम भी आपको समझाने, मैं समझा देता हूँ। एक्चुअली बुक कीपिंग आप समझ चुके हैं, फिर भी सुनिए बुक कीपिंग क्या बोलता है। एज डिफाइंड बाय कार्टर, ये नाम याद रखना पड़ेगा, Carter. Book keeping is a science and art of correctly recording in the books of accounts all those business transaction that result in transfer of money और मनी वर्थ। आपका बस करेक्टली रिकॉर्डिंग करना। अब यहाँ पे रिकॉर्डिंग का मतलब कि ये मत सोचना सिर्फ जर्नल एंट्री की बात कर रहे हैं, जर्नल की बात कर रहे हैं। रिकॉर्डिंग मतलब यहाँ पे रिकॉर्डिंग का मतलब बस वो जो बेसिक फंक्शन है ना अकाउंटिंग के अंदर में आपका रिकॉर्डिंग, फिर उसके बाद समराइजिंग, उनकी बात। बट डेफिनेशन को बनाते समय हम लोग बिल्कुल ब्रॉड में नहीं रखते हैं। रिकॉर्डिंग मतलब क्या जी, वही काम जो बार बार रिकॉर्ड करना होगा। रिकॉर्ड क्या, वो प्राइमरी रिकॉर्डिंग हो मतलब जर्नल पास करना फिर लेजर बनाना, वो सब रिकॉर्डिंग में आपके आते हैं, ठीक है ना। <clears throat> तो ये आपको ध्यान रखना होगा, ये डेफिनेशन किसने दिया, कार्टर, ये नाम याद रखना होगा। Is a science and art of science and art. Science मतलब सिस्टमेटिक वे में, आर्ट एक कला है आपका। साइंस का मतलब हमेशा यहाँ पे सिस्टमेटिक होता है, एक सिस्टमेटिक जर्नल बनाने का भी सिस्टम होता है, लेजर का भी सिस्टम आपका होता है, जो हम आगे प-, पहले आप पढ़ भी चुके होंगे। बट जो बच्चे साइंस आर्ट्स वाले हो चिंता ना करना, अगले चैप्टर में थ्योरी के बाद हम बहुत इन डेप्थ आपको समझाने वाले हैं, है ना, प्रॉपर तरीके से कैसे होता है। तो book keeping is the science and art of correctly recording in books of accounts all those business transaction that result in a transfer of money और मनी वर्थ। आपका कोई डाउट इसमें नहीं सर।
It is a process of recording transaction and event of financial data related to business operation in order of its occurrence. जिस अकरेंस में, जिस ऑर्डर में ट्रांजैक्शंस या इवेंट होते हैं, उसी ऑर्डर में बिजनेस को, अ, के ट्रांजैक्शंस को रिकॉर्ड करना बुक कीपिंग में आता है। In the order of their occurrence, मतलब कि डेट वाइज रिकॉर्ड करना। डेट वाइज रिकॉर्ड करने को हम बहुत ही सिंपल शब्दों में कहते हैं क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर। क्या हमने बोला? क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर। क्रोनोलॉजिकल मतलब डेट वाइज एंट्री करना। तो बुक कीपिंग क्या होता है जी? डेट वाइज एंट्री होता है। आपने देखा भी होगा, मैंने यहाँ पर समझा भी दिया। एक, अ, आपका in order of their occurrence का मतलब क्या होता है? क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर आपका, chronological, C H R O N O L O G I C A L, शायद यही होता है डेफिनेशन, अ, मतलब, अ, स्पेलिंग ऑर्डर में इसको रिकॉर्ड करना, इसका मतलब होता है। It is the basic function of accounting. ये यानी कि पहला, अ, बेसिक मतलब पहला फंक्शन आपका अकाउंटिंग का हो गया। In it proper accounts of, uh, books of accounts are prepared. Accounts को हम प्रिपेयर करते हैं आपका इसमें, ठीक है ना। Book keeping is a mechanical task. ओहो, मैकेनिकल कह दिया, मशीनरी टास्क है, मशीन एक तरीके से, क्योंकि कुछ करना ही नहीं है, एक ही चीज बार बार इन्वॉल्व। मशीन क्या करता है, मशीन को ऐसे आप, अ, बटन प्रेस कर दो, वो एक काम करते रहेगा, करते रहेगा, करते रहेगा। उसी तरीके से आप अगर बदमाश सीए बने, खराब सीए बने, तो क्या करोगे, यही बुक कीपिंग करते रहोगे। मैं बार बार खराब का मतलब आपको डीमोटिवेट नहीं करना चाहता, मैं आपको मोटिवेट करना चाहता हूं कि अगर सीए बनने के बाद आपकी शुरुआत अगर बुक कीपिंग से होती भी है, अक्सर देखा गया 99% सीए, सीए नहीं मेरे बच्चे, हर एक प्रोफेशन के अंदर में 99% शुरुआत बुक, बुक कीपिंग के साथ होती है। लेकिन उसको फिर बच्चा क्या करता है, मेहनत से, एक्सपीरियंस से, अपने और जोश के साथ क्या करता है, वो शिफ्ट कर देके चला जाता है। वो आपका मैनेजमेंट अकाउंटिंग में, कॉस्ट अकाउंटिंग में, सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी अकाउंटिंग में, ह्यूमन रिसोर्स अकाउंटिंग में वहाँ चला जाता है, जो आप एक्चुअली करना चाहते हैं, ठीक है ना। तो खैर, अब बुक कीपिंग में करना क्या क्या होता है, तो बोलते हैं कि भैया इसका, इसमें जो काम करना होगा ना, वो छोटा सीए क्या करेगा जी, कलेक्शन करेगा बेसिक इन्फॉर्मेशन का, पहले इन्फॉर्मेशन कलेक्ट करेगा, फिर वो आइडेंटिफाई करेगा कि भैया जो इन, अ, इंफॉर्मेशन हमारे पास आए वो क्या फाइनेंशियल करेक्टर के हैं, मतलब कि क्या मनी में मेजर हो सकते हैं, ये तो उसको आइडेंटिफाई करना। फिर उन सबको क्या करेंगे जी, मनी के टर्म में आप मेजर करेंगे, है ना, measurement of economic transaction terms of money, money के टर्म में मेजर करेंगे। फिर उसको क्या करेंगे आप, रिकॉर्ड करेंगे, फिर क्या करेंगे, क्लासीफाई करेंगे, और फिर आप preparing organise statement known as trial balance. Trial balance बना लिया, काम खत्म हो गया। यही तो करना होगा बुक कीपिंग में। एग्जाम में आ जाए कि बताओ जी बुक कीपिंग में क्या, बुक कीपिंग में क्या स्टेप्स होते हैं, या बुक कीपिंग में क्या एक्टिविटी करने होते हैं, या write a short notes on book keeping. तो डेफिनेशन को देने के बाद मेरे बच्चे आपको बताना होगा कि collection of basic financial information, फिर identification of information with the financial character, फिर उनका मेजरमेंट करना, फिर रिकॉर्ड करना, फिर क्लासीफाई करना, फिर ट्रायल बैलेंस बनाना, काम खत्म हो गया। अरे बदमाश, तीन तो ऐसे ही याद हो गया, नीचे वाला तीन आपका क्या जी कि आपका ये हो गया रिकॉर्डिंग यानी कि जर्नल, फिर क्लासिफाइंग यानी कि लेजर, और फिर आपका ये ट्रायल बैलेंस हो गया। तीन तो ऐसे ही हो गया, तीन ऐसे हो गया। कलेक्ट करो, फिर आइडेंटिफाई करो मनी के टर्म में आपका है कि नहीं, उसको मेजर करो मनी की वैल्यू कितनी है, फिर उसको रिकॉर्ड कर दो। क्या दिक्कत है, समझो मेरी बात? ये सर, तो ये भी हमने काम खत्म कर लिया। इसके बाद आइए ऑब्जेक्टिव ऑफ बुक कीपिंग। आपका क्या ऑब्जेक्टिव है बुक कीपिंग का, अकाउंटिंग का नहीं, बुक कीपिंग का। तो बुक कीपिंग का ऑब्जेक्टिव क्या होगा बदमाश? वो तो एक तो रिकॉर्डिंग करना बिजनेस को, और उसको क्या करना जी, एक मतलब कि एंड कहाँ खत्म हो जाएगा, वो समराइज होके रह गया आपका ट्रायल बैलेंस में, और उसके बाद तो कुछ होता नहीं है। तो इनका ऑब्जेक्टिव भी कुछ इसी तरीके से दिखना चाहिए। Complete recording of transactions, record करना, ascertainment of financial effect on business, business पे फाइनेंशियल इफेक्ट क्या हुआ आपका, इफेक्ट्स बस मतलब कि मेजरमेंट नहीं, वो इफेक्ट्स क्या क्या हुआ बिजनेस पे, मतलब कि वो जो ट्रायल बैलेंस हमने बनाया उसमें एसेट्स कितना है, लायबिलिटी कितना है, कैपिटल कितना, सबका बैलेंस आता है ना, तो वो इफेक्ट बताया जा रहे हैं कि मशीन इतने का हो गया, बिल्डिंग आज एंड में इतने का है, फर्नीचर इतने का है, वो आपका निकल के आता है। तो एक तो आपका रिकॉर्डिंग कंप्लीट और दूसरा क्या है, ascertainment of financial effect on the business. आपका कोई डाउट इसमें नहीं सर। डिस्टिंक्शन मेरे बच्चे बुक कीपिंग में और अकाउंटिंग में आपको बता ही चुका हूँ, इसमें दोबारा कुछ है नहीं बताने के लिए। अब हम आ गए यहाँ पे accounting cycle. Accounting cycle, accounting cycle का मतलब कि जो अभी तक मैंने अकाउंटिंग आपको सिखाया उस पूरे अकाउंटिंग में आपको क्या करना होता है। अभी हमने क्या देखा, बुक कीपिंग में क्या करना होता है, बुक कीपिंग, बुक कीपिंग में क्या देखा जी, कहाँ पे एंड हो गया, ट्रायल बैलेंस तक आपका। लेकिन अकाउंटिंग साइकिल क्या, अकाउंटिंग में क्या करना होगा, एग्जाम में आ जाए तो अकाउंटिंग साइकिल में एक तो बुक कीपिंग वाला तो आएगा ना बदमाश, अरे बुक कीपिंग भी तो अकाउंटिंग का पार्ट है, हाँ थोड़ा दिमाग लगाओ ना। तो देखो इसमें अकाउंटिंग साइकिल में क्या क्या होते हैं, एग्जाम में आ जाए स्टेप्स बता दो या फेज बता दो अकाउंटिंग साइकिल का, तो कहना ट्रांजेक्शन को रिकॉर्ड करना, फिर जर्नल लेकर में बनाना, फिर लेजर करना, ट्रायल बैलेंस बनाना, कुछ एडजस्टेड एंट्री, ट्रायल बैलेंस बनाने के बाद कुछ एडजस्टमेंट करना, उस एंट्री को पता करना, फिर एडजस्ट करके ट्रायल बैलेंस बनाना, फिर क्लोजिंग एंट्री पास करना, क्लोजिंग एंट्री पास करना। क्लोजिंग एंट्री का मतलब कि ट्रायल बैलेंस की जो चीज़ें हैं वो आपका, अ, अगर ट्रेडिंग प्रॉफिट लॉस अकाउंट वाली है तो उसके लिए एक अलग एंट्री पास करना, अगर वो बैलेंस शीट के आइटम्स है तो उसके लिए एक अलग एंट्री पास करना। ये एंट्री कैसे पास होता है वो आगे का टॉपिक है मेरे बच्चे, बस अभी तो आप थ्योरी में हैं, आप इतना समझ लीजिए कि यहाँ पे क्या स्टेप्स या फेजेज ऑफ अकाउंटिंग साइकिल अगर आ जाए तो ये बात आपको ध्यान रखना होगा। ट्रांजेक्शन को रिकॉर्ड करना, फिर जर्नल बनाना, लेजर बनाना, ट्रायल बैलेंस बनाना, ट्रायल बैलेंस के बाद एडजस्टमेंट एंट्री कुछ होता है, आपने पढ़ा होगा फाइनल अकाउंट, मैं आपको पढ़ाऊंगा भी, यहाँ पे समझाऊंगा तो पूरा चैप्टर वो आ जाएगा। बट कुछ ट्रायल बैलेंस बनाने के बाद भी कुछ एंट्रीज बच जाती है, उनको पता करना कौन कौन सा है, उनको एडजस्ट करके फिर एडजस्टेड ट्रायल बैलेंस बनाते हैं रियल लाइफ में। फिर क्लोजिंग एंट्री पास होता है, फिर फाइनेंशियल स्टेटमेंट बनाते हो, फिर उसका एनालिसिस होता है और फिर इंटरप्रिटेशन होता है। ये सब आपके अकाउंटिंग साइकिल में चले जाएंगे। कोई डाउट इसके अंदर में नहीं सर।
हमने आपको समझा दिया है ये सब फील्ड ऑफ अकाउंटिंग ऑलरेडी हमने सीख लिया है। हम इसको बस पढ़ के आपको समझाना चाहते हैं कि एग्जाम में सब फील्ड आ जाए कि अकाउंटिंग के कौन-कौन से फील्ड है, कौन-कौन से पार्ट्स आपके हैं। तो एक आपका फाइनेंशियल अकाउंटिंग, एक cost accounting, management accounting, social responsibility accounting और पांचवा क्या है जी, ह्यूमन रिसोर्स अकाउंटिंग। ये पांचों मैंने आपको बता दिया है, अभी बताया था ये पांच नाम, आप शायद भूल गए, लेकिन मैं कभी नहीं भूलता, मुझे सारी बातें हमेशा याद रखते हैं मेरे बच्चे। ये देखो अकाउंटिंग का सब फील्ड 1 2 3 4 5, ये बताया था ना, उन्हीं पांचों के बारे में। अब आइए उन्हीं को आप यहाँ पे मेरे साथ सुन लीजिए। एग्जाम में अगर आ जाए कि सब फील्ड्स ऑफ अकाउंटिंग, तो ये पांच को आपको करना होगा और ये अच्छा क्वेश्चन बनता है एग्जाम में, 4 से 6 नंबर के क्वेश्चन इसके बन सकते हैं, तो वो भी ठीक है। अगर एमसीक्यू या फिल इन द ब्लैंक्स के रूप में आ गया तो वो भी ठीक है। क्या क्या इंपॉर्टेंट चीज़ है वो मैंने आपको यहाँ पे मेंशन किया हुआ है। आइए सब फील्ड में पहला क्या है, फाइनेंशियल अकाउंटिंग बता चुका हूँ। इसमें क्या होता है, बेसिकली रिकॉर्डिंग ऑफ ट्रांजेक्शन्स आपका होता है, ट्रांजेक्शन्स को रिकॉर्ड करना है ना। Financial accounting is that branch of accounting which records financial transaction and event, summarizes and interpret them and communicate the result to the users. Users को communicate करने तक में। It ascertain the result, profit loss आपको हो रहा है या फिर पोजीशन यानी कि आपका एसेट्स लायबिलिटी कितना है। It is also called stewardship accounting, ये नाम आपको याद रखना पड़ेगा, है ना। एग्जाम में कहीं आ जाए कि आपका stewardship accounting is also known as, तो हम क्या बोलेंगे, फाइनेंशियल अकाउंटिंग। इसमें पूरा फाइनेंशियल का, फाइनेंस का आपने अकाउंटिंग किया, trading account, profit loss, balance sheet सब बना के आपने रख दिया, ठीक है ना। अब आइए कॉस्ट अकाउंटिंग बता चुका हूँ। It ascertain the cost of product manufactured, जो प्रोडक्ट हमने बनाया है उसकी क्या कॉस्ट होनी चाहिए। अब देखो आपको लगता है कि ठीक है सर ये तो हम आराम से इसी में चले जाएंगे, कितना मजा आएगा कि अगर मान लो इसका हमें प्रोडक्ट, इस प्रोडक्ट का प्राइस मार्केट में फिक्स करना है तो इसमें जितने भी कॉस्ट लगे उनको इसमें ऐड कर दो और फिर क्या करो, प्रॉफिट इतना कमाना ऐड कर दो, बोल दो कि लो जी ये प्राइस रख दो आपका, मजा आ जाएगा। इतना आसान नहीं बदमाश, इतना आसान नहीं है। सुनिए, अगर आप कॉस्ट अकाउंटिंग के फील्ड को आप सिलेक्ट करते हैं सीए बनने के बाद तो आपको क्या क्या करना पड़ेगा। अगर इतने ये, ये जितना आसानी से बोल दिया, ये बहुत टफ काम है। सुनिए क्या करना होता है रियल लाइफ में। इसमें जितने टाइप ऑफ कॉस्ट लग रहे हैं उनको पहले आइडेंटिफाई करना, फिर उनका प्रॉपर क्लासिफिकेशन होता है। क्लासिफिकेशन पढ़ेंगे हम इंटर में, क्लासिफिकेशन होता है। फिर उन कॉस्ट को हम क्या करते हैं जी, वो सारे कॉस्ट जो हम लगा रहे हैं उसको एक यूनिट पे कन्वर्ट करते हैं। फिर हम एक यूनिट पे कितना प्रॉफिट ऐड करना है हम उसको ऐड करते हैं। ऐड करने के बाद देखते हैं कि इसका प्राइस कितना बनना, मान लो टू हंड्रेड रुपीज। तो दो सौ रुपये जैसे हमने रखा, फिर देखा कि यार मार्केट में और भी जो लोग हैं हमारे कंपटीटर, उनका प्राइस क्या है। किसी दिखता है कि यार किसी का प्राइस यहाँ पे हम जो, जो प्रोडक्ट हम लोग दो सौ रुपये में कोट कर रहे हैं, समबडी is selling at one sixty, तो हमारा तो सामान ऐसे फ्लॉप हो जाएगा, नहीं बिकना।
अरे 200 रुपीज में हम कैसे बेच देंगे जब कोई बंदा 160 में बेच रहा है। अब हमें क्या करना होगा, तो फिर हमें बैक में जाना पड़ेगा। इसमें से कौन-कौन से कॉस्ट लग रहे हैं हमें उनको फिर से एक बार देखना होगा, क्या कोई कॉस्ट ज़्यादा लग रहा है क्या, क्योंकि वो 160 में कैसे बेच रहा है। अगर कोई ज़्यादा लग रहा है उसको कम करना। अगर लगता है कि यार हम जहां से सप्लाई ले रहे हैं वो हमसे प्राइस ज़्यादा चार्ज कर रहा है, तो अपने सप्लायर को चेंज करना, किसी और से नेगोशिएट करना। और ये सारा काम करते करते ये भी ध्यान में रखना कि कहीं ये अगर मान लो कि हमने, अ, सब कुछ चेंज करके रॉ मटेरियल दूसरा कर लिया, सब कुछ करके अब हमारा यहाँ पे 140 का प्राइस बन रहा है, तो ये भी ध्यान में रखना कहीं जो क्वालिटी उसकी है उससे क्वालिटी हमारी डाउन तो नहीं होगी, क्योंकि अगर क्वालिटी भी आपकी डाउन होगी तो फिर मार्केट में आप सस्टेन नहीं कर पाएंगे। आज का जमाना है बच्चे बेस्ट क्वालिटी देना कम से कम रेट पे, तभी तो बात बनेगी। तो ये सारी बातें आपकी कॉस्टिंग के अंदर में आएंगी। उन्हीं बातों को बोला गया है कि it is, it ascertain the cost of product manufacture और services render and helps the management in fixing the price of product and exercising control over cost. Cost पे कंट्रोल भी रखना, उनको ज़्यादा नहीं बढ़ने देना, ये जो चीज़ें बताया। इट इज ऑल्सो कॉल्ड, इसका दूसरा नाम क्या है, कंट्रोल अकाउंटिंग। बोलिए क्या नाम है, कंट्रोल अकाउंटिंग, यानी कि कॉस्ट अकाउंटिंग को हम कंट्रोल अकाउंटिंग के नाम से भी जानते हैं। कॉस्टिंग आप पढ़ेंगे इंटर में, इंटर में आपके कॉस्टिंग के जो सर होंगे वो आपको सिखाएंगे इसके बारे में डिटेल में आपका। फिर आता है मैनेजमेंट अकाउंटिंग, है ना। मैनेजमेंट में क्या होगा जी, डिसीजन मेकिंग आ जाते हैं। It is concerned with generating accounting information relating to, uh, funds, cost, profit and as it enables the management in planning and decision making आपका। It is also called decision accounting. इसका दूसरा नाम क्या होता है, डिसीजन अकाउंटिंग। ये नाम याद रखना होगा, मैं बार-बार इसे नाम दे रहा हूँ, कहीं अगर पूछ दे कि भैया इसका दूसरा नाम क्या है तो आपको ध्यान रखना होगा। ये बोलते हैं write a short notes on decision accounting, यानी कि वो इसके बारे में बात कर रहा है। सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी बता चुका हूं मैं यहाँ पे कि सोसाइटी को आपने, अ, सर्व करना है जी, सोसाइटी को कितना फायदा दे रहे हैं, हमारी कंपनी सोसाइटी को फायदा दे रही है, उससे घाटा हो रहा है, कहीं ऐसा तो नहीं कि जो सोसाइटी को जो बेनिफिट मिल रहा है, वो जैसे लेदर इंडस्ट्री का मैंने एग्जांपल दिया था, उससे ज़्यादा सोसाइटी को आप घाटा दे रहे हो, आप, अ, वाटर पोल्यूट कर रहे हो और इससे आपका क्या हो रहा है कि बहुत लोग बीमार हो रहे हैं, उनको पैसे बहुत खर्च हो रहे हैं, हमारी कंट्री का बेइज्जती हो रहा है, ऐसा चीज़ आपका हो रहा है कि नहीं, ये भी आपको करना पड़ सकता है once in going in ministry आपका, है ना। तो कहते हैं कि the demand for social responsibility accounting stems from increasing the social awareness about the undesirable by products of economic activity. Undesirable जो हम डिजायर नहीं चाहते कि ऐसा कुछ हो आपका। Social responsibility accounting is concerned with accounting for social cost incurred by the enterprise and the social benefit created. Social cost incurred, society को कितना आपने कॉस्ट दिया, सोसाइटी को कितना बेनिफिट दिया, इसकी अकाउंटिंग करना। एक चीज़ और बताऊं, एक होता है सीएसआर रिपोर्टिंग, अभी आपके लिए काम का नहीं है, लेकिन पता आज के टाइम पे क्या होता है, जो बड़ी बड़ी कंपनियां हैं ना, उन कंपनियों पे एक रिस्पॉन्सिबिलिटी दिया गया है कि प्रॉफिट का इतना पैसा, लगभग इतना परसेंटेज, वो आगे की बात है, आपको सोसाइटी पे खर्च करना है। तो वो, वो सोसाइटी पे खर्च हो रहा है कि नहीं हो रहा है, सोसाइटी के डेवलपमेंट के लिए इसकी भी अकाउंटिंग करना होता है, जो आप काम कर-, करेंगे अगर आपको, अ, इसमें डाला गया तो आपका। एंड ह्यूमन रिसोर्स अकाउंटिंग बता चुका हूँ, ह्यूमन रिसोर्स की पूरी अकाउंटिंग करना, उनके बेटरमेंट पे काम करना, उनके एम्प्लॉयमेंट पे, उनका, अ, जो आपका, अ, उनके लिए जो पैसे रिक्वायरमेंट है उन पे काम करना, ये सब इसमें आएगा। Human resource accounting is an attempt to identify, quantify and report investments made in the human resources of the organisation. Organisation के ह्यूमन रिसोर्स में जो आपने इन्वेस्टमेंट किया है, उनके ट्रेनिंग के ऊपर में, उनके बेटरमेंट के लिए, उनका जो सैलरी पे किया जा रहा है, सैलरी हाई करना है नहीं करना है, वो सारे डिसीजन इसमें आ जाते हैं that are not presently accounted for under conventional accounting purpose. आज के टाइम पे ये नया फील्ड दिख रहा है, क्योंकि ये फील्ड ना कई सारे जो आपके इंस्टीट्यूट है वो इसको पढ़ाते भी नहीं, बोलते हैं कि भैया ये अकाउंटिंग का पार्ट नहीं होगा। ये हमारा icai बोलता है कि भैया फ्यूचर जो है ना वो ये भी उसमें अब कवर होने वाला है, तो हम उसको अभी से क्या करेंगे, उसको रखते हैं। तो उन्होंने पांचों के बारे में बात किया। आपका कोई डाउट इसके अंदर में नहीं सर। तो ये हमने यहाँ पे काम पूरा किया। अब हमारा अगला टॉपिक है मेरे बच्चे, Basics of Accounting, या तो Basics of Accounting कह दो या बेसिस ऑफ अकाउंटिंग। अकाउंटिंग करने का हमारा बेस क्या है, तरीका क्या है। देखो तीन तरीका हमारा यहाँ पे अकाउंटिंग का चलता है। एक है आपका एक्रूअल बेसिस ऑफ अकाउंटिंग, जो बचपन से आप करते आ रहे हैं, एलेवेंथ क्लास, ट्वेल्थ क्लास, और यही नहीं मेरे बच्चे, आगे पूरे <clears throat> आपके अकाउंटिंग के अंदर में जब तक आपको कुछ ना बता दे, हमेशा हम एक्रूअल बेसिस को ही फॉलो करते हैं। ये क्या है थोड़ा सा डिटेल में आपके आऊँगा, लेकिन पहले आपको बता दूं तीन तरीके का हमारा होता है। एक एक्रूअल, दूसरा है कैश बेसिस ऑफ अकाउंटिंग, और तीसरा आपका हाइब्रिड या मिक्स बेसिस कहते हैं आपका अकाउंटिंग का। हाइब्रिड का मतलब होता है एक्रूअल और कैश बेसिस दोनों को मिलाकर। इन तीनों का क्या मतलब होता है, कैसे इसका अकाउंटिंग होता है, कैसे अकाउंटिंग चलेगा, आइए इन बातों को एक एग्जाम्पल से हम समझेंगे। और आप एक काम कीजिए, ये एग्जाम्पल आप भी मेरे साथ लिखेंगे अपने रजिस्टर के अंदर में। Example number one, example number one लिखिए मेरे साथ, यहाँ पे लिखेंगे आप। कहता है कि कैश सेल्स, लिखिए एक क्वेश्चन जिसमें कि तीनों अकाउंटिंग में आपको दिखाऊंगा। कैश सेल्स मेरे बच्चे मान लो आपका फाइव लैक्स रुपीज का है, फाइव लैक्स रुपीज का आपने कैश सेल्स यानी कि जो सेल किया है कैश पे आपने किया है। फिर कहता है कि क्रेडिट सेल, हमने जो गुड्स इस एक टाइम पीरियड में जो क्रेडिट पे सेल किया है वो कहता है कि फोर लैक्स रुपीज का अमाउंट आपका है। तो फाइव लैक्स का सेल हमने कैश पे किया है और फोर लैक्स का सेल हमने क्या किया है जी यहाँ पे क्रेडिट पे किया है, फोर लैक्स रुपीज का अमाउंट आपका। देखो कैश पे जो सेल्स किया वो पैसा तो उसी टाइम आपके पास आ गया होगा, लेकिन जब क्रेडिट पे सेल करते हो ना बच्चे तो कुछ पैसा इस साल आया होगा, कुछ पैसा अगले साल आएगा। तो मैं आपको, मैं यानी कि यहाँ क्वेश्चन बता रहा कि जो हम लोगों ने कलेक्शन किया है ना, लिखिए यहाँ पे कलेक्शन, कलेक्शन फ्रॉम डेटर्स, यानी कि जिनको हम लोगों ने सेल किया है क्रेडिट पे, उनसे जो पैसा कलेक्ट हुआ आउट ऑफ 4 लैक्स, वो कहता है कि मान लो 3,20,000 का अमाउंट आपका है, 3,20,000 रुपये। यानी कि कैश पे सेल हुआ 5 लैक्स का, क्रेडिट पे हुआ 4 लैक्स का, और डेटर्स से जो कलेक्शन हुआ जिनको सेल किया था क्रेडिट पे वो 320 का, बाकी अभी कलेक्शन होना बाकी है। उसी तरीके से कहता है, इसी में आगे लिखिए cash purchases, cash purchase, cash purchase यानी कि गुड्स जो हम लोगों ने परचेज किया है कैश पे, वो कहता है मान लो आपका 3,50,000 का अमाउंट है, 350 का। और मेरे बच्चे क्रेडिट पे भी हम लोगों ने गुड्स परचेज किया है, कहता है क्रेडिट परचेज, जो गुड्स हम लोगों ने क्रेडिट पे परचेज किया है वो कहता है आपका यहाँ पे मान लो लीजिए 1,20,000 का अमाउंट आपका 120। जो क्रेडिट परचेज किया यानी कि जिनसे हमने गुड्स परचेज किया क्रेडिट पे, उनको इस साल जो हमने पेमेंट किया अभी तक आपका, यानी कि लिखिए पेमेंट, पेमेंट टू क्रेडिटर्स, हम लोगों ने क्रेडिटर्स को पेमेंट किया है मेरे बच्चे इस साल में, वो कहता है कि आपका मान लीजिए आउट ऑफ 120 हमने 80,000 का पेमेंट किया है, 80,000 का पेमेंट आपका। और कुछ एक्सपेंसेज और ले लीजिए, मान लीजिए रेंट हमने पे किया है, रेंट पेड, वो कहता है कि 50,000 का अमाउंट है, 50,000। और रेंट अभी जो आउटस्टैंडिंग है एंड में, यानी कि outstanding rent at the end, rent at end लिखिए यहाँ पे रेंट आपका जो आउटस्टैंडिंग है वो कहता है मान लीजिए यहाँ पे 20,000 का अमाउंट। बोलता है कि कैलकुलेट प्रॉफिट, आपको प्रॉफिट निकालना है, कैलकुलेट प्रॉफिट, प्रॉफिट निकालना है on the basis of, on the basis of, on the basis of, लिखिए यहाँ पे नंबर ए, नंबर ए लिखेंगे आप, जिसमें कहता है कि accrual, accrual basis of accounting, accrual basis of accounting. आपको यहाँ पे एक तो एक्रूअल बेसिस ऑफ अकाउंटिंग को फॉलो करना है अकाउंटिंग। सेकंड लिखेंगे आप यहाँ पे बी में कैश बेसिस। तीनों का मैं मीनिंग आपको पहले प्रैक्टिकली समझाऊंगा और फिर उसको हम लोग क्या करेंगे वहाँ थ्योरी में देखेंगे। और थर्ड यानी कि हाइब्रिड, हाइब्रिड कह दे, मिक्स सिस्टम कह दे, बेसिस ऑफ अकाउंटिंग आपका। तो तीनों पे हम क्या कर रहे हैं यहाँ पे प्रॉफिट को निकाल रहे हैं। पहला आपका एक्रूअल, दूसरा आपका यहाँ पे कहता है जी, अ, कैश, और तीसरा कहता है हाइब्रिड। आइए पहले हम शुरू करते हैं यहाँ पे एक्रूअल बेसिस का। जो एक्रूअल यानी कि जो आप बचपन से जानते हैं मेरे बच्चे, यानी कि सॉल्यूशन में लिखिए आप यहाँ पे नंबर 1, और आपको मैं दिखा रहा हूँ एक्रूअल बेसिस। एक्रूअल बेसिस का बताओ दूसरा नाम क्या होता है, due basis. Due basis accrual basis में क्या होता है बच्चे कि जो करंट ईयर के आपके जो एक्सपेंसेस रेवेन्यू है, चाहे उनका पेमेंट हुआ चाहे पेमेंट नहीं हुआ, हम उनको एक्सपेंस के रूप में रिकॉर्ड करते हैं, है ना। करंट ईयर के आपके होने चाहिए। पेमेंट हो गया तो भी ठीक है, नहीं पेमेंट हुआ तो भी ठीक है, पैसा रिसीव हो गया तो भी ठीक है, पैसा नहीं हुआ तो भी ठीक है, पैसा जितना इस बार रिसीव हो गया ठीक है, बाकी रिसीव नहीं हुआ तो अगली बार आ जाएगा मानते हुए। लेकिन रेवेन्यू और एक्सपेंस हम उस साल का ही मानते हैं जिस साल हमने सेल किया है या जिस दिन हमने आपका बेनिफिट लिया है। तो इसमें हम लोग क्या करेंगे, इसमें जब प्रॉफिट निकालेंगे तो आप सेल्स रिकॉर्ड करते समय सेल्स में क्या आ जाएगा, एक तो कैश बेसिस वाला सेल, यानी कि कैश पे जो आपने सेल किया वो लीजिए, और जो आपने क्रेडिट पे सेल किया हम उसको लेते हैं आपका क्रेडिट सेल्स, है ना, क्रेडिट बेसिस पे। तो मैं ऐसे ले लेता हूँ जैसे एक ही जैसा नाम आपका, तो क्रेडिट बेसिस पे जो आपने सेल किया हम उसको यहाँ पे रिकॉर्ड करेंगे, ठीक है ना। जरा बताओ कैश बेसिस पे हमने सेल कितना किया हुआ है, फाइव लैक्स। तो फाइव लैक्स रुपीज का अमाउंट आपका यहाँ पे निकल के आ गया, और जो क्रेडिट पे हमने सेल किया वो four lakhs rupees total sales पढ़ा है ना आपने, यानी कि हमारे पास जो सेल्स हो गया मेरे बच्चे वो कितना रिकॉर्ड हो गया, नाइन लैक्स रुपीज का अमाउंट। इस सेल्स में से हम लोग क्या करते हैं, माइनस करेंगे अपने एक्सपेंसेज, और एक्सपेंसेज में पहले हम लेते हैं आपका परचेजेज। हम लोग यहाँ पे क्या करेंगे, परचेजेज यानी कि अपने एक्सपेंस को माइनस करते हैं। कौन सा परचेज, चाहे वो कैश पे आपने परचेज किया हो चाहे आपने क्रेडिट पे, दोनों ही हम यहाँ पे लेंगे, है ना। ध्यान रखना सेल्स में हम क्या ले रहे हैं, कैश सेल्स और क्रेडिट सेल्स। जो क्रेडिट सेल्स हुआ इसमें से जो कलेक्शन हुआ वो नहीं लेंगे, जितना सेल कर दिया क्रेडिट पे हम सब यहाँ पे कंसिडर करते हैं। उसी तरीके से परचेज बताओ कैश पे कितना हुआ है, थ्री लाख फिफ्टी थाउजेंड का, तो थ्री लाख फिफ्टी थाउजेंड का आपका कैश परचेज हुआ है, और क्रेडिट पे जो आपने परचेज किया है वन लाख ट्वेंटी थाउजेंड का, ये वन लाख ट्वेंटी थाउजेंड का अमाउंट आपका हो गया, यानी कि जो टोटल परचेज है ये कितना आ गया, फोर लाख एंड सेवेंटी थाउजेंड, है ना, फोर सेवेंटी का अमाउंट। इसके बाद मेरे बच्चे हमने रेंट भी यहाँ पे, रेंट हमारा एक्सपेंस है वो भी माइनस किया जाएगा। तो रेंट चाहे आपने पे कर दिया है चाहे वो अभी आउटस्टैंडिंग है, फर्क नहीं पड़ता, सारे एक्सपेंसेज करंट ईयर के एक्रो जिस साल में ड्यू हो गया है हम उस साल ही उसके एक्सपेंस मानते हैं। तो रेंट पे क्या कितना है हमने फिफ्टी थाउजेंड का अमाउंट, अभी और एंड में हमारा आउटस्टैंडिंग कितना है ट्वेंटी थाउजेंड का अमाउंट आपका, तो फिफ्टी ट्वेंटी मिलके आपका कितना हो गया सेवेंटी थाउजेंड का अमाउंट, सेवेंटी थाउजेंड। मुझे बताइए जरा अब हमारे पास यहाँ पे प्रॉफिट कितना निकल के आ गया। मान लो क्वेश्चन में दूसरे कोई एक्सपेंस नहीं है तो हमारा रेवेन्यू मेरे बच्चे नाइन लाख रुपीज का है, यानी कि सेल्स फोर सेवेंटी का एक्सपेंस माइनस कीजिए, सेवेंटी माइनस कीजिए, ये हमारा कितना निकल के आ गया थ्री लाख एंड सिक्सटी थाउजेंड। ये प्रॉफिट आ गया। ऑन कौन से बेसिस पे जी, एक्रूअल बेसिस पे। एक्रूअल जो अकाउंटिंग आप बचपन से करते आ रहे हैं, इलेवन क्लास से आपको यही सिखाया गया है कि रेवेन्यू और एक्सपेंस हम उस साल का मानते हैं जिस साल वो आपका एक्रू हुआ है, ड्यू हुआ है, पेमेंट कभी भी आए चाहे जाए फर्क नहीं पड़ता। आप प्लीज कॉपी कर लें, ये एक्रूअल बेसिस आपका हो गया। फिर कहता है कि कैश बेसिस पे प्रॉफिट निकालिए।
मैं आपको यहीं पर दिखाना चाहूंगा ताकि पूरी क्लियरिटी आपका निकल के आए कि कैश बेसिस पे हम क्या कर रहे हैं। मैं पेज को चेंज कर लेता हूँ। नंबर टू, नंबर टू आप लिखेंगे कैश बेसिस ऑफ अकाउंटिंग। तो कैश बेसिस में हम लोग क्या करते हैं, यहाँ पे हम जब रेवेन्यू लेंगे करंट ईयर का सेल्स रेवेन्यू जो लिया जाएगा वो रेवेन्यू मेरे बच्चे जितना सेल करके कैश हमारे पास आया ना करंट ईयर में वही रेवेन्यू मानते हैं, है ना, जो हमने सेल करके रिसीव किया। मतलब जो कैश पे सेल किया था वो तो पूरा आपका आ जाएगा, कैश बेसिस पे जो हमने सेल किया था वो सारा पैसा करंट ईयर में आ गया है, वो पूरा अमाउंट लेंगे यानी कि फाइव लैक्स रुपीज का। लेकिन मेरे बच्चे जो क्रेडिट सेल्स हमने किया था फोर लैक्स का वो पूरा नहीं लेंगे, इनमें से जितना पैसा करंट ईयर में कलेक्ट हुआ है ना, यानी कि कलेक्शन फ्रॉम डेटर्स, आपका कलेक्शन फ्रॉम डेटर्स, उसी को हम यहाँ पे क्या करेंगे, आपका सेल्स का अमाउंट लेंगे यहाँ पे। तो डेटर्स से हमारा कलेक्शन कितना हुआ है, three lakh twenty thousand, three lakh twenty thousand, यानी कि ये एट लाख ट्वेंटी थाउजेंड का अमाउंट हमारा क्या निकल के आ गया, आपका सेल्स निकल के आ गया। इसमें से माइनस करो ना, आपका परचेज के नाम पे एक्सपेंस कितना रिकॉर्ड किया जाएगा। परचेज के नाम पे जो एक्सपेंस रिकॉर्ड होगा, एक तो आपका कैश बेसिस पे जो परचेज किया वो रिकॉर्ड कीजिए आप, जितना भी परचेज के नाम पे करंट ईयर में आपने पेमेंट किया है, यानी कि थ्री लाख फिफ्टी थाउजेंड का अमाउंट आपका थ्री फिफ्टी। दूसरा जो आपने क्रेडिट परचेज किया मेरे बच्चे वो नहीं आएगा, इसमें से जो हमने करंट ईयर में पेमेंट किया है ना, यानी कि ओ पेमेंट जो हमने किया हुआ है उसको कंसिडर करेंगे, यानी कि पेमेंट लिखिए आप यहाँ पे, पेमेंट टू क्रेडिटर्स। क्रेडिटर्स यानी कि जिनसे हमने गुड्स परचेज किया था ना क्रेडिट पे, उनको हमने क्या किया है, पेमेंट किया है, तो वो अमाउंट निकल के आएगा। मुझे बताइए पेमेंट हमने कितना किया, एटी थाउजेंड। कैश बेसिस में जो कैश आया गया बस उसी की अकाउंटिंग आपकी होती है। तो ये आपका फोर लाख थर्टी थाउजेंड का एक्सपेंस आपका हो गया। और उसके बाद जो रेंट भी आप लेंगे, याद रखना रेंट वही लेंगे जो हमने क्या किया जी करंट ईयर में पे किया है, आउटस्टैंडिंग यहाँ पे कंसिडर नहीं किया जाएगा। तो रेंट हमने कितना पे किया यहाँ पे आपका फिफ्टी थाउजेंड का अमाउंट, तो आप फिफ्टी थाउजेंड यानी कि जितना हमने पे किया सिर्फ वही कंसिडर कीजिए। मुझे बताओ जरा यहाँ पे प्रॉफिट आपका कितना निकल के आ गया, profit on cash basis, cash basis पे आपका प्रॉफिट कितना निकल के आ गया कैश बेसिस पे। तो एट लाख ट्वेंटी थाउजेंड में एट लाख ट्वेंटी थाउजेंड में माइनस कीजिए आप यहाँ पे फोर थर्टी का अमाउंट और माइनस कीजिए फिफ्टी थाउजेंड। कैलकुलेटर आपके एग्जाम में अलाउड है, कहीं कोई दिक्कत नहीं है, ट्वेल्थ क्लास तक मना होता है, उसके बाद सब जगह अलाउड होता है, तो कोई टेंशन नहीं है। बहुत ही मस्त तरीके से कैलकुलेटर आप यूज करेंगे। कैलकुलेटर याद रखना, या तो आपको लेना है मतलब कि, अ, सिटीजन का या कॉर्पोरेट का या कैसियो, किसी का भी साइंटिफिक नहीं होना चाहिए, बस नॉर्मल कंप्यूटर, अ, कैलकुलेटर जो मेरे पास है ऐसा ही होना चाहिए। रूट ओवर हो कोई बात नहीं, प्लस माइनस आपका हो, परसेंटेज हो, और इसके सिवाय कुछ भी नहीं आपका, ठीक है ना। तो ये भी हो गया आपका। इसी बात को मेरे बच्चे यहाँ पे समझाया गया है, एक बार आप मेरे साथ देख लो।
कि कैश बेसिस ऑफ अकाउंटिंग में और एक्रूअल में क्या है। एक्रूअल पढ़ेंगे आप यहाँ पे। Accrual basis of accounting is a method of recording transaction by which revenue, cost, asset, liability are reflected in the accounts for the period in which they accrue. जिस साल वो एक्रू होते हैं उस साल ही हम एसेट्स, लायबिलिटी, एक्सपेंस, रेवेन्यू दिखाते हैं। मशीन हमने जिस साल में आपने परचेज किया होगा उस साल ही दिखाते हैं। पेमेंट आपका हो गया तो ठीक है, अदरवाइज हम लायबिलिटी के रूप में दिखाते हैं, लेकिन उस साल में ही है ना दिखाया जाता है। ये एक्रू बेसिस होता है। इट इज ऑल्सो कॉल्ड, आगे पढ़ना, the basis includes consideration relating to deferral, allocation, depreciation, amortization. मतलब ये वही अकाउंटिंग जो हम करते आ रहे हैं, इसी के बेसिस पे हम क्या डेफर्ड करना है, क्या एलोकेट करना है, मतलब खर्चे कितने करंट ईयर में दिखाने हैं, कितना डिप्रिसिएशन चार्ज करना, सब करते हैं। इसको हम मर्केंटाइल बेसिस ऑफ अकाउंटिंग के नाम से भी जानते हैं। एक्रूअल बेसिस को मर्केंटाइल बेसिस, और यही नहीं मेरे बच्चे, ड्यू बेसिस भी कहा जाता है इसको। लिख लो आप अपने बुक में, बुक में लिख लीजिए, कहीं पे अगर आ गया तो कोई परेशान ना होना। ड्यू बेसिस कह दे, मर्केंटाइल कह दे, या फिर एक्रूअल कह दे, दोनों का मीनिंग, तीनों का मीनिंग सेम होता है। लेकिन जो आपका कैश बेसिस ऑफ अकाउंटिंग है, कहता है कि recording transaction by which revenue, cost, asset, liability are reflected in the account for the period in which the actual receipt और एक्चुअल पेमेंट आर मेड। जिस साल आपने रिसीव किया या जिस साल पे किया मेरे बच्चे, उतने उतने की ही अकाउंटिंग होती है। इसका बहुत डिटेल आपको नहीं पढ़ना, बस आपको थ्योरी में थोड़ा सा उन्होंने दिया हुआ है, बाकी पूरी जो अकाउंटिंग है आपको एक्रूअल बेसिस पे ही आप इधर सीखा है, आगे भी करते चलेंगे। ये कैश बेसिस आपको सिर्फ थ्योरी के लिए जानना है, बट मैंने प्रैक्टिकली समझा दिया, कहीं आपको दिक्कत ना हो। और तीसरा हमारा क्या है जी, मिक्स्ड या फिर हाइब्रिड सिस्टम ऑफ अकाउंटिंग। इस मिक्स्ड या हाइब्रिड में क्या होता है कि जो हमारे इनकम होते हैं ना, रेवेन्यू आपका, उनको तो हम रिकॉग्नाइज करते हैं आपका कैश बेसिस पे, मतलब हम रेवेन्यू अपना वही मानेंगे जो कैश हमारे पास आया है, लेकिन एक्सपेंसेज का जो रिकॉग्निशन होता है वो होता है एक्रूअल बेसिस पे। दोनों का मिक्सचर, मिक्सचर आपका। तो ये एग्जाम में आपका एक तरीके से वन मार्क का क्वेश्चन बन गया। मान लो आ जाए कि हाइब्रिड या मिक्स में आपका जो रेवेन्यू इनकम कह दे या रेवेन्यू कह दे, कुछ भी, ये इनकम या रेवेन्यू रिकॉग्नाइज होते हैं कौन से बेसिस पे, तो हम क्या बोलेंगे, कैश बेसिस पे। बट एक्सपेंसेज किस पे जी, एक्रूअल बेसिस पे। इसका मतलब कि आपके पास अगर मान लो यहाँ पे आ जाए, थर्ड लिखिए आप यहाँ पे सॉल्यूशन में थर्ड, यहाँ पे थर्ड, अगर आप हाइब्रिड, अगर आप हाइब्रिड सिस्टम ऑफ अकाउंटिंग को फॉलो करते हैं, सिस्टम ऑफ अकाउंटिंग को, तो मेरे बच्चे उस केस में हम सेल्स कौन सा लेंगे जी, सेल्स लेंगे आपका, चाहे वो कैश पे हो चाहे क्रेडिट पे हो, माफ कीजिए, सेल्स रेवेन्यू लेते हैं हम कौन सा, आपका कैश बेसिस पे। तो सेल्स में हमारे पास क्या निकल के आएगा, सेल्स में हमारे पास आ जाएगा एक तो आपका कैश सेल्स, एक हमारे पास आ जाएगा कैश सेल्स, और एक हमारे पास आ जाएगा यहाँ पे कलेक्शन फ्रॉम डेटर्स आपका, कलेक्शन फ्रॉम डेटर्स, है ना, ये हमारा आपका सेल्स में अमाउंट निकल के आ जाएगा। तो कैश सेल्स में आपका फाइव लैक्स रुपीज़ का अमाउंट हो गया, फाइव लैक्स रुपीज़ का, और कलेक्शन में कितना हो गया जी, three lakh twenty thousand, three twenty. यानी कि रेवेन्यू जो हमारे पास आएंगे, रेवेन्यू यानी कि एट लाख ट्वेंटी थाउजेंड, ये तो कैश बेसिस पे आएगा, लेकिन एक्सपेंसेस जो हमारे पास होते हैं, एक्सपेंसेस जिसमें कि आपका एक्सपेंसेस में परचेजेज आपका हो गया, वो कौन सा आएगा जी, एक कैश वाला क्रेडिट पे, कैश और क्रेडिट मतलब कि एक्रूअल बेसिस पे आपका। तो कैश परचेज हमारा कितना था, कैश परचेज, और कैश परचेज था आपका थ्री फिफ्टी और क्रेडिट आपका वन ट्वेंटी, थ्री फिफ्टी, थ्री फिफ्टी और यहाँ पे आपका वन ट्वेंटी। तो ये अमाउंट आपका टोटल कितना हो गया, फोर सेवेंटी का अमाउंट, फोर सेवेंटी। और इवन जो आप रेंट यानी कि जितने भी एक्सपेंसेस लेंगे, चाहे वो पेड हो गया हो चाहे वो आउटस्टैंडिंग हो, बस करंट ईयर का आपका होना चाहिए। तो रेंट आपने पे किया था फिफ्टी थाउजेंड और आपका आउटस्टैंडिंग है ट्वेंटी थाउजेंड, तो टोटल अमाउंट मिलके कितना हो गया, सेवेंटी थाउजेंड का अमाउंट, सेवेंटी थाउजेंड। मुझे बताओ जरा कि एट ट्वेंटी में अगर हम माइनस करते हैं एट लाख ट्वेंटी थाउजेंड में से फोर सेवेंटी का अमाउंट और माइनस आपका सेवेंटी थाउजेंड, तो आपका two lakh and eighty thousand का अमाउंट निकल के आया, टू एट्टी का अमाउंट। ये आपका प्रॉफिट हो गया on hybrid system of accounting आपका। तो फिर बच्चे एक्रूअल में सब कुछ ड्यू बेसिस पे, कैश में सब कुछ कैश पे, यहाँ पे हाइब्रिड में ध्यान रखना कि रेवेन्यू हम लोग लेते हैं कैश बेसिस पे, बट एक्सपेंसेस लेते हैं एक्रूअल यानी कि ड्यू बेसिस पे, एंड प्रॉफिट निकल के आ गया। तीनों का प्रॉफिट हमने निकाल दिया, तीनों का। सर ये उल्टा नहीं हो सकता कि सेल्स को हमने ले लिया एक्रूअल पे? नहीं बदमाश, जो रूल है वही फॉलो करो ना। और ये कौन से लोग फॉलो करते हैं कौन से नहीं, वो आगे का विषय है। फाउंडेशन लेवल में आपको इतना डिटेल में नहीं पढ़ना, जितनी बातें मैंने बताई बस वही पढ़ना है, उतना ही, उतना भी नहीं पढ़ना, बट वो भी मैंने प्रैक्टिकली आपको समझा दिया। कोई डाउट इसके अंदर में नहीं सर। तो हमने क्या किया, आपको यहाँ पे बेसिस ऑफ अकाउंटिंग भी हमने यहाँ पे कंप्लीट किया, इसमें कोई डाउट ना। आइए अब हम आगे, इसके बाद आपका procedural aspects of accounting. Procedure aspects of accounting का मतलब होता है कि क्या प्रोसीजर हम फॉलो करते हैं अकाउंटिंग में, हम करते क्या है एक्चुअली, आपका करते क्या है। हमने अभी तक अकाउंटिंग में क्या क्या सीखा, अकाउंटिंग का एक तो मीनिंग सीखा मेरे बच्चे, अकाउंटिंग का हमने सीखा कि ऑब्जेक्टिव क्या होते हैं आपके, अकाउंटिंग के हमने फंक्शंस जो हम बड़े होकर जब चार्टर्ड अकाउंटेंट बन जाएंगे तो हमें जो अकाउंटिंग में करना होगा उनके बारे में सीखा। हमने सब फील्ड ऑफ अकाउंटिंग देखा, सब फील्ड क्या होते हैं, हमने बेसिस ऑफ अकाउंटिंग देखा, और अब हमारे प्रोसीजर एस्पेक्ट्स ऑफ अकाउंटिंग, इसके बीच में हमने बुककीपिंग और अकाउंटिंग के बीच में डिफरेंसेस क्या होता है वो भी समझने की कोशिश की है। एक बुककीपिंग का डेफिनेशन दिया था, मैं भूल गया वो किसके मुताबिक था, कार्टर के मुताबिक था। ये सारी बातें आपको दिमाग में रखनी पड़ेंगी। हमारा इंस्टीट्यूट मेरे बच्चे बहुत अच्छे से क्वेश्चन बनाता है, लेकिन उन क्वेश्चन का आंसर वही बच्चा दे पाएगा जो कि प्रॉपर तरीके से वो अकाउंटिंग को समझ के पढ़ के जाएगा। रट्टाफिकेशन नहीं चलेगा, आप आज रटोगे कल भूल जाओगे, लेकिन जो चीज़ आज समझ जाओगे वो कभी नहीं भूलोगे। बस यही बात ध्यान रखना। आइए।
प्रोसीजरल एस्पेक्ट्स मतलब क्या प्रोसीजर फॉलो करना होता है अकाउंटिंग में जी, तो दो है मेरे बच्चे, एक आपका फाइनेंशियल इंफॉर्मेशन को जनरेट करना और फिर उसको यूज करना, है ना। आप देखो ना, हम लोग क्या करते हैं, पहले डेटा को जनरेट करते हैं, वो trading account, profit loss, balance sheet, cash flow भी पढ़ेंगे, रेशियो, बहुत सारी चीज़ें अभी आपको पढ़ना है, आप पढ़ते आ, आ रहे हैं। उससे क्या होता है कि फाइनेंशियल इंफॉर्मेशन हम जनरेट करते हैं और फिर उसको हम यूज करते हैं मेरे बच्चे, फिर हम उसको क्या करते हैं, यूज करते हैं एनालिसिस में, इंटरप्रिटेशन में। डिफरेंट टाइप के लोग होते हैं जिनको डिफरेंट टाइप ऑफ इंफॉर्मेशन चाहिए, उनके पास वो पहुंचाते हैं। जैसे कि कंपनी के जो इन्वेस्टर्स वो चाहते हैं कि जानना चाहते हैं यार कंपनी क्या प्रॉफिट कमाई, क्या लॉस कमाई, तो प्रॉफिट के बारे में हम उनको बताते हैं। जो आपका, अ, मान लो कोई लॉस मेकिंग कंपनी, अ, सॉरी, अ, मान लो कि जो कंपनी का ऑनर है वो देखना चाहता है कि कंपनी का, अ, क्या परफॉर्मेंस हो रहा है, क्या परफॉर्म कर रही है, क्या पोजीशन आपका है। तो इन शॉर्ट की जो प्रोसीजर एस्पेक्ट में हमें क्या बताना है कि जो इन्फॉर्मेशन हमने जनरेट किया है उसको जितने सारे यूजर्स हैं जो भी हमारे इंफॉर्मेशन को यूज करना चाहता है उसको प्रॉपर तरीके से वहां पे पहुंचाना, ठीक है ना। तो अब जनरेटिंग फाइनेंशियल इंफॉर्मेशन में क्या होगा, ये हम ऑलरेडी कर चुके हैं। हम अब देखो दो प्रोसीजर एस्पेक्ट्स हुआ, एक जनरेटिंग, दूसरा यूजिंग। जनरेटिंग इंफॉर्मेशन को जनरेट करने में हम क्या-क्या करते हैं, हम क्या-क्या करते हैं, तो वही बात बच्चे, recording, classifying, summarising, analysis and interpretation आपका जो मैं ऑलरेडी बता चुका हूं, एंड then आपका कम्युनिकेटिंग, इसको कम्युनिकेट करना, मतलब कि जो डेटा रिकॉर्ड किया हमने उसको क्लासीफाई किया लेजर में, समराइज किया जो कि trial balance, trading, profit loss में किया, उसका एनालिसिस किया मेरे बच्चे। एनालिसिस करने के लिए हम कैश फ्लो बनाते हैं, डिफरेंट टाइप्स ऑफ रेशियो जो होते हैं वो आपका किया जाता है, और भी बहुत सारी चीज़ें जो आगे पढ़ेंगे, और उसको इंटरप्रेट करना, इंटरप्रेट मतलब कि सिंपल लैंग्वेज में कन्वर्ट करना। आपने जो एनालिसिस किया वो आपका अकाउंटिंग लैंग्वेज में है, लेकिन जो यूजर्स हैं जो उसको यूज करना चाहते हैं वो दे आर नॉट अकाउंटिंग का मास्टर, तो उनका, उनके लिए सिंपल लैंग्वेज में इंटरप्रेट करना, क्या घाटा क्या फायदा, क्या ठीक दिख रहा है क्या खराब दिख रहा है, सब कुछ उसको, और फिर उसको क्या करना जी, कम्युनिकेट करना, यानी कि जो उसके यूजर्स हैं उनके पास क्या करना, पहुंचाना। अब हमने कम्युनिकेट, हमने पहुंचा दिया, उसके बाद क्या होता है जी, अब यूजिंग, जितने भी यूजर्स हैं वो अपने अपने पर्पस के लिए क्या करते हैं, उसको यूज करते हैं, है ना। बहुत बहुत तरीके के लोग होते हैं जो आपकी कंपनी के डेटा को जानना चाहते हैं कि क्या कंपनी कैसा परफॉर्म कर रही है, क्या पोजीशन है।
जैसे कि इन्वेस्टर्स हो गए, वो जानना चाहते हैं कि भैया हमारा पैसा कितना सेफ है। जो कर्ज दिए हैं, लायबिलिटी जो लेंडर्स हैं, वो देखना चाहते हैं कि भैया हमें इंटरेस्ट, हमारा पैसा वापस हो पाएगा कि नहीं हो पाएगा। कंपनी के जो एम्प्लॉय है वो भी जानना चाहते हैं कि भैया हमें बोनस मिलेगा कि नहीं मिलेगा। गवर्नमेंट भी जानना चाहती है कि भैया हमारा टैक्स कितना बनेगा, है ना। मतलब डिफरेंट टाइप ऑफ जो लोग हैं उनके पास उसको कम्युनिकेट करना, ये खत्म हो गया पहले वाले में। हम लोग क्या पढ़ रहे हैं, प्रोसीजर एस्पेक्ट्स। तो प्रोसीजर एस्पेक्ट्स में पहला क्या होता है, इंफॉर्मेशन को जनरेट करना और, और उसको कम्युनिकेट कर देना। ना कम्युनिकेट करने के बाद जिनको जिनको हमने कम्युनिकेट किया वो उसको यूज करें अपने डिफरेंट पर्पस के लिए, है ना, वहाँ चला गया। जो मैनेजमेंट है वो यूज करेगा आगे के प्लानिंग सब काम के लिए। तो वो बातें आपको यहाँ बताई गई है। कहता है यूजिंग में users not only include proprietor और owner but also include investor, employee, lender, suppliers, government, customer and public at large. सभी को, सभी यूजर्स होते हैं। Accounting data is more useful if it stresses more on economic substance rather than technical form. मतलब कि इकोनॉमिक सब्सटेंस, वो पैसे के बारे में, कंपनी का परफॉर्मेंस के बारे में जो जितना अच्छा बताता है उतना ज़्यादा फायदेमंद होता है, है ना। Information is useless and meaningless unless it is relevant and material. जब वो रेलिवेंट होगा तभी आप क्या करोगे, वो आपका यूज हो पाएगा। और रेलिवेंट ये डिसाइड करेगा कि किसके लिए हम इंफॉर्मेशन मांग रहे हैं। अब देखो ना, यूजर्स कौन कौन से होते हैं, यहाँ पे एग्जाम में आपका आ सकता है कि यूजर्स ऑफ अकाउंटिंग इंफॉर्मेशन कौन कौन है। तो इन्वेस्टर्स, जिन्होंने कंपनी में पैसा इन्वेस्ट किया है, वो जानना चाहते हैं कि हमारा इन्वेस्टमेंट कितना सेफ है, इन्वेस्टमेंट को अभी अपने पास रखें या उसको बेच दें। एम्प्लॉय जो कि जानना चाहते हैं कि कंपनी में आपका जो उनका क्या ग्रोथ हो रहा है, कंपनी अगर ग्रो कर रही है तो हमारा भी सैलरी ग्रो करेगा, नहीं ग्रो करेगी तो नहीं ग्रो करेगा तो फिर कहीं और चले जाएंगे, बोनस मिलेगा कि नहीं मिलेगा, हम कितने सिक्योर्ड है, हम कितने सेफ है, वो जानना चाहते हैं ना बच्चे, तो कंपनी के परफॉर्मेंस से जान पाते हैं। लेंडर जिन्होंने कर्ज दिया है वो जानना चाहते हैं कि क्या हमारा जो प्रिंसिपल और इंटरेस्ट का अमाउंट वो पैसा टाइम पर रिपे हो पाएगा कि नहीं हो पाएगा। जो सप्लायर्स हैं, जो क्रेडिटर है, वो जानना चाहते हैं कि जो हमने कर्ज कंपनी को दिया है वो टाइम पे हमारा पेमेंट हो जाएगा कि नहीं हो जाएगा, वो भी इंफॉर्मेशन जानना चाहते हैं। कस्टमर्स जानना चाहते हैं कि यार कंपनी जो अभी का है वो आपका कितना स्टेबल है। अब जैसे मान लो एक कंपनी, एक, एक आपने सुना होगा आज से कुछ समय पहले पेटीएम का एक मार्केट में न्यूज आया था बच्चे कि वो इंसॉल्वेंट होने वाली है, है ना, मतलब कि उसका वो स्थिति खराब हो रहा है, सुनने में आया था, रूमर्स उठा था मार्केट में। तो उस केस में कई लोगों ने क्या किया, पैसा निकालना शुरू कर दिया। तो ये कंपनी सेफ है नहीं है, सॉल्वेंट है नहीं है, ये इंफॉर्मेशन कौन देगा, अकाउंटिंग देगा। और इसी अकाउंटिंग को यूजर्स आपका देखते हैं कि भैया हम कितना उस के लिए स्टेबल है, वो प्रोडक्ट हमें कब तक मिलेगा, वो प्रोडक्ट यूज करना भी कि नहीं करना आपका, कहीं ऐसे तो पेटीएम से शिफ्ट होकर किसी और हम आपका ऐप पे चले जाएं, तो ये सारी बातें। उसके बाद गवर्नमेंट जानना चाहती है क्योंकि उनको टैक्स की रिक्वायरमेंट होती है, तो टैक्स कितना कलेक्ट करना, टैक्स रेट क्या होना चाहिए, फ्यूचर में टैक्स पॉलिसी क्या बनना चाहिए, उनके लिए उनको भी इंफॉर्मेशन देखना होता है। पब्लिक जिसके लिए आप जा, पब्लिक वो जो कि पब्लिक एट लार्ज, अब उनके लिए सोसाइटी, कंपनी क्या काम कर रही है, कहीं वो कंपनी, ऐसा तो नहीं कि कंपनी तो फ़ायदा कमा रही है बट हमारे इन्वायरमेंट को लॉस हो रहा है, हमारे बच्चों को लॉस होगा क्योंकि वो जो पोल्यूटेड, पोल्यूटेड वाटर कर रही है उससे हमें कोई दिक्कत होगी, है ना बच्चे। तो सभी जानना चाहेंगे, मैनेजमेंट तो नो डाउट कि जानना ही चाहेगा क्योंकि जितने भी डिसीजंस लेने हैं उन्हीं को लेने हैं। ये सभी को, ये सभी क्या होते हैं, they are the users. Exam में आ जाए यूजर्स तो आपको क्या करना है, इन सारे के बारे में लिखना है। और एक चीज़ मैं बता दूं, हमेशा के लिए ध्यान रखना, ये जितने भी यूजर्स हैं ना मेरे बच्चे, investor, employee, government, lender, suppliers, आपका मैनेजमेंट, ये कंपनी के जितने भी, जितने भी यूजर्स हैं, they are collectively called stakeholder. ये, ये एग्जाम में पूछे चाहे ना पूछे, लेकिन हमेशा के लिए आपको ध्यान रखेंगे, स्टेक होल्डर का मतलब क्या होता है जी, दे ऑल आर कलेक्टिवली, मतलब जितने भी यूजर्स होते हैं उन सबको कलेक्टिवली हम क्या बोलते हैं, स्टेक होल्डर। स्टेक होल्डर मैंने ये दे दिया है कि भैया याद रखना कि they all above are collectively called stakeholder, याद रहेगी बात आपका ये सर। अब आ जाओ मेरे बच्चे, कुछ बातें जो आपको जानना बहुत जरूरी है, क्योंकि अब देखो ना, आपके फाउंडेशन में अकाउंट्स तो पढ़ाते ही पढ़ाते हैं, आपको पढ़ाया जाता है इकोनॉमिक्स। मैं भी जब छोटा बच्चा था आपके जैसा दिखता था, मैं सोचा था कि यार इकोनॉमिक्स का क्या यूज है, आखिर हमें इकोनॉमिक्स क्यों पढ़ाया जा रहा है, इकोनॉमिक्स का मतलब अकाउंटिंग में क्या यूज है। लेकिन मेरे बच्चे आज हमें पता चल रहा है अपनी कंपनी में भी, और जब हम किसी कंपनी में काम करते थे तब भी हमें ध्यान आया कि इसका बहुत बड़ा यूज है। <coughs> इकोनॉमिक्स में पढ़ते हो यार डिमांड बढ़ गया तो प्राइस कम हो गया, प्राइस बढ़ गया तो डिमांड कम हो गया, प्राइस घट गया तो डिमांड बढ़ गया, ये तो आपका इकोनॉमिक्स सिखाता है। सप्लाई, लॉ ऑफ सप्लाई था, पता नहीं क्या क्या आपने पढ़ा था, लेकिन ये हम लोग यूज करते हैं अपने अकाउंटिंग में, डिसीजन मेकिंग्स में। इसका क्योंकि accounting is called the decision making, आपका इंटरप्रिटेशन एनालिसिस ऑफ डेटा, तो ये डेटा का एनालिसिस में, इंटरप्रिटेशन में बहुत यूज करता है मेरे बच्चे। तो इकोनॉमिक्स जो आप पढ़ते हैं ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है आपको डेटा को कलेक्ट करने के, कंज्यूमर्स बिहेवियर को जानने के बारे में, ताकि उसके बेसिस पे आप आगे डिसीजन ले पाए, है ना। ये हम देख रहे हैं कि क्या रिलेशन है अकाउंटिंग का विथ अदर डिसिप्लिन आपका। वही कह रहा है economics tells how scarce resources are utilise effectively, for that it is required to analyse the data of resources. Accounting provides major database for the same purpose. आपका अकाउंटिंग से डेटा आता है और उस डेटा से आपको पता चलता है कि यार हमारे पास इतने रिसोर्सेज हैं, इस रिसोर्स को हमें इस तरीके से यूज करना है, इतना हमें यूज करना है, यहाँ पे पैसा लगाना है, यहाँ पे पैसा निकालना है। लिमिटेड रिसोर्सेज है ना, तो लिमिटेड रिसोर्सेज का यूज कैसा करना हमें इकोनॉमिक्स सिखाता है। और इकोनॉमिक्स को उस बेस को लाने के लिए, उसको सीखने के लिए हमें क्या डेटा चाहिए, डेटा में कौन देगा, अकाउंटिंग देगा कंपनी को लेकर, इसका यूज है आपका अकाउंटिंग। एंड दूसरा स्टैट्स आपका बहुत यूज है मेरे बच्चे। आपके, आप मैथमेटिक्स पढ़ते हैं, स्टैट्स पढ़ते हैं, ट्रेंड एनालिसिस आपका है, प्रोबेबिलिटीज है आपके, है ना, आपके कई मतलब कई तरीके के चैप्टर्स है, कई थ्योरी, मीन, मीडियन, मोड, ये सब पढ़ते हैं, डिस्पर्शन पढ़ते हैं। ये सब कुछ क्या करते हैं कि अकाउंटिंग से जो डेटा मिलता है बिजनेस का, बिजनेस का डेटा, उसको हम स्टेट्स में फिक्स करके हम क्या करते हैं, उसका एनालिसिस करते हैं मेरे बच्चे, फोरकास्टिंग करते हैं, हम फ्यूचर के बारे में एक्सपेक्ट करते हैं क्या प्रोबेबिलिटी होगा, कैसे कैसे काम चलेगा, और हमारा काम निकल के आता है। तो एक्चुअली यहाँ पे आपको बस बताया गया है कि अगर आप फाउंडेशन लेवल में भी इकोनॉमिक्स पढ़ रहे हैं, मैथमेटिक्स पढ़ रहे हैं, तो ये मत सोचना कि इसका कोई यूज नहीं होगा। फाइनल में आके सब आपका इंटरलिंक्ड, इवन अब तो इंटर में भी, इंटर में आपका एफएम के साथ इकोनॉमिक्स को ऐड किया गया है, क्योंकि वहाँ पे कंटेंट है, वहाँ पे यूज आपका होगा। तो अकाउंटिंग स्टेट्स का भी आपका यूज होता है, अकाउंटिंग मैथमेटिक्स का भी यूज होगा, क्योंकि मैथमेटिक्स क्या करता है जी, डिफरेंट टाइप्स ऑफ कैलकुलेशन में आपको हेल्प करता है, वो आपका इंटरेस्ट, एन्युटी सब निकालना, तो ये सारा कुछ। अकाउंटिंग एंड लॉज, ये तो पहले ही बता चुका हूँ कि जो जब आप अकाउंटिंग करते हो, जब आप डिसीजंस मेकिंग करते हो, तो वहाँ पे आपको लॉ को ध्यान में रखते हुए, पता नहीं कितने आपके लॉ है हमारे देश में जो चल रहे हैं, इंडियन कॉन्ट्रैक्ट एक्ट है, पार्टनरशिप एक्ट है, ईएसआई एक्ट है, पीएफ एक्ट है, लेबर लॉ है, ये वो बहुत सारे लॉज है मेरे बच्चे। तो आपको जब अकाउंटिंग करना है, कोई डिसीजन मेकिंग करना है, तो आपको सारे लॉज जितने होते हैं उन सबको आपको क्या करना होता है, ध्यान में रखना पड़ता है, ठीक है ना। तो आप इसको पढ़ जाएंगे, मुझे बात कंफर्म है, हंड्रेड परसेंट आपको समझ में आ जाएगा, कुछ भी दिक्कत नहीं है। अकाउंटिंग एंड मैनेजमेंट का तो दूर दूर तक रिश्ता है, आपको पता चल चुका है, क्योंकि अकाउंटिंग ही आपका क्या करता है, जो डेटा देगा उस पर हम क्या करेंगे जी, आगे का डिसीजन मेकिंग प्रोसेस करेंगे। मैनेजमेंट डिसीजंस कैसे लेगा, अकाउंटिंग जो हमें डेटा दिया हुआ है, है ना। तो ये अभी आपस में क्या है, इंटरलिंक्ड है। तो ये सारी बातें यहाँ पे जो आपके निकल के आते हैं, ये हम लोगों ने सीख लिया है। अब हमारे पास एक पॉइंट निकल के आता है यहाँ पे क्या जी, लिमिटेशंस ऑफ अकाउंटिंग। अकाउंटिंग के लिमिटेशंस क्या है? लिमिटेशंस ऑफ अकाउंटिंग का मतलब होता है कि आखिर क्या अकाउंटिंग में कुछ खामियां भी हैं, क्या कुछ कमियां भी हैं? ऑब्वियस बात है, जिसमें अच्छाई होगा उसमें कुछ कमियां भी होगी, हंड्रेड परसेंट थोड़े ही सब कुछ सही होगा। अब देखो इसमें खामियां क्या बताते हैं। अकाउंटिंग हम किसका कर रहे हैं? पास्ट डेटा का, है ना बच्चे। आज अगर हमने मान लो कि हमने आज प्रॉफिट लॉस अकाउंट निकाला, प्रॉफिट लॉस बनाया, बैलेंस शीट बनाया, तो जो प्रॉफिट लॉस बैलेंस शीट बन रहा है वो पास्ट डेटा का बन रहा है ना, फ्यूचर डेटा का थोड़ा ही बन रहा है ना, बन सकता है। अरे जो फ्यूचर अभी होने वाला है हम, हम उसको, उसका कैसे अकाउंटिंग कर सकते हैं? तो ये कहने का मतलब है कि लिमिटेशन मतलब सिर्फ खामियां नहीं होता, दायरा भी होता बच्चे। लिमिटेशन दायरा कि भैया हम फ्यूचर को रिकॉर्ड नहीं कर सकते, हम सिर्फ पास्ट को रिकॉर्ड कर सकते हैं, पहला। हम दूसरा लिमिटेशन की पास्ट को देखकर, पास्ट को देखकर मेरे बच्चे फ्यूचर को एक्सपेक्ट करना इतना आसान नहीं होता। हमने कहा था कि आपका अकाउंटिंग में फोरकास्टिंग करना होता है, फ्यूचर को एक्सपेक्ट करना होता है, फ्यूचर में ये करना है, ऐसे करना है। बट जो फ्यूचर को आप एक्सपेक्ट कर रहे हो, जो बजट बना रहे हो, वो एग्जैक्ट थोड़ा ही हो सकता है।
हमने पास्ट में इतना परफॉर्म किया, हमने बोला कि ठीक है जी अगर ये परफॉर्म हुआ तो आगे भी ऐसा होगा, एग्जैक्ट थोड़े हो सकता है, कुछ भी चेंजेस हो सकते हैं, ये भी खामियाँ हैं। अकाउंटिंग में हमें कई तरीके के एस्टिमेट्स लगाने होते हैं, जैसे कि डेप्रिसिएशन चार्ज करना वो एक, एक एस्टिमेट है, एग्जैक्ट थोड़े ही हमारा। प्रोविजन हमें बनाने हैं जी, प्रोविजन फॉर बैड डेट्स बनाते हैं, प्रोविजन फॉर टैक्सेशन बनाते हैं, सभी कुछ क्या एस्टिमेट है। तो जो एस्टिमेट है वो गलत भी हो सकता है, वो एग्जैक्ट हमेशा थोड़ा ही होगा, ये भी क्या एक लिमिटेशन है। अकाउंटिंग में आपका बायसनेस आ सकता है, बायस्ड हो सकता है। अब मैं अपने फर्म की अकाउंटिंग जो है, मैं चाहता हूं कि यार गवर्नमेंट से जितना प्रॉफिट कमा रहा हूं सारा प्रॉफिट गवर्नमेंट को ना बताऊं, तो मैं पता क्या करता हूं, मतलब क्या करते हैं ऐसे लोग, वो प्रॉफिट को आपका डाउन, अ, सुप्रेस कर देते हैं, मतलब कि कम दिखाते हैं। अगर किसी को प्रॉफिट ज़्यादा दिखाना, क्योंकि हमें लोन लेना है मार्केट से, ब्रांडिंग दिखाना है, तो क्या करते हैं, कम प्रॉफिट कमाते तब भी ज़्यादा दिखा देते हैं। तो ये बायस्ड है आपका, मतलब कि हम अकाउंटिंग के अंदर में जो डेटा जाए वो लोग जनरली चेंज करके उसको आपका क्या करते हैं, मैनिपुलेट कर देते हैं, ये भी खामियां हैं, है ना। तो आप देखो ना इसमें क्या-क्या निकल के आएगा आपका अकाउंटिंग में। अगर आपका लिमिटेशंस की बात करें तो accounting can not reflect loyalty and skill of person, ये तो बहुत बड़ी खामी है। हम अकाउंटिंग में उन्हीं बातों को रिकॉर्ड कर पा रहे हैं मेरे बच्चे जो, जो मनी के टर्म में मेजर हो सकते हैं। लेकिन एक एम्प्लॉय, कौन सा एम्प्लॉय लॉयल है, स्किल्ड है, दूसरा एम्प्लॉय लॉयल नहीं है, स्किल्ड नहीं है, हम इसको तो रिकॉर्ड ही नहीं कर सकते because they can not be measure in terms of money. तो only those things which can be measure in terms of money they are only record in the accounts आपका। तो इसका मतलब कि जो स्किल्ड, अ, लेबर है, एक अनस्किल्ड लेबर है, लॉयल है कि नहीं है, इसके रिकॉर्डिंग अकाउंटिंग नहीं कर सकता। अकाउंटिंग कभी भी आपको फ्यूचर के बारे में नहीं कर सकता, है ना। It never tells about the, uh, future of the enterprise. ये सिर्फ और सिर्फ क्या करता है, पास्ट इवेंट जो हुए ना उन्हीं को रिकॉर्ड करने का काम करता है। ये mostly ignores changes in money factor like inflation. पिछले साल हमने कहा कि हमने 10 लैक्स का प्रॉफिट कमाया था और इस कहते हैं कि इस पर हमने 11 लैक्स का प्रॉफिट कमाया, तो यार हम तो बढ़ गए, अच्छा कमाया हमने। लेकिन मेरे बच्चे पिछले साल इस बार महँगाई भी तो बढ़ी है। अब महँगाई का जो चेंज है वो तो अकाउंटिंग रिकॉर्ड नहीं करता, इन्फ्लेशन की अकाउंटिंग यहाँ पे नहीं होती है। दो हमारा जो इंस्टीट्यूट है हमारा icai, इवन वर्ल्ड लेवल पे मेरे बच्चे इन्फ्लेशन की अकाउंटिंग अब शुरू करने की कोशिश की जा रही है, बट फिलहाल अभी तक तो लिमिटेशन है ना, क्योंकि आपने पिछले साल से कह दिया कि 1 लाख रुपए ज़्यादा कमाया, बट इन्फ्लेशन जो हुआ वो तो रिकॉर्ड नहीं हुआ। ये भी इसका क्या है, एक लिमिटेशन आपका है। In some occasions accounting principle conflict with each other. ओहो, ये तो बहुत बड़ा दिक्कत। अभी मैं अगले क्लास में आपको अगले चैप्टर में पढ़ाऊंगा कि अकाउंटिंग प्रिंसिपल्स जो है ना, सिद्धांत जिस पे अकाउंटिंग हमारा टिका हुआ, वही आपस में कन्फ्लिक्ट करते रहते हैं।
एक, एक, एक प्रिंसिपल है अकाउंटिंग फॉर फुल डिस्क्लोजर, वो कहता है कि सब कुछ डिस्क्लोज करो, सब कुछ डिस्क्लोज करो। और एक प्रिंसिपल है कहता है कि मटेरियलिटी को फॉलो करो, मतलब जो सब कुछ डिस्क्लोज नहीं करना आपको, जो इंपॉर्टेंट है उसको डिस्क्लोज करो, जो इंपॉर्टेंट नहीं है उसको क्या करो, क्लब करके दिखा दो। तो मेरे बच्चे यहाँ पे कई सारे ऐसे प्रिंसिपल है जो आपस में कन्फ्लिक्ट करते हैं, इस पे भी हमें काम करना होगा, हमें इसको ओवरकम करना होगा। फिलहाल लिमिटेशन के अंदर में हम पढ़ रहे हैं। Some accounting estimates require personal judgement, जैसे कि प्रोविजन फॉर डाउटफुल डेट्स बनाना है, मेथड्स ऑफ डेप्रिसिएशन क्या होगा, टेंजिबल एसेट्स को हम कितना राइट ऑफ करें, इंटेंजिबल को, यहाँ पर्सनल जजमेंट की रिक्वायरमेंट होती है। पर्सनल जजमेंट का मतलब कि लोग टू लोग डिपेंड करता है। मेरा मन कुछ आ, लगता है कि भैया मैं तो डेप्रिसिएशन एस एल एम से चार्ज करूंगा, मैं चार्ज कर सकता हूँ। एक कंपनी को लगता है कि डब्ल्यू डी बी से चार्ज करें, वो चार्ज कर सकते हैं। तो मतलब यहाँ पर्सनल जजमेंट है। प्रोविजन फॉर वारंटी कितना बनाना है, प्रोविजन फॉर टैक्स कितना बनाना है, प्रोविजन फॉर डाउटफुल डेट्स कितना बनाना है, वो पर्सनल जजमेंट पे होता है कि भैया हम क्या चाहते हैं, मैनेजमेंट क्या चाहती है, वो फाइनेंस मैनेजर क्या चाहता है, वो एग्जैक्ट नहीं है। और जब एग्जैक्ट नहीं है, कुछ चेंजेज हो सकता तो खामी हुआ ना बच्चे, लिमिटेशंस हुआ ना, वही बात कह रहा आपका। Financial statement consider only those things which are which are in monetary terms, जो मनी के टर्म में मेजर कर सकते हो वही रिकॉर्ड करता है, जो मनी के टर्म में मेजर नहीं हो सकता उसको रिकॉर्ड नहीं कर सकता, ये भी एक खामी है। Different accounting policies for treatment of same item, ये तो इंक्रीज द प्रोबेबिलिटी ऑफ आपका मैनिपुलेशन, ये तो बहुत बड़ा दिक्कत है जो भी बता रहा था कि अकाउंटिंग करने के जैसे आप देखो ना, अब मैं कैसे बताऊं आपको, आ, एक ही आइटम्स का अकाउंटिंग करने के कई सारे तरीके, जैसे एक आपका जो जानते हो उसी के हिसाब से डेप्रिसिएशन की बात कर लो, मेथड्स का डेप्रिसिएशन, एक डेप्रिसिएशन चार्ज करने का मेथड एस एल एम होता है, एक डब्ल्यू डी बी होता है। तो हम कौन से मेथड को चार्ज करें वो डिपेंड करता है कि हम कितना प्रॉफिट दिखाना चाहते हैं, कितना कम दिखाना चाहते हैं, उसके ऊपर में आपका है ना। तो प्रॉब्लम यहाँ पे क्या होता है कि एक ही आइटम को ट्रीट करने के कई सारे आपके यहाँ पे मेथड से इसे मैनिपुलेशन के चांसेस बढ़ते हैं। ये सारे मेरे बच्चे क्या होगा आपका लिमिटेशंस में कवर होते हैं, लिमिटेशंस में। इस चैप्टर का एक एक थ्योरी आपके लिए इंपॉर्टेंट है और जितनी चीज़ें हम लोग क्लास में पढ़ रहे हैं उसके सिवा कुछ भी नहीं बनता, क्योंकि आपके इंस्टीट्यूट के स्टडी मैट का सब कुछ मैं कवर कर रहा हूँ, सब कुछ कवर कर रहा हूँ। बिल्कुल आंख बंद करके आप रिलाई करेंगे, आप क्लास के एंड होने के बाद ना इन सबको हाथ से लिख के प्रैक्टिस करेंगे। जो चीज़ें अगर एक बार हाथ से लिख लो ना आप प्रैक्टिस करते समय, वो हमेशा के लिए आपकी याद हो जाती है। अगर आप बोलोगे यार मुझे तो समझ में आ गया मैं क्यों लिखूंगा, तो मेरे बच्चे थ्योरी के जो क्वेश्चन एग्जाम में आते हैं वहाँ पे काम आपका खराब हो जाएगा। इसलिए प्रॉपर तरीके से हम उसको पढ़ेंगे तभी मजा आएगा। तो हमने आपको क्या क्या बताया जी लिमिटेशंस ऑफ अकाउंटिंग में। एक तो ये लॉयल्टी स्किल ऑफ पर्सनल, यानी कि लोगों का स्किल लॉयल्टी को रिकॉर्ड नहीं करता, फ्यूचर के बारे में कभी नहीं बताता, सिर्फ पास्ट इवेंट को रिकॉर्ड करता है, इन्फ्लेशन फैक्टर को आपका इग्नोर करता है यानी कि रिकॉर्ड नहीं कर पाता। कई सारे प्रिंसिपल आपस में कन्फ्लिक्ट करते हैं, ये भी दिक्कत है यहाँ पे। पर्सनल जजमेंट पे इन्वॉल्व करता है अकाउंटिंग, ये भी दिक्कत है यहाँ पे। सिर्फ उन्हीं को रिकॉर्ड करता है जो मनी के टर्म में मेजर हो सकते हैं, जिनका मनी के टर्म में मेजरमेंट नहीं हो सकता। जैसे दो मैनेजर आपस में झगड़ा कर गए, अब झगड़ा करने से नो डाउट कि कंपनी को लॉस हो रहा है क्योंकि दोनों काम ठीक से नहीं कर रहे हैं, बट इसको हम रिकॉर्ड नहीं कर सकते, they can not be recorded क्योंकि मनी के टर्म में मेजर नहीं कर सकते आप। और different accounting policies same item को इससे कि मैनिपुलेशन के चांसेस बढ़ते हैं। ये सारे मेरे बच्चे क्या है जी आपके यहाँ पे लिमिटेशंस निकल के आते हैं। कोई डाउट इसमें नहीं सर। अब आ जाइए यहाँ पे आपका role of accountant in the society. Accountant यहाँ पे कहना गलत होगा, मैं चार्टर्ड अकाउंटेंट की बात कर रहा हूँ, आपकी बात कर रहा हूँ कि हमारा क्या रोल है। आपका रोल तो बहुत बड़ा है मेरे बच्चे, आपका रोल तो बहुत बड़ा है कि अकाउंटिंग के अंदर में आपका क्या निकल के आएगा। एक बार आप इसको पढ़ लीजिए, फिर मैं आगे बढ़ता हूँ। एक बार खुद पढ़े आप यहाँ पे, बस role of accountant in the society को पढ़िए। हाँ जी बताइए, अब पढ़ लिया आपने। Role of accountant in the society क्या होता है मेरे बच्चे, मुझे पढ़ाने की जरूरत नहीं है, आप जानते हैं कि जितने भी प्रोफेशन हमारे देश के वर्ल्ड में है उसमें सबसे आपका बेस्ट में से बेस्ट एक हमारा है सीए का प्रोफेशन, यानी कि चार्टर्ड अकाउंटेंट का। तो वही बातें बताया जा रहा है कि there are few profession in the world having high esteem in the public eye, जिसमें कि हमारा अकाउंटिंग उसमें से एक है। ये बिजनेस को it helps business to see financial position and plan for the future, है ना। पोजीशन हमारा क्या है, फ्यूचर का हमारा प्लान क्या होगा, उसको बनाने में हेल्प करता है। ये हेल्प करता है मेरे बच्चे सोसाइटी को एजुकेट करने में, ट्रेनिंग देने में, एक्सपीरियंस शेयर करने में। आपका accountant help not only the matter of taxation, ये सिर्फ टैक्सेशन में काम नहीं करते। मैं आपको बता दूं, जब आप कल को, अ, सीए बन जाएंगे तो आपके पास बहुत सारे ऑप्शंस रहेंगे, टैक्स के ऊपर में काम करने का, कॉस्टिंग ऊपर में काम करने का, फाइनेंशियल मैनेजमेंट, फाइनेंस को मैनेज करने में, फाइनेंशियल अकाउंटिंग रहेगा। इसके साथ साथ आप कंसल्टेंसी सर्विस के अंदर में जा सकते हैं, कंसल्टेंट बन सकते हैं। जो बड़ी बड़ी कंपनियां हैं उनको कुछ समझ में नहीं आ रहा, आप उनको असिस्ट करेंगे। छोटी कंपनियां वो बड़ी नहीं हो पा रही हैं, आप उनको बड़ा होने में हेल्प करेंगे। कई कई सारी कंपनियों को नहीं समझ में आ रहा कि मेरे अंदर की कमी कैसे दूर होगी, उनको दूर करेंगे। बहुत सारे काम आप करने वाले हैं। तो accountant help not only in the matters of taxation, costing management, financial accounting, but also for the financial planning and policy, budgetary policy, even economics principle, ये सब बनाने में आप हेल्प करेंगे। Activities of accounting are not limited, बिल्कुल लिमिटेड नहीं बच्चे, एंडलेस है, अकाउंटिंग एंडलेस है। जहां तक आप सोच सकते हैं, जहां भी पैसा दिखेगा समझो कि वहां पे अकाउंटिंग है, वहां पे आप हो बस। एरिया ऑफ सर्विसेज, कहां कहां आपके सर्विसेज, मतलब क्या कहां कहां आप काम कर सकते हैं जी सीए बनने के बाद। तो maintenance of books of accounts, books of accounts को मेंटेन करने में, स्टैट्यूटरी ऑडिट जो आप करते हैं, हर एक कंपनी आज के टाइम पे मेरे बच्चे कंपलसरी है कि कंपनी को अपना ऑडिट कराना। ऑडिट का मतलब होता है अकाउंट्स को चेक कराना। कोई भी कंपनी अगर मान लो कि उन्होंने क्या किया कि अपना अकाउंट्स मेंटेन किया है और गवर्नमेंट के पास जाती है कि भैया हमने अकाउंट्स मेंटेन किया है देख लो, नहीं मानते वो, गवर्नमेंट नहीं मानती, हमारे देश की जो टैक्सेशन अथॉरिटी नहीं मानती। वो कहते हैं कि सीए के पास जाओ और सीए से यहाँ पे स्टैंप लगाओ, अगर सीए ने अपना स्टैंप मार दिया यानी कि ऑडिट कर लिया तो फिर हम मानेंगे कि आपने बिल्कुल सही किया। सोचो कितनी बड़ी रिस्पॉन्सिबिलिटी आपके पास है।
तो वो कंपनी मेरे बच्चे आपके पास आती है, पूरा अकाउंट्स चेक कराती है, आप उसको चेक करते हो, यानी कि आप ऑडिट करते हो, और फिर अगर सब कुछ सही होता है तो बोलते हो कि हाँ जी सही है, और फिर अपने स्टैंप मारते हो। तो ये भी तो आपका सर्विस है, ये भी तो आप काम करते हो, ये इसको बोलते हैं स्टैट्यूटरी ऑडिट, यानी कि कानून ने जो ऑडिट बोला वो करने के लिए, है ना। ये भी आपका, ये हमेशा एक सीए करता है। इंटरनल ऑडिट, कई सारी कंपनियां अपने इंटरनल सिस्टम को ठीक रखने के लिए, फाइनेंस ठीक से मैनेज हो रहा है कि नहीं हो रहा है, एम्प्लॉय ठीक से काम कर रहे हैं कि नहीं कर रहे हैं, कहीं कोई दिक्कत तो नहीं हो रहा, कोई पैसे की चोरी तो नहीं हो रही है, कॉस्ट ठीक से आपका इनकर्ड हो रहा है कि नहीं हो रहा है, इसके लिए एक ऑडिटर रखते हैं अंदर में। वो, वो स्टैट्यूटरी नहीं है, कानून नहीं बोला हुआ है, लेकिन कंपनियां खुद रखती है मेरे बच्चे, उसको बोलते हैं इंटरनल ऑडिटर। ये भी आपका सर्विस है, ये भी आप बनते हैं, ये भी आप करते हैं, तो इंटरनल ऑडिटर के रूप में आप काम करते हैं, ठीक है ना। इसके बाद आपका टैक्सेशन के अंदर में काम करते हैं, कम-, हर एक कंपनी का, इंडिविजुअल का, सबका टैक्स बताते हैं कितना आपका है, उनके प्लो-, प्रॉपर प्लानिंग पे काम करते हैं। मैनेजमेंट अकाउंटिंग एंड कंसल्टेंसी, मैंने कहा कि जब आप सीए बन के थोड़े से, थोड़े नहीं बहुत सारा एक्सपीरियंस आप ले लेते हैं, बुढ़े हो जाते हैं, एक्सपर्टीज आपके अंदर खूब भर जाता है, तो आप कंसल्टेंसी शुरू करते हैं और बड़ी-बड़ी कंपनियों को गाइड करते हैं, छोटी कंपनियों को बढ़ने में हेल्प करते हैं। बहुत तरह की कंसल्टेंसी होती है, आज बताऊंगा तो भी फ़ायदा नहीं हो पाएगा क्योंकि बहुत सारे काम निकल के आएंगे, आप इसको पढ़ेंगे ज़रूर, मैंने आपको समझा दिया है। फाइनेंशियल एडवाइस, लोग आपके पास आएंगे एडवाइस मांगने के लिए कि बताओ जी ये चीज़ खरीदूँ कि ना खरीदूँ, या बना लूँ, मैन्युफैक्चरिंग कर लूँ, क्या मेरा प्रॉफिट फॉल हो रहा है, उसका क्या रीज़न है, कैसे मैं एफिशिएंसी को बढ़ाऊं, मेरे बिजनेस की क्या वैल्यू है, पेंशन स्कीम डालूं कि ना डालूं, ये सभी आपके इन सब के लिए क्या होगा जी, आपके पास लोग आएंगे। और इसके बाद भी मेरे बच्चे सोचो कितने सारे काम हैं, कितने सारे काम। कई सारे बच्चे बोलते हैं सर सीए बनने के बाद जॉब मिलेगा क्या, क्या दिक्कत तो नहीं होगी? अरे इतने सारे फील्ड है, कहाँ कैसे वो बदमाश बच्चे हैं। इसके बाद भी सेक्रेटरियल वर्क में आप जा सकते हैं, शेयर रजिस्ट्रेशन वर्क में जा सकते हैं, कंपनी का फॉर्मेशन का आप काम करते हैं, कंपनी को लिक्विडेट, कंपनी बंद होगी तो भी आपको अपॉइंट करेगी कि लो मुझे बंद कर दो जी। आर्बिट्रेशन में, कॉस्ट अकाउंटिंग में, ये सारे फील्ड सब कुछ क्या है जी आपके लिए है, सारे आपके लिए, ठीक है ना। कोई डाउट इसमें नहीं सर। आइए अब मेरे बच्चे अगला टॉपिक है chartered accountant in the industry, यानी कि जो चार्टर्ड अकाउंटेंट है उनका इंडस्ट्री में क्या रोल है। देखो ये सब चीज़ें आप पढ़ जाएंगे, इसमें कुछ भी समझाने के लिए नहीं है, ये आपके लिए बताया गया है कि आप समझे कि एक्चुअली क्या करना है आपने। देखो इंडस्ट्री के अंदर में चाहते हैं कि जो इंडस्ट्री में जिसमें आप काम करोगे आप इंडस्ट्री को पहचानो, वहाँ पे जो लोग काम कर रहे हैं, जो टेक्नोलॉजी वर्क हो रहा है, जो इंजीनियर्स काम कर रहे हैं, सबका नॉलेज आपके पास हो। क्योंकि जब तक आप हर एक चीज़ को, हर एक आपका टेक्नोलॉजी को नहीं समझोगे, आप शायद वो उस पर प्लानिंग नहीं कर सकते मेरे बच्चे, उस पर आप कंट्रोल नहीं कर सकते। तो फाइनेंस क्योंकि हर एक डिपार्टमेंट से जुड़ा हुआ है, चाहे वो आपका मैकेनिकल डिपार्टमेंट हो, चाहे ह्यूमन रिसोर्स हो, चाहे कहीं पर भी आपका हो, तो हर एक उस इंडस्ट्री के जो सेगमेंट्स हैं उनका नॉलेज आपको गेन करना पड़ेगा, तब उनके लिए प्रॉपर प्लानिंग आप कर पाएंगे, ठीक है ना। तो वही सारी बातें कह रहा, आप इसको देखेंगे कि an accountant though he is not a part of the highest planning team, is not a planner. वो आपका एक हाईएस्ट प्लानिंग टीम के आप पार्ट हो, लेकिन but you are not a planner for the industry. Industry के प्लानर नहीं हो आप, आप अपनी कंपनी के हो। लेकिन he works within the functional department and translate the organisation aim in the terms of financial expectation. कहता है he has to make a thorough study of business and individuals in the functional department. जितने भी डिपार्टमेंट्स उसमें जो लोग काम कर रहे हैं उन सबके बारे में पूरा नॉलेज होना चाहिए, चाहे वो इंजीनियर हो चाहे सेल्समैन हो। अ क्वालिफाइड अकाउंटेंट, अकाउंटेंट मतलब chartered accountant, will be able to play an important role in the performing important functions of a business relating to accounting, costing, budgetary control, estimating and treasury. आपका इन सब पे आप काम कर सकते हैं, बशर्ते कि इंडस्ट्री जिसमें आप ऑपरेट कर रहे हो उसमें हर एक चीज़ का आपको नॉलेज रखना पड़ेगा, ठीक है ना। फिर chartered accountant in the public sector enterprises. Public sector enterprises का मतलब होता है बच्चे जहाँ पे गवर्नमेंट कंपनियां पब्लिक प्राइवेट के प-, लोगों के साथ मिलके वो प्रॉफिट के लिए काम कर रही है। तो यहाँ पे वो कंपनीज नेशन के लिए प्रॉपर तरीके से काम करें, उनके रिसोर्सेज ठीक से यूज हो, उनका प्रॉपर उनका भी प्लानिंग हो, पूरा प्रॉपर फंक्शंस उनके होने चाहिए। जो उनका मेन एम है नेशन को आगे बढ़ाना, उस पर आपको वर्क करना चाहिए। तो आपको क्या करना होगा कि पब्लिक सेक्टर जो एंटरप्राइजेज है उनके लिए भी आपका इंपॉर्टेंट रोल होता है। कंट्री के अगर वो डेवलप्ड होंगे, हमारे जो देश है ना, चाहे कोई भी, कोई भी कंट्री हो, चाहे वो डेवलपिंग है चाहे डेवलप कंट्रीज है, उन सबका जो ग्रोथ होता है ना वो पब्लिक सेक्टर कंपनी के ऊपर में टिका होता है। तो पब्लिक सेक्टर कंपनी का प्रॉपर आपका प्लानिंग बनाया, उनके ऊपर अगर उस सेक्टर में आप काम करें तो उनका प्रॉपर रिपोर्टिंग हो, उनके एफिशिएंसी पे काम करना, ये हमारी जिम्मेदारी होती है मेरे बच्चे। वही कह रहा है कि both developed and developing country public sector enterprises have become a special feature for the national economy. The system of financial and budgetary control, uh, and, uh, of accounting, auditing, reporting has therefore become a matter of interest and concern to the nation. Nation के लिए बहुत बड़ा important concern हो गया है and does not remain confined merely to a limited number of shareholders. सिर्फ shareholder नहीं, पूरे नेशन को ध्यान में रख के इन कंपनी का डेवलपमेंट होती है। The form of accounting followed by this corporation or company is different from that of ordinary government accounting. जो गवर्नमेंट अकाउंटिंग होता है, अभी आप नहीं सीखे हैं, उनका एक अलग अकाउंटिंग दिया गया, उनसे हटके इनकी अकाउंटिंग होता है बच्चे, क्योंकि ये मार्केट में कम्पीट करते हैं, है ना, देश के जो ग्रोथ है उसके ऊपर में काम करते हैं। तो कहता है it is the duty of chartered accountant to prepare the accounts and reports of this public corporation in such a way that they enable the general public to know how far the items appearing in the various types of records and financial statement justify their existence. उनको इंश्योर करना होगा कि फाइनेंशियल इंफॉर्मेशन जो उन्होंने बनाया है वो जस्टिफ-, जस्टिफिएबल होना चाहिए, मतलब सही होना चाहिए, वो गलत नहीं होना चाहिए। जनरली देखा गया कि पब्लिक सेक्टर में ना, अ, उतना आप जो लोग होते हैं वो सोचते हैं यार गवर्नमेंट कंपनी है क्या उतना एफर्ट के डाल के काम करना, बट आपका काम होता है उसको प्रॉपर तरीके से ओवरकम करे, सही करे, ठीक है ना।
ये सब पढ़ जाएंगे बच्चे कि फिस्कल पॉलिसी यानी कि जो हमारा देश का जो पॉलिसी बनता है ना, राजकोष का, मतलब कि ट्रेजरी का जो पॉलिसी बनता है, कितना पैसा कहाँ खर्च, खर्च करना है, कहाँ नहीं खर्च करना है, यहाँ भी आपका रोल निकल के आता है। अगर आप फाइनेंस मिनिस्ट्री के अंदर में काम करते हैं, आपका बहुत सारे आप में से बच्चे जाके वहाँ पे काम करेंगे, तो फिस्कल पॉलिसी आपका कहाँ से पैसे आ रहे हैं, कहाँ खर्च हो रहे हैं, कितना खर्च हो रहा है गवर्नमेंट के ऊपर में, देश के ऊपर में, इन सब के ऊपर में आपका काम करना पड़ेगा, आपको वहाँ पे अपने सर्विसेज को देने पड़ेंगे। तो ये कुछ चीज़ें हैं, एग्जाम में पूछे ना पूछे, आपका रोल है, इसको पढ़ के आपको रखना चाहिए, आपको समझ में रखना चाहिए, ताकि आगे आपके अंदर का जो मोटिवेशन वो बना रहे, ठीक है ना। अब यहाँ से हम आगे, आपका ये चैप्टर खत्म हो चुका है। अब आपके स्टडी मेट के कुछ क्वेश्चन से मैं आपको करा दूं। एक तो ट्रू फॉल्स आपका पूछना कि और रीजन के साथ आपको बताना इन ब्रीफ। कहता है कि there is no difference between book keeping and accounting, both are same. गलत है, फॉल्स है। आप जानते हैं कि मैंने आंसर इसका दे दिया है, बट मैं आपको बताते चलता हूँ क्योंकि ऑलरेडी समझा दिया। मैनेजमेंट सेकंड में कहता है कि management accounting covers the preparation and interpretation of financial statement ना, अरे preparation and interpretation of financial statement तो फाइनेंशियल अकाउंटिंग होता है, मैनेजमेंट अकाउंटिंग नहीं होता। ये गलत है, ये भी फॉल्स है, देख लेना आप यहाँ पे। Financial accounting is concerned with internal reporting ना, रिपोर्टिंग थोड़ा फाइनेंशियल अकाउंटिंग में आता है, रिपोर्टिंग तो मैनेजमेंट करती है, मैनेजमेंट अकाउंटिंग के अंदर में आएगा। फाइनेंशियल अकाउंटिंग क्या था जी, बस फाइनेंशियल स्टेटमेंट को बना के खत्म कर देना था ना, याद है आपको ना, हमने पढ़ाया था, ये भी गलत है। फोर्थ कहता है customers of business should not be considered as users of accounts. गलत है, कस्टमर भी यूजर्स होते हैं, बताया था मैंने भी ऊपर आपको, ये भी गलत है। Summarising is the basic function of accounting, गलत बात। Basic function of accounting summarising नहीं होता, रिकॉर्डिंग होता है, रिकॉर्डिंग ऊपर पढ़ाया बदमाश, आपको दिखाया था मैंने, है ना, रिकॉर्ड। ये देखो कितनी छोटी छोटी बातें हैं, बट आपको ध्यान रखना पड़ेगा। Balance sheet shows the position of the business on the day of its preparation. Yes, आपने पढ़ा है बैलेंस शीट कि जिस दिन हम बनाते हैं उस दिन हमारा क्या पोजीशन है वही बताता है आपका, and not on the future date, बिल्कुल सही है। ये सभी आंसर मैंने आपको यहाँ पे दे दिया है अकॉर्डिंगली जो आपका इंस्टीट्यूट बोलता है, और पूरे एक्सप्लेनेशन के साथ आप इसको पढ़ जाएंगे, ठीक है ना। डिफाइन अकाउंटिंग, अब आप जानते हैं सब फील्ड ऑफ अकाउंटिंग क्या होते हैं, पांच मैंने वो बता दिए हैं। icai स्टडी मेट का क्वेश्चन है, इसका आंसर आप बहुत अच्छी तरीके से कर जाएंगे। Who are the users of accounting, ये भी आपको पता है, ये भी आपके इंस्टीट्यूट के स्टडी मेट का है, सब कुछ मैंने समझा दिया है। Discuss briefly relationship of accounting with economics, stats and law, ऊपर बता चुका हूं, आप उसको आराम से पढ़ के इन सबको लिखने की कोशिश करना, इसका आंसर, तब आपको मजा आएगा, ठीक है ना। Fifth question, discuss the limitations which must be kept in mind while evaluating. Limitations बताना अकाउंटिंग का, वो भी आप जानते हैं, हमने पढ़ा दिया है। अब आ जाइए मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन के ऊपर में, जल्दी बताइए, which of the following Is not the subfield of accounting. कौन सा? बुक कीपिंग, ये सब फील्ड नहीं होता, ये होता है, ये होता है, है ना। बुक कीपिंग थोड़ी कोई सब फील्ड था, बुक कीपिंग सब फील्ड मतलब कि अकाउंटिंग में क्या क्या फाइनेंशियल अकाउंटिंग था, बुक कीपिंग कोई नाम ही नहीं था, वो तो उसका पार्ट होता है। Now purpose of accounting system include all the following except, मतलब कि इसमें से एक गलत है बाकी सब सही है। पर्पस यानी कि उसका ऑब्जेक्टिव क्या था, interpret and record the effects of, ये तो होता है। Classify the effect of transaction, ये भी होता है जी। Dictate the specific type of business enterprise transaction that the enterprise may engage, ये थोड़े होता है आपका कि किस टाइप को बिजनेस में हो, वो अकाउंटिंग नहीं बताता। तो ये हमने क्या किया यहाँ पे सही बोला है ना, जो गलत है उसमें टिक मार्क करना था। आई जरा इसके बाद आपका यहाँ पे सी थर्ड क्वेश्चन के ऊपर में book keeping is merely concerned with, क्या होता है जी, रिकॉर्डिंग ऑफ फाइनेंशियल, यही हो गया। ए में आगे क्यों पढ़ूं, कोई मतलब नहीं बनता। All of the following are functions of accounting except decision making होता है, लेजर होता है, लेजर पोस्टिंग, फंक्शंस में लेजर पोस्टिंग कहाँ से आ गया, फंक्शन में नहीं था, फंक्शन में ये था, ये था, ये तो उसमें हम काम करते हैं, है ना, फंक्शन याद कीजिए हमने ऊपर बताया था, तो फोर में भी टिक मार्क करेंगे। Financial statement are part of accounting, ये अकाउंटिंग का पार्ट होता है बदमाश, बुक कीपिंग में तो आता ही नहीं है, मैनेजमेंट अकाउंटिंग के कुछ पार्ट, ये तो डिसीजन मेकिंग आपके हैं, अकाउंटिंग में जाएगा। तो फिफ्थ का आप यहाँ पे ए में टिक मार्क करेंगे। Six, financial position of the business is ascertained on the basis of, financial position किसके बेसिस पे होता है जी आपका, तो आपका वो चलता है बैलेंस शीट, बैलेंस शीट हमें बताता है आपका, है ना, कि पोजीशन हमारा क्या है। सिक्स का सी आपका हो गया। सेवेंथ में आप आइए, users of accounting include creditor, supplier, lender सब है, तो सी में टिक मार्क करेंगे। एट में financial statement do not consider assets expressive monetary होता है, ये तो ठीक है। लायबिलिटी एक्सप्रेसिव मॉनेटरी ये भी ठीक है। एसेट्स लायबिलिटी जो नॉन मॉनेटरी, नॉन मॉनेटरी को कंसीडर नहीं करता, तो यहीं पर टिक मार्क कर लेंगे। एट का सी हो गया हमारा, ठीक है ना। अब आइए नाइन्थ में, एक जनवरी को सोहन ने रेंट पे किया, ये क्या है, ट्रांजेक्शन है, तो नाइन का भी हो गया। बताया था मैंने आपको कि आपका यहाँ पे ट्रांजेक्शन आपका होगा, ठीक है ना। टेंथ में थर्टी फर्स्ट मार्च को आफ्टर सेल ऑफ गुड्स कहता है कि he is left with the closing inventory, event है, ये हो गया, बताया था बदमाश। Which of the following is not a business transaction, ये तो हमें दिख रहा है, ये भी पेड टुवर्ड्स सेल ये भी दिख रहा है। पेड सन्स फी, घर का पेमेंट किया वो नहीं दिख रहा है, वो हमारा बिजनेस का खर्च नहीं है। इलेवन के सी में टिक मार्क कर लेंगे। Which qualitative characteristics of accounting information is reflected when accounting information is clearly presented आपका, तो जरा बताओ इसमें कौन सा निकल के आ रहा है आपका, अंडरस्टैंडेबिलिटी, रेलेवेंस आपका। Which qualitative characteristics of accounting information is reflected, जो रिफ्लेक्ट करता है, तो मतलब कि फाइनेंशियल इंफॉर्मेशन आपका क्या रिफ्लेक्ट करता है जब हम उसको प्रेजेंट करते हैं, अंडरस्टैंडेबल होना चाहिए, है ना। ये एक्चुअली अब टॉपिक हटा दिया गया न्यू सिलेबस में से, बट क्वेश्चन उन्होंने रख दिया है, कोई नहीं, आप यहाँ टिक मार्क कर लेंगे, इसको ना समझने का कोई फर्क नहीं पड़ता, ये आपका सिलेबस में भी है ही नहीं आपका, है ना। ये भी हमने खत्म कर लिया, ये आंसर मैंने दे दिया है, ये चैप्टर हमारा एंड हो गया बच्चे। मैं लिख देता हूँ यहाँ पे समाप्त।
आज की जो फर्स्ट क्लास है और उसको हमने क्या किया यहाँ पे समाप्त यानी कि एंड किया, और हम अगली क्लास में क्या करेंगे, यूनिट 1.2 को हम स्टार्ट करेंगे। मैं बार-बार कह रहा हूँ, ध्यान रखना, आप बहुत अच्छी तैयारी कर रहे हैं, आपसे बेहतर कोई तैयारी नहीं कर रहा है। बस एक ही काम जरूर करना मेरे बच्चे, जितने भी थ्योरी वाले पार्ट आप स्टडी कर रहे हो ना, आपने मुझसे समझ लिया ना, अब आज ही क्या करो कि जितने मेन पॉइंट्स उसको रजिस्टर पे लिखो आप, सभी के सभी का जो डेफिनेशन है उसको याद करके लिखो। जब कोई चीज़ आप अपने रजिस्टर पर लिखोगे ना तो क्या होगा, वो बहुत समय तक के लिए आपको याद रहेगा। बीच में रिवाइज करते रहे, लेकिन आप अगर लिखोगे नहीं, सुन के छोड़ दोगे तो आप भी बोर हो जाओगे, ये भी बोर हो जाएगा और बाद में दिक्कत आपको आएगी। चलिए अगली क्लास में मिलते हैं हम अपने सभी सीए वाले बच्चों को जो फ्यूचर में मतलब कि बहुत कुछ करने वाले हैं, और नेक्स्ट क्लास में इसके आगे कंटिन्यू करते बच्चे। आप सबको all the best, thank you, thank you ji, thank you बच्चों। हेलो बच्चों, कैसे हैं आप? मैं C A C M A Santosh Kumar। मैंने और मेरी टीम ने डिसाइड किया कि जो क्वालिटी एजुकेशन मैं और मेरी टीम एक पर्टिकुलर एरिया में प्रोवाइड कर रहे हैं उसको पूरे देश में क्यों न फैलाया जाए at the reasonable cost under the brand name of COC Education Private Limited. मेरे बच्चों, इस सक्सेस को हमने पाया कॉमर्स के स्टूडेंट्स किसी भी कोर्स के हो, वो पूरे ऑल ओवर इंडिया में बैठ के हमारे कोर्सेज से बेनिफिट ले रहे हैं या ले चुके हैं। हमें जो दूसरों से अलग करता है वो है हमारा डेली डाउट सेशन, हमारा जो एकेडमिक इंस्ट्रक्टर टीम है आपके कॉन्टिन्यूस आपके ग्रोथ पे वो नज़र बनाए रखता है और आपको कॉन्टिन्यूस बेसिस पे मोटिवेट करना आपको स्टडी के लिए। मेरे बच्चों, कुछ रिव्यूज पूरे ऑल ओवर इंडिया से आए हैं, मैं चाहता हूं कि वो आपसे शेयर करूं।
This is Komal Mishra of class 11.
I am Rishabh Bhaiya, preparing for CA Foundation.
Hello, my name is Vanshika and I'm doing CA Intermediate.
Ayaz from Bihar, student of COC since class 11th and now in foundation.
I have purchased my CMA Intermediate classes from COC Education.
Hi everybody, this is Rahul. I am currently pursuing the CMA finals.
मैंने YouTube पर पहली बार संतोष सर का क्लास देखा, उनके पढ़ाने का तरीका मुझे बहुत ही पसंद आया।
Very thankful to Santosh sir. He is really a very nice teacher.
अगर मैं संतोष सर के टीचिंग स्टाइल के बारे में बात करूँ तो आपको महसूस ही नहीं होगा कि आप वीडियो क्लासेस में बैठे हो, आप लाइव क्लासेस में बैठे हो।
Santosh sir has cleared all my doubts and he gives a very तगड़ा concept over accountancy.
Thanks to COC, my concepts are pretty clear, my doubts get clear right away, and I'm even able to score a good mark.
इसलिए मैं संतोष सर का दिल से थैंक यू सो मच कहना चाहता
आइए आप भी हमारे साथ ज्वाइन करें और सक्सेस के पाथ पे आप भी हमारे साथ अपने सपनों को पूरा करें। थैंक यू, थैंक यू बच्चों।